इस फॉर्मूला एक्सल के बहुत से यूसफुल फॉर्मूलों में से एक है इस फॉर्मूला हमारे द्वारा दी गई एक कंडिशन को टेस्ट करता है और जब ये कंडिशन पूरी होती है तो ये हमारे द्वारा बताए गए दो रिजल्ट में से पहला रिजल्ट हमको दिखाता है और यदी condition पूरी नहीं होती है तो फिर ये formula दूसरा result दिखाता है आसन भाशा में कहा जाए तो इफ formula लगाने पर हमें दो में से एक result मिल सकता है अगर हमारी तुलना सही है तो पहला result मिलेगा नहीं तो दूसरा result मिलेगा आज हम आपको nested if formula के बारे में बता रहे हैं वैसे तो Excel में nested if नाम से कोई formula नहीं होता पर जब हम एक if formula के अंदर दूसरे इफ formula का उप्योग करते हैं तो उसे nested if कहा जाता है चूँकि इस formula केवल एक ही condition चेक करता है इसलिए जब हम एक से ज्यादा conditions चेक करना चाहते हैं तो हम nested if का उप्योग करते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको nested if का उधारन दे करके समझा देते हैं पर उससे पहले हम देख लेते हैं कि इस formula किस तरह से काम करता है यहाँ पर हमने 10th class के लिए percentage list बनाई है इस list में 60 students के नाम है और उन्हें जो percentage मिले हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं अब हमें percentage के आधार पर students को remarks देना है यहाँ पर pass में ही आप एक और table देख सकते हैं जिसमें percentage distribution है यदि percentage 95 से 100 के बीच में है तो remark में हमें student को excellent देना है यदि percentage 85 से 94 के बीच में है तो हमें very good यह remark देना है 75 से 84 तक percentage होने पर हमें remark देना है good यदि percentage 65 से 74 के बीच है तो remark में हमको लिखना है needs improvement और यदि 0 से 64 तक percentage है तो हमें remark देना है fail तो चलिए अब हम एक बार if formula का उप्योग करके देखते हैं उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा कर लिखेंगे if यह यहाँ पर जैसे ही हमको suggestion मिला यहाँ पर double click करके formula ले लेंगे bracket के इंदर सबसे पहला argument है logical test मतलब हम क्या test करना चाहते हैं हम यह test करना चाहते हैं कि यहाँ पर यह जो percentage लिखे हुए हैं यह 95 से लेकर के 100 तक के अंतरगत हैं या नहीं तो हम जिस भी percentage को check करना चाहते हैं पहले उससे select कर लेंगे यह यहाँ पर हमने पहले student के percentage को select किया है अब हमें यह test करना है कि यह जो percentage है वो 95 के equal या उससे ज्यादा है क्या तो उसके लिए हम greater than और equal to का निशान लगाएंगे और उसके बाद type करेंगे 95 यानि यह जो G3 cell में percentage लिखा हुआ है वो 95 के बराबर या उससे ज्यादा है क्या यह हम पता करना चाहते हैं अब कॉमा लगाएंगे next argument है value if true यानि अगर हमारा test सही होगा तो यहाँ पर हम क्या result दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम चाहते हैं कि अगर हमारा result सही हो तो excellent लिखा हुआ दिखाई दे तो excellent को हम double inverted commas के अंदर लिखेंगे यह excellent लिख करके हमने inverted commas लगा दिया अब कॉमा लगाएंगे इसके बाद अगला argument है value if false यानि अगर हमारा test सही रहा तो तो excellent लिखा हुआ दिखाई दे पर अगर यह value false आती है यानि यादी हमारा test गलत होता है तो फिर यहाँ पर क्या result आना चाहिए वो हमको यहाँ लिखना होगा हम चाहते हैं कि अगर यह जो percentage है वो 95 से कम हो तो फिर यहाँ पर लिखा हुआ है very good तो उसके लिए वापस हम inverted commas लगाएंगे और उसमें लिख देंगे very good inverted commas close कर देंगे तो यहाँ पर अभी formula में हमने क्या किया है एक बार आपको फिर शॉट में बता देते हैं इफ formula का bracket open करने के बाद हमने check किया कि हमारे द्वारा selected जो percentage है वो यदि 95 से बड़ा हो या उसके बराबर हो तो remarks में हमें मिले excellent और अगर यह जो percentage है वो 95 के बराबर या उससे बड़ा ना हो तो फिर हमें remarks मिले very good अब हम bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमको remark मिला है excellent वो इसलिए क्योंकि जो percentage हमने check किया था वो 95 के बराबर है अब हम एक बार इस formula को नीचे तक ड्रैक करके copy कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पर नीचे वाले percentage के भी remarks दिखाई पड़ रहे हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जहाँ percentage 95 के बराबर या उससे ज्यादा है तो remark में excellent लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और जहाँ percentage 95 से कम है वहाँ पर सब जग़ very good लिखा हुआ आ रहा है पर if formula के साथ एक drawback ये है कि ये केवल एक condition ही check करता है पर यहाँ पर हमारे पास एक से ज्यादा conditions हैं तो ऐसी स्थिती में हम nested if formula का उपयोग करेंगे मतलब हम if formula के अंदर कुछ और if formula का उपयोग करेंगे उसके लिए ये जो remarks यहाँ पर आये हैं इनको हम हटा देते हैं और अब हम यहाँ nested if formula का उपयोग करके देखेंगे equal to का sign लगा करके सबसे पहले हम यहाँ पर if formula लगाएंगे logical test के लिए जिस cell में पहले student के percentage लिखे हैं उसको select करेंगे और पहली condition लगाएंगे जिसमें हमें यह चेक करना है कि क्या selected percentage 95 से बड़ा या उसके बराबर है तो उसके लिए अब यहाँ पर हम greater than का निशान लगाएंगे फिर equal to का निशान लगाएंगे और फिर लिख देंगे 95 यह हमारी पहली condition थी अब कॉमा लगा के next argument लिखेंगे जो यह है कि यदि यह condition सही हो तो हमें remarks में excellent मिले तो हमने inverted commas के अंदर excellent लिख दिया है 95 से बड़ा या उसके बराबर नहीं है तो हम उसके लिए एक और condition लगाएंगे उसके लिए हम फिर से कॉमा लगा करके एक बार फिर इस formula का उप्योग करेंगे type करेंगे if यह देखिए यहाँ पर यह suggestions मिल रहें double click करके यह formula ले लेंगे अब दूसरे condition में हम यह check करना चाहते हैं कि जो selected percentage है वो 85 से बड़ा या उसके बराबर है कि नहीं तो हम bracket के अंदर logical test में हम वापस से यह percentage वाला cell select करेंगे और उसके बाद greater than और equal to का sign लगा करके लिखेंगे 85 कॉमा लगाने के बाद हमको लिखना है कि इस condition के सही होने पर क्या result मिले हम चाहते हैं कि अगर percentage 85 के बराबर या उससे ज्यादा हो तो very good लिखा हुआ दिखाई दे इसके लिए यहाँ हम inverted commas के अंदर type कर देंगे very good inverted commas close करेंगे अमालेज यह ऐसा नहीं होता है यानि student के marks यदि 85 से भी कम है तो उस स्थिती में हम एक और condition लगाएंगे उसके लिए कॉमा लगाके एक और if formula हम लगाएंगे तो यह हमने type किया if यहाँ double click करके formula ले लिया वापस हमको logical test के लिए इस cell को select करना होगा अब हमारी condition यह है कि जो percentage है वो 75 के बराबर या 75 से ज्यादा होना चाहिए तो हम good remarks चाहते हैं इसके लिए पहले हमने यह cell select किया और अब हम लगाएंगे निशान greater than और equal to का और फिर type करेंगे 75 कॉमा लगाने के बाद इस condition के सही होने पर क्या result मिले वो हमको inverted commas के अंदर लिखना होगा हम चाहते हैं कि अगर यह condition सही हो तो हमें remarks में good लिखा हुआ दिखाई दे तो inverted commas के अंदर हमने लिख दिया good पर यदि अभी वे ऐसा नहीं हुआ यानि student के marks यदि 75 से भी कम है तो हम एक और condition लगाएंगे उसके लिए comma लगा करके फिर से हम if का formula टाइप करेंगे यहाँ पर double click करके इस formula को ले लेंगे अब यह percentage वाला cell select करेंगे और उसके बाद greater than और equal to का sign लगा करके लिखेंगे 65 कॉमा लगाने के बाद condition के सही होने पर क्या result मिले उसे double inverted commas के अंदर लिखेंगे हम चाहते हैं कि अगर percentage 65 के बराबर या उससे ज्यादा हो तो यहाँ पर हमको लिखा हुआ दिखे needs improvement तो इस remark को हम inverted commas के अंदर type कर देंगे यह हमने type कर दिया needs improvement अब inverted commas close करेंगे और अगर यह सब conditions सही ना हो तो आखिरी बचा हुआ result दिखे जो है fail यानि 65 से भी कम marks अगर हूँ तो fail लिखा हुआ दिखे रिमार्क्स में उसके लिए वापस हम एक बार यहाँ पर कॉमा लगाएंगे और फिर double inverted commas में लिख देंगे fail यह inverted commas close किये अब एक बार आपको short में हम बता देते हैं कि इस formula के अंदर हमने क्या-क्या conditions लगाई हैं सबसे पहले हमने यह चेक किया कि selected percentage अगर 95 से बड़ा या फिर उसके बराबर हो तो हमें remarks में excellent लिखा हुआ दिखे ऐसा नहीं होने पर हमने अपनी दूसरी condition लगाई कि selected percentage अगर 85 से बड़ा या उसके बराबर हो तो remarks में very good लिखा हुआ दिखे जिससे यह होगा कि यदि selected percentage 85 के बराबर या उससे बड़ा है तथा 95 से छोटा है तो remarks में very good लिखा हुआ दिखे ऐसे ही हमने बागी percentage के लिए भी conditions यहाँ पर लगा दी है अब चुकि यहाँ पर हमने 4 if formula का उपयोग किया है तो यहाँ अब हम को 4 bracket close करना होंगे अब enterprise करेंगे यह देखें यहाँ पर percentage के अनुसार remark आ गया है अब cell के आखिर में mouse रख करके डबल क्लिक करेंगे जिससे यह formula नीचे तक अपने आप copy हो जाएगा यह देखें यह आप देख सकते हैं कि नीचे की cell तक यह formula copy हो गया है और सभी students को उनके percentage के हिसाब से remarks मिल गए है इसमें हम full name को split करने के लिए text to column wizard का उप्योग करेंगे जिससे आप full name से first name, middle name और last name बड़ी आसानी से अलग कर सकते हैं चलिए देखते हैं इसे कैसे उप्योग करेंगे यहाँ पर हमने एक list ली है जिसमें कुछ लोगों के नाम है अब यदि आपसे कहा जाए कि इन नामों में से first name, middle name और last name को अलग-अलग कर दीजिए तो formula की साहता से first name और last name तो एक बार के लिए अलग किये जा सकते हैं जैसा कि हमने आपको पहले सिखाया भी है पर middle name को अलग करने के लिए जब हम formula का उप्योग करते हैं तो यह मुश्किल भी होता है और यह बहुत लंबी प्रोसेस होती है पर text to column option की सहायता से यह काम बड़ी आसानी से किया जा सकता है उसके लिए सारे full names जो लिखे हुए हैं उसको select कर लें अब data tab में जाकर text to columns option पर click करें इस पर click करते ही text to column wizard open हो जाएगा इसमें आप दो options देख सकते हैं delimited और fixed width यदि यहां पर जो नाम है उनकी length अलग-अलग है मतलब कोई नाम 10 अक्षर का है तो कोई 12 का किसी नाम में middle name है किसी में नहीं है तो इस तरह के नामों को split करने के लिए हम delimited option का उप्योग करते हैं और जब किसी नाम की width fixed हो मतलब की सभी नामों में एक जितने ही अक्षर हो और उन्हें same place से split करना हो तब fixed width option का उप्योग किया जाता है यह option हम आपको आगी समझाएंगे पहले हम आपको delimited option के बारे में बता रहे हैं यह by default selected रहता है अब हम आगे बढ़ने के लिए next पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कुछ delimiters की list दिखाई देगी जैसे की tab, semicolon, comma, space और other हमने आपको बताया कि delimited option तब उप्योग होता है जब word की length fixed ना हो ऐसे में हम इन delimiters को एक boundary की तरह उप्योग करेंगे यह delimiters दरसल punctuation marks या वो characters हैं जिनका उप्योग हम शब्द की सीमा नरधारित करने के लिए कर रहे हैं हम चाहते हैं कि full name में से splitting वहाँ वहाँ से हो जहाँ पर कोई delimiters हो हमारे data में तीन delimiters हैं एक तो space, दूसरा, comma और तीसरा slash का निशान यहाँ नीचे preview में आप delimiters चुनने पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो देख सकेंगे सबसे पहले हम delimiters के अंतरगत, comma को select कर रहे हैं यह देखिए, comma को select करते ही नीचे आप देख सकते हैं कि हमारे इस data में जहाँ पर मीरा नाम के बाद comma लगा हुआ था वहाँ से splitting हो गई है क्योंकि अभी हमने delimiters के वल comma यूज किया था tab यहाँ पर पहले से selected था अब हम comma के साथ साथ space को भी select कर रहे हैं इसी तरह यदि आपके data में कोई और भी delimiters हों जैसे कि यहाँ पर semi colon है तो आप उसे भी select कर सकते हैं यदि data में यह जो उपर लिखे हुए delimiters हैं इनको छोड़कर अन्य कोई delimiters है जैसे कि हमारी data में slash लगा हुआ है ऐसी स्थिती में other option को select करें और उसके सामने वाले box में वो sign type कर दें यहाँ पर हमने slash type कर दिया है अब हमारा जो data है वो किस तरह से दिखाई दे रहा है चुके अब हमने यहाँ पर slash भी ले लिया है इसलिए पहले जो यहाँ नाम के बाद slash दिखाई दे रहा है वो भी हट गया है अब यहाँ पर उपर आप एक option देख सकते हैं treat consecutive delimiter as one यदि यह option selected होगा तो किन ही दो words के बीच में एक से ज्यादा delimiters होने पर यह उनको एक ही मानेगा और यदि यह option deselected होगा तो उन्हें यह अलग-अलग मानेगा हमारे data में जो नाम है अनुजा अगरवाल इसके बीच दो slash लगे हुए हैं चुकि हमने इस option को selected रहने दिया था इसलिए यहाँ नीचे preview में हम देख सकते हैं कि इसने इन दोनो slash को एक ही delimiter माना है और इसलिए हमारा यह जो data है वो split होने के बाद इस तरह का दिख रहा है यानि इसमे middle name वाले column में ही last name भी आ गए हैं जैसे अनुजा अगरवाल में अगरवाल last name है पर वो middle name वाले column में आ गया है उसी तरह से केशव महरा और मीरा प्रजापती यह जो नाम है इन में भी last name मिडल नेम वाले column में आ गए हैं वो इसलिए क्योंकि data में यहाँ पर दो delimiters हैं एक तो slash दूसरा space इन दोनों delimiters को इसने एक मान लिया उसी तरह से मीरा प्रजापती में comma और space यह दो delimiters हैं पर हमने इस option को चुनके रखा हुआ था इसलिए यहाँ पर यह data इस तरह से split हुआ है अब हम इसको deselect कर देते हैं इस option को deselect करते ही यह दो delimiters को अलग-अलग गिनेगा और ऐसा करते ही last name middle name वाले column से हट करके last name वाले columns में आ गए हैं अब हम next पर क्लिक करेंगे अब यहां से आप अपने data का format select कर सकते हैं इसमें by default general selected होता है तो हम इसे ही selected रहने देंगे उसके बाद है destination इसके सामने वाले box में क्लिक करें अब आप उस column range को select करें जहां से आप चाहते हैं कि result प्रारंब हो इसके लिए हम first name वाले column को select करेंगे heading छोड़ करके अब हम finish पर क्लिक करेंगे देखिए finish पर क्लिक करते ही first name, middle name और last name split हो गए हैं चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको fixed length option का उप्योग करके बता देते हैं उसके लिए हमने ये एक और example लिया है ये candidates की information है इसमें आप देख सकते हैं कि जो सभी words हैं वो एक ही length के हैं यानि सभी में same characters हैं इसमें पहले तीन characters state का code हैं दूसरे जो दो characters हैं वो department का code हैं और last तीन characters employee का ID है जैसे कि candidate information वाली table में पहला जो word है वो है rajit123 इसमें raj state का code है ID department का code है और 123 employee ID है तो text to column wizard open करने के लिए पहले इस data को select कर लेते हैं अब हम text to column wizard open करने के लिए shortcut key का उपयोग करके बता रहे हैं इसके लिए shortcut key है alter, a और e इन तीनों keys को एक साथ press करते ही ये text to columns wizard खुल गया है अब यहां से हम fixed length वाला option select करेंगे next पर click करेंगे पहले हमने delimiters को boundary की तरह use किया था यहां पर हमें data को split करने के लिए manually boundary set करनी होगी state code अलग करना चाहते हैं, department ID अलग करना चाहते हैं और employee ID अलग करना चाहते हैं इसको हमको तीन अलग-अलग columns में बाटना है तो उसके लिए manually हमको यहां पर boundary set करना होगी तो जहां से भी हमको text को split करना है वहां पर click करके हम एक line खीच देंगे यह देखे जैसे हमने click किया वहां पर एक line आ गई है जहां-जहां हम click करेंगे वहां पर इस तरह से यह line आती जाएगी और अगर इस line को आपको move करना है तो उसके लिए आप click करके इसको drag कर सकते हैं इस line को move करके हमने department id के बाद लगा दिया है अब यह जो तीसरी line है यह extra है यह हमको नहीं चाहिए तो जो line नहीं चाहिए जो boundary नहीं चाहिए उसको आप delete कर सकते हैं के लिए उस पर double click कर दें यह हमने दो boundaries यहां पर fix कर दी है पहली तीन characters के बाद और दूसरी दो characters के बाद अब हम next पर click करेंगे destination के लिए destination के सामने वाले box में click करके column range select करेंगे यानि जहां से हमको अपना result show करना है उसको select करेंगे और अब finish पर click कर देंगे यह देखिए हमारा जो text था वो अलग-अलग तीन columns में split हो गया है जिसमें से की पहले जो तीन characters थे वो state code के अलग आ गए है department ID यहां पर अलग आ गया है और employee ID अलग आ गया है fuzzy look up भी V look up और H look up की तरह ही काम करता है पर कभी कभी ऐसा हो सकता है कि हमने Excel spreadsheet में data enter करते समय कुछ spelling mistakes की हूँ या हम जिस विशेश value को ढून रहे हैं उसमें और हमारे original data में थोड़ी बहुत असमानता हो ऐसे में V look up और H look up से हम वो value नहीं ढून पाते हैं ऐसी इस्थिती में हम fuzzy look up का उपयोग करते हैं Excel में fuzzy look up नाम से कोई function नहीं होता है बलकि यह एक add-in होता है add-in एक तरह का software होता है जो कुछ विशेश सुविधाय प्रदान करता है हमें Excel में fuzzy look up add-in को डाउनलोड करना पड़ता है जिससे हम आसानी से बड़े देटा में से value सर्च कर सकते हैं यह add-in आप मिशल्क डाउनलोड कर सकते हैं हम आपको यह fuzzy look up add-in डाउनलोड करके और इसका उपयोग करने से पहले एक बार short में V look up समझा देते हैं यहाँ पर हमने 60 top companies की एक list ली है जिसमें की सबसे पहले हमने उस company का नाम उसके बाद उस company के सबसे अच्छे employee का नाम और उसके बाद उस employee का designation और फिर उसकी salary लिखी हुई है मालीजे हम इन companies के list में से किसी पाँच companies के best employees का नाम जानना चाहते हैं चुकि यह data इतना बड़ा है कि manually यह काम करने में बहुत समय लग जाएगा और यदि यही काम हम V look up के साहता से करते हैं तो यह शिखरता से हो जाएगा यहाँ पर हमने उन 5 company के नाम लिख लिए हैं जिनके best employees के नाम हम जानना चाहते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर equal to का sign लगाएंगे और फिर type करेंगे V look up यह यहाँ पर हमको Excel ने formula suggest किया है इस पर double click करके हम इसको यही से ले लेंगे यहाँ पर आप V look up formula का syntax देख सकते हैं इसमें first argument है look up value मतलब हम पूरे data में से कौनसी value के लिए data सर्च कर रहे हैं तो सबसे पहले हमको ABC company के best employee का नाम चाहिए इसलिए इस data में से हम पहले ABC company जिस cell में लिखा है उसको select कर लेंगे उसके बाद लगाएंगे comma अब second argument है table array इसके लिए हम इस पूरी table को select करेंगे क्योंकि हमको इसी table में से data search करना है और heading के साथ इसको select करेंगे यह पूरी table को हमने select कर लिया पूरी table को select करने के बाद फिर comma लगाएंगे उसके बाद यहां पर जो third argument है वो है column index number इसमें हमें उस column का number डालना है जहां से data चाहिए यानि हमको best employees name वाला column चाहिए और यह second column है इसलिए हम यहां पर डालेंगे to उसके बाद फिर comma लगाएंगे और अब exact match के लिए हम type करेंगे 0 और bracket close करके enterprise करेंगे यह देखिए ABC company के best employee का नाम यहां पर आ गया है अब हम इस formula को यहां से drag करके नीचे तक की cells में copy कर लेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि कुछ employees के नाम मिले हैं और कुछ के नहीं ऐसा इसलिए हुआ कि यहां इस table में हमसे company के नाम लिखने में कुछ spelling mistakes हो गई है यानि original table में जो company के नाम लिखे हैं और इस table में जो company के नाम हैं उनमें कुछ अंतर है जैसे कि इस table में तीसरे नंबर पे जो company लिखी हुई है पैट्रिक लिमिटेड इसकी spelling है P-E-T-R-E-K जबकि अगर हम original table में देखें तो यहां पर इस company की जो spelling है वो दी हुई है P-E-T-R-I-K यह है पैट्रिक लिमिटेड तो यहां आई लिखा हुआ है जबकि यहां पर लिखा हुआ है इससे spelling में अंतर आ गया इसी तरह से दूसरे जो कुछ नाम है उनमें भी spelling mistakes है इसी वज़े से वी लुक अप इन वैल्यूस को नहीं ढून पाया अब यह तो हमने वी लुक अप में exact match ढूंदा पर यदि हम approximate match यानि इससे मिलता जुलता match ढूनते तो क्या होता आए वो भी देख लेते हैं यहां से हम सभी employees के नाम हटा देते हैं अब approximate match के लिए बाकी formula तो हमको वैसा ही रखना है लुक अप वैल्यू ले लेंगे टेबल अरे ले लेंगे column index भी second ही रहेगा बस last में जो हमने पहले exact match के लिए 0 लगाया था उसे हटा करके approximate match के लिए हम 1 लगा देंगे अब bracket close करेंगे और enter press करेंगे यह देखिए यहां error दिखाई दे रही है पहले हमें ABC company के best employee का exact match मिल गया था पर चुकि अभी हमने formula में approximate match के लिए 1 लिया है तो यहां पर इसका नाम नहीं मिल रहा है इस formula को एक बार हम नीचे तक drag कर लेते हैं ब्रैक करके जब हमने इसको copy किया तो आप देख सकते हैं कि यहां पर बाकी cells में कुछ employees के नाम दिखाई दे रहे हैं पर जब आप उनको इस table से original table से match करेंगे तो पाएंगे कि यह नाम सही नहीं है क्योंकि यहां हमने approximate match ढूंडा है और exact match का result तो हम पहले ही देख चुके हैं ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि V look up और H look up में approximate match numbers के साथ तो सही काम करता है पर alphabet के साथ वो अच्छे से काम नहीं करता तभी हमें सही result नहीं मिलता है ऐसे में हम fuzzy look up का उप्योग करेंगे fuzzy look up का उप्योग करने के लिए पहले हमें fuzzy look up adding डाउनलोड करना होगा उसके लिए हम browser open कर लेते हैं fuzzy look up डाउनलोड करने के लिए किसी भी ब्राउजर में type करें download fuzzy look up add in enter करने पर यहां आपको बहुत सारे results मिलेंगे इसमें यहां पर यह वाली जो link है official Microsoft की इस पर आप क्लिक करें अब यहां इस page पर थोड़ा नीचे की तरफ जाएं और download पर क्लिक करें डाउनलोड पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यह एडिन डाउनलोड हो जाएगा यहां पर दिखाई दे रहे setup पर क्लिक करें setup पर क्लिक करते ही यह dialogue box open होगा यहां run पर क्लिक करें run पर क्लिक करते ही fuzzy look up add-in की setup विंडोग आएगी इस विंडोग में install पर क्लिक करें यहां पर terms and conditions को accept करके वापस install पर क्लिक करें यहां पर आप देख सकते हैं installing शुरू हो गई है setup complete होने पर finish option यहां पर दिखाई देगा इस पर क्लिक करें यह देखिए finish पर क्लिक करते ही setup successful का message दिखाई दे रहा है close पर क्लिक करके हम इस window को close कर देते हैं अब हम वापस से excel में अपनी वो sheet खोल लेते हैं जिस पर हम काम कर रहे थे अब यहां पर हमारे पास केवल कुछ companies के नाम है पर यहां जो company के नाम लिखे हुए हैं उसमें कुछ spelling mistakes हैं fuzzy look up का उपयोग करने के लिए हमें इन दोनों tables को table form में convert करना होगा उसके लिए पहले हम छोटी table को table form में convert करेंगे क्योंकि हमें इस table में लिखी हुई companies के ही best employees का नाम जानना हैं इसलिए पहले हम इसे select करेंगे heading सहित और इस table को select करके Ctrl T press करेंगे Ctrl T press करते ही यह create table वाली window open हो गई है इसमें हम okay पर click कर देंगे अब इसी तरह से heading सहित हम दूसरी table को भी पूरा select कर लेंगे इसका जो पूरा data है उसको हम select करेंगे और फिर से Ctrl T press कर देंगे यह वापस से create table वाली जो window आई है इसमें okay पर click करेंगे अब यह जो दोनों data थे इनको table form में convert करने के बाद fuzzy look up tab पर click करेंगे फिर यहाँ पर fuzzy look up option पर click करेंगे यहाँ पर click करते ही आप देख सकते हैं right side में एक side pan open हो गई है जिसमें की कुछ options दिये हुए हैं पहला है left table और उसके बाद है right table इनके सामने दिखाई दे रहे drop down menu में हमारे द्वारा बनाई गई tables के नाम होंगे यह table 1 और table 2 by default left table में हमारे द्वारा बनाई गई पहली table होती है और right table में हमारे द्वारा बनाई गई दूसरी table होती है हम चाहें तो drop down menu की सहयता से left table में table 2 और right table में table 1 ले सकते हैं पर अभी हम इसे change नहीं करना चाहते हैं इसलिए इसे इसी तरह से रहने दे रहे हैं यहां इसके नीचे left table और right table में relationship दी हुई होती है जिसमें आप दोनों table की headings देख सकते हैं left column जो है उसके अंदर तो एक ही heading है जिसे हम select कर रहे हैं right columns में से भी हमें कम से कम एक heading select करनी होगी तो यहां पर हम company के नाम को select कर रहे हैं अब यह जो है यह relationship button है हम इस पर click करेंगे इस पर click करते ही आप देख सकते हैं कि हमारे द्वारा select किये जो columns है वो नीचे match columns में add हो गए हैं यहां पर इस समय हो सकता है यह आपको पूरे दिखाई ना दे रहे हो परियदे के left column में company's name आ गया है right column में भी company's name है अब यहां match columns के नीचे output columns में आप table 1 और table 2 के सब ही जो columns हैं उनके जो headings हैं वो यहां पर देख सकते हैं यहां table 1 में एक ही heading है company's name तो वो यहां दिखाई दे रहा है यह arrows से आप और आगे table 2 के जो column headings हैं वो सब भी पढ़ सकते हैं यह देखिए company's name, best employees name, designation और salary तो यह table 2 के जो भी columns हैं उनके सभी के headings यहां पर आ गए हैं इन column names में से हम केवल वही नाम select कर लेते हैं जो हमें output में चाहिए यानि table 1 से हमें चाहिए company's name तो इसको हम selected रहने दे रहे हैं और table 2 से हमें चाहिए company's name इसको भी हम selected रहने देते हैं और हमें चाहिए best employees name इसको भी हम selected रहने देते हैं और बाकी के जो headings हैं उनको हम यह सामने जो check box दिखाए यहां पर नीचे की तरफ similarity threshold option दिखाई दे रहा है, इस option से आप यह साइट कर सकते हैं कि similarity threshold कितना हो, यानि original data और search किये हुए data में कितनी समानता हो, एक बात का ध्यान रखें कि इसे हम जितना कम रखेंगे, हमें result उतना ही exact मिलेगा, और इसे जितना ज्यादा रखेंगे, result उत इतना ही approximate मिलेगा, तो similarity threshold को हम इस slider की सहायता से कम या ज्यादा कर सकते हैं, हम इसको slide करके, 0.1 पर set कर देते हैं, अब इस sheet में उस cell पर click करें, जहां आप output चाहते हैं, यह हमने यहाँ पर click किया, अब go पर click करेंगे, गो पर click करते ही देखिये, हमें यहाँ पर output मिल गया है, एक बार हम original table और छोटी वाली जो table है, उससे data match कर लेते हैं, ABC company का best employee है, अमन, हम इसको देख लेते हैं, यह है ABC company, इसका best employee का नाम है, अमन, इसी तरह से XYZ industries जो company है, यह रही यहाँ पर XYZ industries, इसका best employee है, ब्रजेश, हम इसको देख लेते हैं, यह देखिये, इसका जो best employee है, वो है, ब्रजेश, Patrick limited जो company है, यहाँ पर हमारी spelling गलत थी, पर यह यहाँ पर सही नाम आपको दिखाए दे रहा है, Patrick limited company में, यहाँ पर best employee का नाम आया है, मनू, अब हम इसको original में देख लेते हैं, यहाँ पर यह Patrick limited company है, इनका best employee है, मनू, इसी तरह से printing cop company का best employee है, मेहुल और round table companies का best employee है, साहिल, इनको भी हम देख लेते हैं, यह आ गई printing cop company, और यहाँ का best employee है, मेहुल, और अब हम round table company का भी देख लेते हैं, यह round table companies है, इसका best employee है, साहिल, यानि हमको fuzzy look up का उप्योग करने पर एकदम सही results मिले हैं, हम आपको एक और बात बता दें, अगर आप यहाँ पर approximate match यानि original data से मिलते जुलते वो result चाहते हैं, मैच होने की संभावना हो भी सकती है, वो exactly match हों जरूरी नहीं है, तो site pen में number of matches वाले option में जहाँ पर यह एक लिखा हुआ है, इसको हम कर देते हैं, दो, और अब हम go पर click करेंगे, ऐसा करते हैं, आप देख सकते हैं, कि हमें exact answer के साथ साथ एक और approximate answer भी मिल गया है, जैसे ABC company से मिलता जुलता नाम है ABC industries, और XYZ industries से मिलता जुलता नाम है XYZ corporation, तो हमको उसके इन मिलती जुलती नाम वाली जो companies हैं, उनके best employees के नाम भी यहाँ पर मिल गये हैं, अब यदि यहाँ पर हम दो की जग तीन कर देते हैं, और अगर हम go पर click करते हैं, तो अब यहाँ पर देखिए, यह जो है, वो exact match है, ABC company के best employee का नाम हम जानना चाहते थे, जो कि यहाँ आमने लिखा था, अब इससे मिलते जुलते तो match हमको और मिल गए हैं, यानि total तीन matches हमको यहाँ पर मिल गए हैं, पहले हम आपको बता दें कि odd numbers और even numbers क्या होते हैं, odd numbers वो numbers होते हैं, जिन में 2 से पूरा-पूरा भाग नहीं जाता, जैसे की 3, 5, 15, 49 इत्यादी, odd numbers को हिंदी में विशम संख्या कहा जाता है, इसके विपरीत even numbers वो numbers होते हैं, जो की 2 से पूर्णतह विभाज्य होते हैं, यानि जिन में 2 का पूरा-पूरा भाग चला जाता है, जैसे की 2, 6, 40, 88, इत्यादी, इन्हें हिंदी में सम संख्या कहा जाता है, इस-odd formula से ये पता किया जा सकता है, कि किसी भी data में दिये हुए number odd हैं या नहीं, उसी तरह से is-even formula से ये पता किया जा सकता है, कि number even है या नहीं, इस वीडियो में हम आपको पहले is-odd और is-even formula का उप्योग करना बताएंगे, और उसके बाद इन formula को if formula के साथ कैसे उप्योग किया जा सकता है, वो बताएंगे, पहले हम देख लेते हैं कि is-odd formula और is-even formula कैसे काम करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कुछ random numbers लिये हैं, यहाँ पर एक जगह आपको text भी दिखाई दे रहा है और एक जगह पर number जो है वो special character के साथ type किया हुआ है, अब यहाँ पर यह जो values हैं, यह odd numbers हैं या नहीं, यह पता करने के लिए हम यहाँ पर resort formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके type करेंगे, is odd, यह देखें यहाँ पर नीचे Excel हमको वो formula दिखा रहा है, इस पर double click करके हम उसको ले लेंगे, अब यहाँ bracket के अंदर हमको वो cell select करना है, जिसमें लिखे number को हमको check करना है, उसके लिए हमने यह cell select की, अब bracket close करेंगे और enter press कर देंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि true लिखा हुआ आ गया है, इसका मतलब यह हुआ कि यह जो number है वो odd है, अब यहाँ corner पर जहाँ plus का निशान है, वहाँ से click करके इसे नीचे तक drag कर लेंगे ताकि यह formula नीचे तक copy हो जाए, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो numbers odd हैं, उनके सामने true लिखा हुआ आ गया है, और जो numbers odd नहीं हैं, यानि even हैं, उनके लिए false दिखा हुआ आ गया है, पर साथ ही यहाँ पर दो जगह पर value error भी दिखाई दे रही है, वो इसलिए कि यहाँ पर जो value है वो number नहीं है, यहाँ पर text type किया हुआ है, यहाँ पर number के साथ एक special character type किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर यह value error नज़र आ रही है, अब यहाँ पर हम easy one formula का उप्योग करके देख लेते हैं, equal to का sign लगा करके हम type करना शुरू करेंगे easy one, यहाँ पर formula दिख रहा है, double click कर लें, अब हमको वो number select करना है, जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं कि वो even है या नहीं, उसको select करके और bracket close कर देंगे, अब enter press करेंगे, यह देखिए यहाँ पर false लिखा हुआ आ गया है, इसका मतलब यह हुआ कि यह जो number है वो even नहीं है, अब इसको यहाँ से नीचे ड्रैक करके, बागी के cells के लिए copy कर लेते हैं formula को, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि, is odd के विपरित easy one ने, even numbers के लिए true आया है, और जो odd numbers हैं उनके लिए false लिखा हुआ रिखाई दे रहा है, और यह जो दो values हैं, उसके लिए यहाँ पर भी value error नज़र आ रही है, अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको इस odd formula का उप्योग if function के साथ करके बता देते हैं, उसके लिए हम दूसरा data लेते हैं, यहाँ पर इस sheet पर हमारे पास role numbers का data है, मालिज यह आपसे कहा जाए कि इन role numbers वाले students को exam देने के लिए इस तरह से बिठाईए कि odd role number वाले students section B में जाएं और even role number वाले students section A में जाएं, तो उसके लिए हम if function के अंतरगत is odd formula का उप्योग करेंगे, यहाँ पर equal to का निशान लगा करके पहले हम type करेंगे if, यह यहाँ पर हमको suggestion दिखाई दे रहा है, इस formula के लिए double click करेंगे हम इस पर, यह देखिए यहाँ पर इस formula का syntax नज़र आ रहा है, अब logical test के लिए हम अंदर लगाएंगे is odd formula, यहाँ पर हम is odd type करेंगे, यहाँ से हम यह formula ले ले लेंगे, और number में हम पहला जो roll number है, उसको select कर लेंगे, इसके बाद bracket close कर देंगे, यह हमने is odd formula लगा दिया, logical test में, और अब आगे है value if true, value if true का मतलब हुआ, यदि हमारे द्वारा selected roll number odd है, तो यहाँ पर क्या display हो, हम चाहते हैं कि roll number के odd होने पर, यहाँ पर section B डिस्पले हो, इसके लिए हम double inverted commas लगा करके, टाइप कर देंगे section B, यह हमने inverted commas close कर दिये, अब फिर से comma लगाएंगे, उसके बाद अगला argument है, value if false, यानि, यदि हमारे द्वारा selected roll number odd नहीं है, तो यहाँ पर क्या display हो, उसके लिए हम यहाँ पर section A डिस्पले करवाना चाहते हैं, तो वापस हम double inverted commas लगाएंगे, और उसमें टाइप कर देंगे section A, inverted commas close कर देंगे, उसके बाद bracket close करके enter press कर देंगे, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, चुकि यह roll number odd था, इसलिए यहाँ पर section B लिखा हुआ आ गया है, बाकी दूसरे roll numbers किस section में जाएंगे यह जानने के लिए, हम इस formula को नीचे तक copy कर लेंगे, उसके लिए इसको यहाँ से drag करेंगे, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी roll numbers के लिए यहाँ section a lot हो गये हैं, जो roll numbers odd हैं, उनके सामने section B लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, और जो roll numbers even हैं, उनके सामने section a लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, एक जगा पर value error भी दिखाई दे रही है, वो इसलिए कि यहाँ पर जो roll number है, उसमें last वाली जो value है, वो text है, यहाँ पर 0 होना चाहिए था पर 0 की जगह गलती से O टाइप हो गया है इसलिए यहाँ पर value error दिखाई दी रही है और अगर हम यहाँ पर इसको सही कर देते हैं O हटा करके उसकी जगह 0 लगा देते हैं चुकि अब यह even number हो गया है तो देखिए यहाँ पर उसके मताबिक section A लिखा हुआ आ रहा है तो जिस तरह से अभी हमने इस formula के साथ is odd का उप्योग किया उसे तरह से आप इसके साथ is even formula का उप्योग भी कर सकते हैं Excel में काम करते समय कई बार data इतना ज्यादा हो जाता है कि उसे एक साथ देख पाना काफे मुश्किल होता है ऐसे में pivot table का उप्योग करके पूरे data को कम से कम जगह में संक्षिप्त रूप में देखा जा सकता है आसान भाशा में कहा जाए तो pivot table पूरे data की एक संक्षिप्त रिपोर्ट होती है यहां हमने एक electronic showroom की cells का data लिया है जिसमें employees का नाम, उन्होंने कौन सा item बेचा है उसका नाम, कितना item बेचा है उसकी quantity और कब बेचा है वो cell date लिखी हुई है pivot table का उपियोग ज्यादा तर तब होता है जब हमें cells report चेक करनी हो मान लिजिए हमें ये जानना है कि कौन-कौन से employees ने Lenovo laptop के कितने pieces बेचे हैं तो pivot table जो है वो इस काम को बहुत आसान कर देगी इसके लिए सबसे पहले हम सभी columns को select करेंगे इसके लिए mouse से हम column का जो heading है उसके ऊपर ये जो ABCD लिखा हुआ है इस पर click करेंगे उसके लिए control key प्रेस करके रखें और फिर एक के बाद एक इस पर click करते जाएं इससे ये सारे columns एक साथ select हो जाएंगे अब insert tab पर click करें यहाँ पर tables block के अंतरगयद आपको pivot table बनाने के लिए ये दो options दिखाई देते हैं pivot table और recommendate pivot tables pivot table option की सहायता से आप अपने अनुसार pivot table बना सकते हैं जबकि recommended pivot tables option की सहायता से आपको excel एक बनी बनाई pivot table बना कर देता है जिसमें आप अपने अनुसार बदलाव करना चाहें तो कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको recommended pivot tables option की सहायता से pivot table बनाना बता रहे हैं अगली वीडियो में हम आपको Pivot Table Option की साहता से Pivot Table बनाना और उसके और भी कुछ अन्य फीचर्स के बारे में बताएंगे अभी हम Recommended Pivot Tables Option पर क्लिक कर रहे हैं क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर एक Dialog Box उपन हो जाएगा इसमें Excel आपको कुछ Recommendations देगा जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यह दो Recommendations दी हुई है पहला है Sum of Quantity of Item Sold और दूसरा है Count of Name of Employee पहले वाले Recommended Table में Total Products कितने बिके हैं उसके अनुसार Pivot Table बना हुआ मिलेगा जिसकी Detail यहाँ पर Dialog Box में ही Side में दिखाई दे रही है यहाँ पर यह Products के नाम है और कौन सा Product कितना बिका है यहाँ पर यह Quantity दिखाई दे रही है और यहाँ पर Grand Total भी आप देख सकते हैं और दूसरे वाले Recommended Pivot Table में एक Product को कितने Employees ने बेचा उसके अनुसार Pivot Table बना हुआ मिलेगा और इसकी Detail भी हमको यहाँ पर Side में दिख जाएगी उसके लिए हमको इसको Select करना पड़ेगा इस पर Click करके इसको Select कर लेते हैं यह देखे अब दूसरे Table को Select करने पर उसकी जो Details है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है यहाँ पर Products के नाम है और किस Product को कितने Employees ने बेचा है यहाँ पर उनका Number दिया हुआ है अभी हम फिर से पहले वाले Option को Select कर रहे हैं और उसको Select करने के बाद OK पर क्लिक करेंगे ओके पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पर यह Pivot Table बना हुआ मिल गया है इसमें आप देख सकते हैं कि Row Labels के अंतरगत Products के नाम लिखे हुए है और Sum of Quantity of Items Sold के अंतरगत वो Particular Product टोटल कितना बिका है यह लिखा हुआ है जैसे कि Lenovo Laptop के टोटल 722 पीसेज बिके हैं LG Refrigerator के 278 पीसेज बिके हैं इत्यादी और नीचे Grand Total लिखा हुआ है कि शोरूम से विभिन प्रोड़क्स के टोटल 2,121 पीसेज बिके हैं चली आगे बढ़ते हैं और आपको Pivot Table के कुछ और Options के बारे में बता देते हैं इस Sheet पर Right Side में आप देख सकते हैं Pivot Table Fields अगर आप Pivot Table के बाहर कहीं भी क्लिक कर देते हैं या गलती से क्लिक हो जाता है तो यहां से Pivot Table Fields रिमूव हो जाएगी और अगर आप वापस से Pivot Table पर क्लिक करेंगे तो यह वापस आ जाएगी पर अगर आप Pivot Table Fields को Close करना चाहते हैं तो इस Cross के निशान पर क्लिक करें और अगर इसे वापस लाना हो तो पहले Pivot Table पर कहीं क्लिक करें जिससे की यहां उपर Pivot Table Tools का Option आपको दिखाई देगा उसके अंतरगत Analyze पर क्लिक करें और फिर Show Block के अंतरगत Field List पर क्लिक करें यह देखे Pivot Table Fields फिर से दिखाई देने लगी है इसके अंतरगत यहां पर आप देख सकते हैं कि चार कॉलम्स में से दो कॉलम्स की Headings सिलेक्टेड है Name of Item Sold और Quantity of Item Sold आप चाहें तो यहां पर अन्य कॉलम्स Headings एड भी कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं जैसे कि हमने Name of Employee के चेक बॉक्स में क्लिक किया तो देखें यहां पर Lenevo Laptop कौन-कौन से Employees ने बेचा है उनके नाम आ गए हैं और उनके नाम के सामने उस Particular Employee ने कितने पीस बेचे हैं वो आ गया है इस तरह से सारे Products के बारे में आपको यह जानकारी मिल जाती है और यह जो अभी हमने Column Heading यहां पर एड की थी वो देखिए यहां पर भी दिखाई दे रही है यह Name of Item Sold और यह Name of Employee अगर हम इस Column Heading को हटाना चाहते हैं तो फिर से इसके चेक बॉक्स में क्लिक कर देंगे यह देखिए यहां से वो Heading हट गई है और यहां पर भी आप देख सकते हैं कि चेंजेज आ गए हैं आगे के Options देखने के लिए हम फिर से Name of Employee वाले कॉलम को यहां पर एड कर देते हैं अभी आप देख सकते हैं कि यह जो पूरा Data है वो Row-wise दिखाई दे रहा है यह इस तरह से चल रहा है सारे जो नाम है वो Row में हैं और उन्ही के आगे हर Row में उन्होंने कितने pieces लेने वो Laptop के या किसी product के बेचे हैं वो यहां पर दिखाई दे रहा है अब यदि आप चाहते हैं कि Employees के जो नाम है वो Row's की बजाए Column wise दिखाई दें तो उसके लिए Drag Fields Between Areas Below के अंतरगत रोज वाले ब्लॉक में दिखाई दे रहे Name of Employees option पर क्लिक करके उसे ड्रैक करते हुए Columns वाले box में ड्रॉप कर दें यह देखिए जैसे ही यहां से हमने इसको ड्रैक करके Columns वाले box में ड्रॉप किया तो यहां पर सभी Employees के जो नाम है वो Column wise अरेंज हो गए है और जो Products के नाम है वो सब यहां नजर आ रहे हैं यहां पर आपको आसाने से दिख जाता है कि किस Employee ने किस Product की कितनी Cell की है और यहां पर नीचे Grand Total में Employee द्वारा की गई Total Cell दिखाई दे जाएगी अब आपको यहां पर दिखाई दे रहें Filters Option का उपयोग भी बता देते हैं अब यदि हम Column वाले Box के अंतरगत दिखाई दे रहें Name of Employees वाले Heading को यहां से Drag करके Filters वाले Box में Drop कर देते हैं तो आप यहां देख सकते हैं Left Side में उपर की तरफ Name of Employee के नाम से एक Drop Down Menu बन गया है आप इस Drop Down Menu पर क्लिक करें यहां पर आप देखें कि सभी Employees के नाम दिखाई दे रहे हैं अब अगर आप किसी एक Employee का नाम सेलेक करके OK पर क्लिक करेंगे तो यह देखें यहां पर चेतन ने जिस Product की जितनी Sell की है यह पूरी उसकी Detail दिखाई दे रही है हम चाहें तो Filters वाले Box में हमारे Data वाले Table से दूसरे Options भी Add कर सकते हैं जैसे कि Pivot Table Fields में दिखाई दे रहे Options में से यह जो अलग-अलग Headings दिखाई दे रही हैं इसमें से Sell Date Option को भी Drag करके Filters वाले Box में Drop कर देते हैं अब यह जो Sell Date वाला एक और Heading था वो भी यहां इस Box में Add हो गया है इसे हम यह चेक कर सकते हैं कि किसी Particular Employee ने किसी Particular Date पर कौनसा Product कितने पीज बेचा जैसा कि यहां पर हमने नाम सिलेक किया हुआ था चेतन और यहां पर इस Drop Down Menu से हम Sell Date सिलेक कर लेते हैं चेज जनवरी तो यहां पर कोई भी रिजल्ट नहीं दिखाई दिया क्योंकि चेतन ने इस Date में कोई भी प्रोड़क्ट नहीं बेचा पर यदि हम नाम या Date चेंज करते हैं या दोनों चेंज करते हैं मालीजे हमने नाम लिया प्रतीक और Date यहां पर हमने ले ली 23 जनवरी तो अब यह देखिए यहां पर आपको रिजल्ट दिखाई दे रहा है कि प्रतीक ने इस तारीख पर Lenovo Laptop के 50 पीसिस बेचे तो इस तरह से आप अपने Data को Pivot Table की सहायता से अच्छे से Sort और Organize करके आसानी से कोई भी Report बना सकते हैं Pivot Table पूरे Data की एक संक्षिप्त रिपोर्ट होती है जिसका उप्योग करके पूरे Data को कम से कम जगव में संक्षिप्त रूप में या छोटे रूप में देखा जा सकता है चलिए आपको Pivot Table बना कर उसके Features के बारे में बता देते हैं यहाँ पर हमने एक Electronic Showroom की Sells का Data लिया है जिसमें Employees का नाम, उन्होंने कौन सा Product बेचा है, कितना बेचा है और कब बेचा है यह सब लिखा हुआ है Pivot Table बनाने के लिए सबसे पहले हमको यह पूरी जो Table है वो Select करना है Headings के साथ हमने सभी Columns Select कर लिये हैं क्योंकि हम इन सभी को Pivot Table में उप्योग करना चाहते हैं आप चाहें तो उनी Columns को Select करें जिन Columns का आप उप्योग करना चाहते हैं इसके बाद Insert Tab में जाकर के Pivot Table पर क्लिक करें Pivot Table पर क्लिक करते ही यह एक Dialog Box ओपन हो गया है इसमें आपको कुछ Options दिखाई दे रहे होंगे Choose the data that you want to analyze इसके अंतरगत आपको यहाँ पर दो Options दिखाई पड़ेंगे Select a Table और Range और दूसरा है Use an External Data Source By default Select a Table और Range रहता है जिसमें आपके द्वारा Selected Table की Range दिखाई देती है और यदि आप आपके डेटा के लिए External Source का उप्योग करना चाहते हैं यानि आपका डेटा किसी अन्य स्प्रेटशीट पर सेवड है तो Use an External Data Source option की सहायता से आप उस डेटा की पिवट टेबल इस वरकशीट पर बना सकते हैं हम फिलाल हमारे द्वारा Selected Data पर ही काम करना चाहते हैं इसलिए हम Select a Table और Range इस option को Selected रहने दे रहे हैं इसके बाद यहाँ पर option है Choose where you want the Pivot Table report to be placed इसके अंतरगत आपको फिर से दो options दिखाई देते हैं पहला है New Worksheet और दूसरा Existing Worksheet New Worksheet by default selected रहता है और यदि आप Existing Worksheet को चुनते हैं तो उसी Worksheet पर Pivot Table तयार होगी जिस पर आप काम कर रहे हैं उसके लिए Existing Worksheet पर क्लिक करके Cell Location select करना होगी जहाँ पर आप Pivot Table बनाना चाहते हैं हम नई Worksheet पर Pivot Table बनाना चाहते हैं इसलिए हम New Worksheet को selected रहने दे रहे हैं अब हम OK पर क्लिक कर देंगे OK पर क्लिक करते ही एक नई Worksheet में Blank Pivot Table और Pivot Table Fields आपको दिखाई देने लगेंगी अब जैसे जैसे आप यहाँ पर दिखाई दे रहे ही Pivot Table Fields में से यह जो Fields हैं इन पर क्लिक करते जाएंगे तो वो Fields Pivot Table में Add होती जाएंगी जैसे हमने Name of Employee Option पर क्लिक किया तो देखिए Pivot Table में Employees के नाम दिखाई देने लगे हैं यहाँ पर हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि जब हम Pivot Table में किसी Field को Add करते हैं तो वो By Default Row Block में Add होती है जैसे अभी हमने यहाँ पर Name of Employee Option पर क्लिक किया तो वो यहाँ पर Rose Block में Add हुआ है अब हम Second Field, Item Sold पर क्लिक करते हैं तो देखिए यह भी यहाँ पर Rose Block में Add हो गई है और Pivot Table में भी आप Changes देख सकते हैं अब यहाँ पर Employee के नाम के साथ साथ उसने जो Item Sell किया है उसका नाम भी दिखाई दे रहा है अब हम तीसरी Field पर क्लिक करते हैं जो है Quantity of Item Sold जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यह देखिए यह यहाँ पर Values Block में Add हो गई है और यहाँ आप Pivot Table में भी Changes देख सकते हैं यह वाली जो Field है वो Value Block में इसलिए Add हुई क्यूंकि इसमें Product की Quantity है तो अब हमने जो तीन Fields यहाँ पर Add की है वो तीनो इस Table में दिखाई दे रही है यहाँ पर आप Employee का नाम देख सकते हैं उसने कौन सा Product बेचा है उसका नाम भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर कितनी Quantity में उस Product को बेचा है वो भी दिखाई दे रही है यहाँ पर हम आपको एक और बात बता दें कि यह जो Layout आपको दिख रहा है या जिस तरह से आपको अभी Table नजर आ रही है वो Depend करता है कि आपने Fields का क्रम क्या रखा है अभी सबसे पहले Name of Employee है इसलिए यहाँ पर आपको Name of Employee दिख रहा है और उसके बाद Row Block में जो Field है वो है Item Sold तो उसके बाद जो आइटम बेचा है उसका नाम दिख रहा है और यहाँ सामने उसकी Quantity नजर आ रही है अगर हम इस Order को Change कर देते हैं आप चाहें तो इसको यहाँ से भी Drag कर सकते हैं या फिर इस Drop Down Arrow पर क्लिक करके यहाँ से इसको Move Down कर सकते हैं अब देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर पहले Item Sold और उसके बाद Name लिया तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारी जो Pivot Table है उसमें भी Change नजर आ रहा है अब यहाँ पर सबसे पहले नाम आ गया है जो Item Sell किया गया है उसका तो सबसे पहले आ गया Lenovo Laptop और कितने Total Lenovo Laptop बिके हैं यहाँ पर उसकी Quantity पूरी नजर आ रही है और इसके बाद अब यहाँ पर नीचे उन सभी Employees के नाम हैं जिनोंने इस Product को बेचा है और हर Employee ने Lenovo Laptop के कितने Pieces बेचे हैं वो यहाँ पर उसकी Quantity दिखाई दे रही है अब हम Name of Employee को वापस से उपर ले लेते हैं यह हम वापस पहले वाली सिती में आ गए हैं अब यहाँ पर जो Last Field है हमारा Cell Date हम इस पर भी क्लिक करके और इसको भी Pivot Table में Add कर देते हैं जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर नीचे Quartres और Years ये दोनों अपने आप Select हो गए हैं चूंकि हमको इन Fields की आवश्यक्ता नहीं है और इससे टेबल थोड़ा अस्तव्यस्त हो जाता है इसलिए इनको हम Deselect कर देते हैं Quartres और Years को हमने Deselect कर दिया Cell Date हमारा Selected है तो इस तरह से हमने यहाँ से एक एक करके जो Fields हैं उनको Pivot Table में Add कर दिया है और आप देख सकते हैं कि यह Pivot Table तो बन गई है पर अभी इसमें सभी Fields अस्तिव्यस्त हैं और इसलिए इसको समझने में थोड़ी सी कठिनाई हो रही है चलिए हम इसे Customize कर लेते हैं इसके लिए सबसे पहले हम Name of Employees Field को Row Block में से Drag करके Filter Block में Drop कर देते हैं इससे Left Side में यहां उपर की और Name of Employee के नाम से एक Drop Down Menu बन गया है यदि हम बड़े डेटा में से किसी Particular Detail को छाटना चाहते हैं तो उस स्थिती में हम Filter का उप्योग करते हैं जैसे कि हम किसी Particular Employee की Details देखना चाहते हैं इसलिए हमने Name of Employee Field को यहां पर Filter Block में डाल दिया अब इसी के साथ हम Cell Date जो Field है इसको भी Filter में Add कर देते हैं यह हमने इसको यहां से लिया और Drag करके Filters में डाल दिया यह देखे ऐसा करते ही Cell Date के लिए भी एक Drop Down Menu बन गया है अब आप देख सकते हैं कि यह एक व्यवस्थिट टेबल की तरह दिखाई दे रहा है अब यदि हम Name of Employee वाले Drop Down Menu से किसी एक Employee का नाम चुनते हैं तो उस Employee की Cells Details दिखाई पड़ेगी मानली जी हमने चेतन नाम पर क्लिक करके OK कर दिया देखें यापर चेतने जो भी Products बेचे होंगे वो और उनकी Quantity मतलब जितने पीसेज उसने बेचे उनकी Quantity यहाँ पर दिखाई दे रही है अब यदि हम Cell Date वाले Drop Down Menu में से कोई Month सिलेक्ट करते हैं मानली जी हमने January को सिलेक्ट करके OK पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Pivot Table में कोई भी Data नजर नहीं आ रहा है क्यूंकि चेतन ने जनवरी महिने में कोई Cell नहीं की है अब यदि हम Name of Employee वाले Drop Down Menu में से कोई और Employee सिलेक्ट करते हैं मानली जी हमने यहाँ से पियूश नाम को सर्च किया और फिर उसको सिलेक्ट किया ओके कर दिया और उसके बाद Cell Date वाले Drop Down Menu में से हमने February मन्त को सिलेक्ट किया यह ओके किया तो देखिए यहाँ पर पियूश ने फरवरी महिने में जो Cell की है वो दिखाई दे रही है चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको पिवर टेबल के कुछ अन्य फीचर्स के बारे में बता देते हैं आगे बढ़ने से पहले हम Filters हटा देते हैं और उसके लिए दोनों Drop Down Menu में से All Select करके OK कर देंगे Filters Reset करते ही टेबल पहले की तरह दिखने लगा है अब यदि आपको चारो Blocks में से किसी भी Block में किसी भी Field का Order Change करना है मतलब कोई भी Particular Field पहले दिखने चाहिए कोई बाद में तो वो जैसा कि हमने आपको बताया था आप यहां से Fields को उपर नीचे कर सकते हैं जैसे Filter Block में अगर हमको कुछ Changes करना है जैसे यहां पर Name of Employees वाली जो Field है यह नीचे चाहिए और यह जो Cell Date वाली Field है यह हमको उपर चाहिए तो उसके लिए यह जो Field दिखाई दे रही है या जिस भी Field को उपर या नीचे करना है उस पर क्लिक करेंगे और जैसा कि हमने आपको बताया था यह Menu ओपन हो जाता है और इस Menu की सहायता से आप इसे Move Up कर सकते हैं या Move Down कर सकते हैं Move To Beginning या Move To End यह सारे Options आपको मिलते हैं अब इस Menu में सिमान लिजे हमने Move Down पर क्लिक किया तो यहां पर आप देख सकते हैं कि Pivot Table में Name of Employees का जो ड्रॉपडाउन मेन्यू है वो नीचे आ गया है और Sell Date वाला जो ड्रॉपडाउन मेन्यू है वो उपर आ गया है इसी तरह से इसमें और भी आपको दूसरे Options मिलते हैं यहां पर Move Up और Move To Beginning अभी चालू नहीं है अदवाइज आप इन सभी Option का उप्योग करके किसी भी फील्ड को उपर नीचे आगे अप फिर पीछे सेट कर सकते हैं इस मेन्यू के आने Options है Move To Report Filter, Move To Row Labels, Move To Column Labels और Move To Values इन Options से आप किसी भी फील्ड को इन चार ब्लॉक्स में डाल सकते हैं इसके लिए आपको ड्रेग और ड्रॉप नहीं करना होगा जैसे ही हमने Filter Block में दिखाई दे रहे, Cell Date Field पर क्लिक करके Menu में से Move To Row Labels option पर क्लिक किया तो देखिए Cell Date Field फिल्टर वाले ब्लॉक्स में से हटके Row Block में आ गई है और उसी के अनुसार Table में भी Changes हो गए हैं यदि हम Rows Block में आ गए Cell Date Field पर फिर से क्लिक करके इसे Move To Column Labels पर क्लिक कर देते हैं तो देखिए Cell Date वाली जो Field है वो Rows Block में से हटकरके Columns वाले ब्लॉक में आ गई है और उसी के अनुसार यहां पर भी Changes दिखाई दे रहे हैं अब हम इस Cell Date को दुबारा से Filters Block में ड्रॉप कर देते हैं इस Menu का अगला Option है Remove Field इस Option से आप Table में से किसी भी Field को हटा सकते हैं अमाली जीए हम Filters Block से Cell Date फील्ड को हटाना चाहते हैं करके यहां पर डाल दिया यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं वापस से Cell Date आ गई है अब Pivot Table से संबंधित Menu Bar में दिखाई दे रहे कुछ Option समझ लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं Insert Slicer Option इसकी साहता से आप Particular Field के लिए अलग से Filter बना सकते हैं चले आपको बता देते हैं कि यह आप कैसे कर सकते हैं इस Option पर क्लिक करने पर एक Menu Open होगा इसमें वो सभी Fields होंगी जो Pivot Table में दिखाई दे रही हैं इनमें से जिस भी Field का आप अलग से Filter बनाना चाहते हैं उस पर क्लिक करें जैसे कि हमने Name of Employees के सामने दिखाई दे रहे Check Box पर क्लिक करके OK पर क्लिक कर दिया तो यह देखिए इस Field के लिए एक अलग से Filter या फिर Slicer बन गया है जिसमें आप सभी Employees के नाम देख सकते हैं अब हम जिस भी Employee के नाम पर क्लिक करेंगे तो केवल उसी की Details यहां पर दिखाई देंगी जैसे कि हमने अमित के नाम पर क्लिक किया तो यह देखिए Pivot Table में केवल अमित की Details दिखाई दे रही हैं इस Slicer में Name of Employee के पास आप एक Multi Select बटन देख सकते हैं इसे क्लिक करके आप एक साथ कई सारे Employees की Details देख सकते हैं यह देखिए Multi Select बटन पर क्लिक करने के बाद हमने चार अलग-अलग Employees के नाम पर क्लिक किया तो ऐसा करते ही उनके द्वारा की गई Cell Pivot Table में दिखाई दे रही हैं अब हम इस Clear Filter बटन से Filter को Reset कर देते हैं और आपको एक और Slider एड़ करके बता देते हैं Slider एड़ करने से पहले हम आपको एक और मतुपर्ण बात बता दें कि Pivot Table से संबंधित सभी Options Analyze Tab में मिलते हैं और Analyze Tab को लाने के लिए हमें Pivot Table में कहीं पर भी क्लिक करना होता है देखिए जैसे अभी हमने Table में क्लिक किया तो उपर Tabs में Analyze Tab नजर आने लगा है इस पर क्लिक करेंगे अब यहां से दोबारा Insert Slicer पर क्लिक करके Cell Date वाला Slicer एड़ कर लेंगे यह यहीं पर एड़ हुआ है इसको यहां से हम अलग कर लेते हैं यह देखिए हमने Cell Date वाला Slicer भी एड़ कर दिया है फिलहाल यह दोनों Slicer आपस में Connected नहीं है जैसे कि Name of Employees वाले Slicer में Amun Name सेलेक्ट किया तो Cell Date वाले Slicer में May Month सेलेक्ट यहां पर दिख रहा है अब यदि हम कोई और नाम सेलेक्ट करते हैं तो उसके अनुसार मंद अपने आप नहीं बदलेगा इसके लिए हमें इन दोनों Slicers को आपस में Connect करना होगा Connect करने से हमारा मतलब है कि यदि एक Slicer में हम कोई वैल्यू सेलेक्ट करें तो दूसरे Slicer में उस वैल्यू से संबंधित वैल्यू अपने आप सिलेक्ट हो जाए यानि हम चाहते हैं कि यदि हम Name of Employees वाले Slicer में चेतन सिलेक्ट करें तो सेल डेट वाला जो Slicer है वो अपने आप चेतन द्वारा की गई सेल वाला महिना चुन कर हमें उसकी सेल दिखा दे इन दोनों Slicers को Connect करने के लिए हमें Filter Connections option की जरुवत पड़ेगी जो की Analyze Tab के अंतर गताएगा और जैसा कि हमने आपको बताया था Analyze Tab पर जाने के लिए Pivot Table में कहीं पर भी क्लिक करें यह देखिए Analyze Tab आगया इस पर क्लिक करें यहां पर आपको मिलता है Option Filter Connections इस पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही यह डायलोग बॉक्स ओपन हो जाएगा इसमें आपने जितने भी Slicers बनाए होंगे वे दिखाई देंगे फिलाल हमने दो Slicers बनाए हैं हम इने सिलेक कर लेते हैं और उसके बाद OK पर क्लिक करेंगे OK पर क्लिक करते ही यह दोनो Slicers कनेक्ट हो जाएंगे अब देखिए यदि हम किसी Employee का नाम सिलेक करते हैं जैसे हमने सिलेक किया चंदन तो यहां पर Cell Date वाले Slicer में चंदन द्वारा Cell किस मंथ में की गई है वो मंथ अपने आप सिलेक्ट हो गया है और यहां टेबल में चंदन द्वारा इस मंथ में की गई सैल नजर आ रही है इसी तरह से यदि हम Cell Date वाले Slicer में से किसी मंथ को सिलेक करते हैं तो उस particular month में किसी employee ने अगर sell की होगी तो उसका नाम अपने आप यहाँ पर name of employee वाले slicer में highlight हो जाएगा जैसे यहाँ पर sell date वाले slicer में हमने FAB पर क्लिक किया तो यह देखिए फरवरी में जिन employees ने sell की है उनके नाम name of employee वाले slicer में highlight हो गए है अब हम इन slices को delete कर देते हैं दूसरे option समझ लेते हैं delete करने के लिए slicer में कहीं भी खाली जगह पर क्लिक करें और उसके बाद keyboard में delete key को press कर दें अब चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको अगले option के बारे में बता देते हैं analyze tab में अगला option है insert timeline इस option से आप अपने table के लिए timeline इंसर्ट कर सकते हैं जो दिनों के अनुसार होगी चलिए timeline insert करके देख लेते हैं उसके लिए इस option पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही एक menu open हो गया है इसमें केवल cell date वाली field दिखाई दे रही है क्यूंकि यह time से संबंधित है यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि आप भी यह option केवल तभी उप्योग कर सकते हैं जब आ आगे बढ़ते हैं timeline insert करने के लिए cell date field पर क्लिक करेंगे और आप OK पर क्लिक करते ही आप यहां पर देख सकते हैं कि sheet पर एक timeline दिखाई दे रही है और इसमें cell date months के अनुसार दिखाई दे रही है अब यदि हैं cell dates आप years, quarters या फिर दोनों के अनुसार देखना चाहते हैं त के पास जो drop down arrow है उस पर क्लिक करें ओपन हुए menu में से अपने अनुसार years या quarters या days चुन लें जैसा भी आप timeline को set करना चाहते हैं हम days पर क्लिक कर रहे हैं days पर क्लिक करते ही देखिए timeline days के अनुसार दिखाई दे रही है यह यहां पर पूरे आपको days दिखाई दे रहे हैं एक साथ भी चुन सकते हैं जैसे कि मानली जे हमें 10 से 12 सेप्टेंबर 2015 तक की cells देखनी हैं तो हम timeline के slider की सहायता से 10 से लेकर 12 सितंबर तक date select करेंगे उसके लिए जिस date से select करना है उस पर क्लिक करते हुए जिस date तक select करना है वहां तक mouse drag करें इसको हम थोड़ा इधर कर लेते हैं ताकि हमको यहां पर cell दिख सके यह देखिए अब इन तीन दिनों के अंदर जो cell हुई है वो हमें यहां पर दिखाई दे रही है दूसरे options देखने के लिए पहले हम timeline को delete कर देते हैं इसके लिए भी कहीं भी खाली जगर पर क्लिक करके delete की प्रेस कर देंगे अब हम आगे बढ़ते हैं वापस से हम analyze step पर जाएंगे यदि आप अपने data में कोई बदलाव करते हैं तो वो अपने आप pivot table में नजर नहीं आएगा तो अगर आप चाहते हैं कि आपने अपने data में जो भी changes किये हैं वो pivot table में भी दिखाई दें तो उसके लिए data में changes करने के बाद pivot table वाली sheet पर आपको refresh option पर क्लिक करना होगा जिससे pivot table refresh हो जाएगी और आपके द्वारा data में किये गए changes इस table के अंदर भी दिखाई देने लगेंगे चलिए हम आपको एक उधारन द्वारा समझा देते हैं अभी यहाँ पर Lenovo laptop की जो quantity है वो है 726 अब हम हमारी data वाली sheet में चल करके इस quantity को बढ़ा देते हैं इसके लिए हमने ये data वाली sheet open कर ली है अब यहाँ पर Manish की जो Lenovo laptop की cell है यहाँ पर उसकी quantity 11 दिख रही है इसका मतलब Manish ने 11 Lenovo laptop बेचे हैं इसको बढ़ा करके हम कर देते हैं 15 और अब हम दुबारा से pivot table वाली sheet open करते हैं देखें यहाँ पर अभी भी Lenovo laptop की जो quantity है वो पुरानी वाली ही दिखाई दे रही है याने 726 ही दिखाई दे रही है जबकि हम अपना जो data है उसके अंदर changes कर चुके हैं नई वाली quantity को update करने के लिए हम analyze tab में refresh पर क्लिक करेंगे यह देखें जैसे हमने refresh पर क्लिक किया यहाँ पर Lenovo laptop की quantity update हो गई है यह पहले 726 थी और अब यह 730 हो गई है अब यहाँ पर अगला option है change data source यदि आप इस data के बदले किसी और data की pivot table बनाना चाहते हैं तो आप change source option से यह कर सकते हैं उसके लिए change source option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही एक dialogue box open होगा इसकी साहता से आप कोई अन्य data select कर सकते हैं फिलाल हम कोई अन्य data select नहीं करना चाहते हैं इसलिए हम cancel पर क्लिक कर रहे हैं analyze tab में actions के तहट आपको option मिलता है clear इसके drop down arrow पर क्लिक करने पर आपको दो सब options दिखाई देंगे यदि आप clear all पर क्लिक करेंगे तो पूरी pivot table डिलीट हो जाएगी और यदि आप clear filters पर क्लिक करेंगे तो केवल pivot table में लगे हुए filters reset हो जाएगे ध्यान दीजिएगा filters डिलीट नहीं होंगे, reset हो जाएगे इसके बाद है select option, इसकी सायता से आप पूरी pivot table या फिर labels या फिर values या फिर labels और values दोनों select कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमने entire pivot table select किया तो यह देखिए पूरी table select हो गई है अब यदि select option के drop down menu से values पर क्लिक करते हैं तो देखिए, cable values यानि की sum of quantity of items sold वाला column select हो गया है next option है move pivot table, इस option से आप table को किसी अन्य sheet पर या नई location पर ले जा सकते हैं इस option पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करते ही यह एक dialogue box open हो गया है अब यहां जो दो options आपको दिखाई दे रहे हैं, उनकी सहायता से आप इसे sheet में किसी और cell में अगर इस pivot table को ले जाना है तो existing worksheet को selected रहने दें, नई sheet पर ले जाने के लिए new worksheet को select करें और उसके बाद okay कर दें हम इसमें से कुछ भी नहीं करना चाह रहे हैं, इसलिए cancel पर क्लिक कर रहे हैं तो इस तरह से आप pivot table create कर सकते हैं और उसे अपनी हिसाब से customize कर सकते हैं pivot chart द्वारा आप data को graph के रूप में प्रतरशित कर सकते हैं चलिए हम आपको data का उप्योग करके pivot chart बनाना बता देते हैं यहाँ पर हमने एक electronic showroom की sales का data लिया है जिसमें हमने employees का नाम उन्होंने कौन सा product बेचा है उसका नाम product कितना बेचा है और कब बेचा है यह सब लिखा हुआ है pivot chart बनाने के लिए आपका जो data है या जो table है उसमें किसी भी cell पर click करके insert tab पर जाएं insert पर click करने के बाद charts block में pivot chart option जो है उसके drop down arrow पर click करें अब यह जो menu open हुआ है इसमें pivot chart पर click करें उस पर click करते ही एक dialogue box open होगा इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे choose the data that you want to analyze इसके अंतरगत आपको दो options दिखाई पड़ेंगे select a table or range और use an external data source इसमें select a table or range by default selected होता है जिसमें आपके द्वारा selected table की range दिखाई देती है अब यहाँ पर यह table हमने select नहीं की थी पर जब हम इसमें किसी भी cell पर click करते हैं तो वो पूरी की पूरी table अपने आप select हो जाती है और यह देखे उसकी range यहाँ पर दिखाई दे रही है और यदि आप आपके data के लिए external source का उपयोग करना चाहते हैं यानि आपका data किसी अन्य spreadsheet पर saved है तो use an external data source option पर click करके आप उस data का pivot chart इस worksheet पर बना सकते हैं हम फिलाल हमारे द्वारा selected data के आधार पर ही chart बनाना चाहते हैं इसलिए हम इस option को selected रहने देंगे इसके बाद इस dialogue box में choose where you want the pivot chart to be placed के अंतरगत फिर दो options मिलते हैं पहला है new worksheet दूसरा है existing worksheet new worksheet by default selected होता है और यदे आप existing worksheet को चुनते हैं तो उसी worksheet पर pivot chart तयार होगा जिस पर आप काम कर रहे हैं उसके लिए आपको existing worksheet पर click करके cell location मतलब जहां पर आप pivot chart बनाना चाहते हैं उसकी location select करनी होगी हम नई worksheet पर pivot chart बनाना चाहते हैं इसलिए हम new worksheet को selected रहने देंगे इस dialogue box में आखिरी heading है choose whether you want to analyze multiple tables इसके अंतरगत आपको add this data to the data model option दिखाई पड़ेगा हम इस option के सामने दिखाई दे रहा है check box पर click करेंगे ऐसा करने से हमें केवल pivot chart मिलेगा यदि हम इस option को select नहीं करते हैं तो हमारे pivot chart के साथ एक pivot table भी बन जाएगी अगर आप chart के साथ table नहीं चाहते हैं केवल chart चाहते हैं तो इस option को select कर लें और इसके बाद okay पर click करें ओके पर click करते ही नई sheet पर एक blank pivot chart दिखाई देने लगेगा चलिए हम इसे pivot chart field pen की साहता से customize कर लेते हैं वैसे तो यह जो side pen है वो chart insert करते ही sheet के right side में दिखाई देने लगती है पर अगर यह pen sheet में दिखाई ना दे तब chart पर कहीं भी click करें chart पर click करते ही आपको ऊपर analyze tab दिखाई देगा फिर analyze tab में यहां last में field least option दिखाई देता है इस पर click करके आप यह pivot chart field pen यहां पर ला सकते हैं चुकि अभी यहां पर यह side pen खुली हुई है तो जब हम इस पर click करेंगे तो यह चली जाएगी वापस click करेंगे तो यह फिर आ जाएगी अगर गलती से chart के बाहर कहीं भी किसी और cell पर click हो जाता है तो यहां से वह side pen चली जाती है ऐसे में अगर आप chart पर वापस कहीं भी click करेंगे तो side pen वापस आ जाएगी चली अब आगे बढ़ते हैं और यहां के बागी options समझ लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको fields दिखाई देंगी यानि जो हमने data लिया है उसमें जो columns थे उनकी जो headings थी वो अलग-अलग fields यहां पर आपको दिखाई दे रही है यह जो है यहां पर fields दिखाई दे रही है और यह section area है इन fields को आप इन अलग-अलग sections में या blocks में add कर सकते हैं यह जो layout है अगर आप उसको change करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां इस drop-down arrow पर जो की tools का है उसपर click करें यह देखिए यहां पर आप इसको इस तरह से अलग-अलग तरह से arrange कर सकते हैं अभी यह वाला style चुना हुआ है जिसमें उपर field section है और नीचे area section दिखाई दे रहे हैं अब चुकि यहां पर हमारा जो field section है वह बहुत छोटा है जिसके कारण सारी fields यहां पर नजर नहीं आ रही हैं तो हम चाहें तो इसका view change कर सकते हैं अगर हम इसे चुनते हैं तो field section left side में और area section एक के बाद एक right side में दिखाई देने लगेंगे यह side by side नजर आएंगे इस पर हमने क्लिक किया तो देखिए हमारे data में जितनी भी headings थी यानि जितनी भी fields थी वो अब नजर आ रही है name of employee, item sold, quantity of item sold और sale date यह चारो fields यहाँ पर नजर आ रही है और यहाँ पर चारो blocks नजर आ रहे हैं section area के filters, axis, legend और values जैसे जैसे हम pivot chart field में से यहाँ fields पर क्लिक करते जाएंगे वैसे वैसे वो fields chart में add होती जाएंगी जैसे हमने name of employee यह वाली जो field है इसके check box पर क्लिक किया तो यह देखिए chart में name of employee का एक drop down menu बन गया है और pivot chart field के axis block में यह field add हो गई है यहाँ पर नजर आ रही है अब हम second field item sold पर क्लिक करते हैं देखिए इस पर क्लिक करते ही pivot chart में यहाँ item sold field का भी एक drop down menu बन गया है और यह वाली जो field है वो भी axis block में जाकर के add हो गई है यह देखिए इसमें दो fields add हो गई है name of employee और item sold अब हम तीसरी field जो है quantity of item sold इसके सामने दिखाई दे रहे check box में क्लिक करेंगे चुकि इस field में जितने items बेचे गए हैं उनकी quantity है इसलिए यह देखिए यह यहाँ पर value block के अंतरगत add हुई है साथ ही अब यहाँ चार्ट में भी आप changes देख सकते हैं अब last field है sell date हम इस पर भी click करके इसे फिवर चार्ट में add कर देते हैं देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर click किया तो यहाँ पर sell date के अंतरगत month quarter year इत्यादी के options भी आ जाते हैं और देखिए यही options आपको यहाँ पर सामने दिखाई दे रहे हैं हम चार्ट को थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पर आपको sell date के अंतरगत year, quarter, month यह सारे options नजर आ रहे हैं अगर आप यह नहीं चाहते हैं तो इन्हें यहां से deselect कर सकते हैं यहां से deselect करने पर वो options यहां से भी चले जाएंगे यह देखिए जैसे हमने sell date field को यहां पर add किया तो यह legend block में add हुई है आप जब pivot chart बनाएं तो हो सकता है कि यह किसी और block में add हो उसे कोई भी समस्या नहीं आनी है बस यहां पर जो view है हमारे chart का वो change हो जाएगा अभी हम इस field को भी access block के अंदर add कर देते हैं तो यह देखिए अभी हमारा जो chart है वो कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है यहां पर कुछ चीजे ओवरलेप हो रही है इनको अगर आप इस पश्ट रूप से देखना चाहते हैं तो यहां पर minus का जो निशाने उस पर क्लिक करें तो यह देखिए यहां पर आपको clearly चीजें दिखाई देने लगी है और अभी यह जो cell date है वो भी चुकि access block में है इसलिए chart के access पर दिखाई दे रही है यह नाम भी यहीं पर दिखाई दे रहे है और cell date भी यहीं पर दिखाई दे रही है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि यह pivot chart तो बन गया है पर सभी field अस्ति व्यास्त हैं इसलिए इसको समझने में कठिनाई हो रही है चलिए अब हम इसे customize कर लेते हैं इसके लिए हम name of employee जो field है इसको access block से drag करके filters block में drop कर देते हैं यह यहां access block के अंदर थी यह field इसको यहां से drag करके हमने filters block में डाल दिया है अब इससे देखिए चार्ट में left side में उपर name of employee के नाम से एक drop down menu बन गया है पहले यह यहां access पर था यह वाला drop down menu और अब यह यहां उपर आ गया है यदि हम बड़े data में से किसी particular detail को छाटना चाहते हैं तो उस स्थिति में हम इस filter का उपयो कर सकते हैं जैसे कि हम किसी particular employee की detail देखना चाहते हैं इसलिए हमने name of employees field को यहां filter block में डाल दिया है अब हम cell date को भी filters block में add कर देते हैं ऐसा करते ही यह देखिए यहां cell date वाला drop down menu है वो ही यहां उपर आ गया है अब आप देख सकते हैं कि यह एक व्यवस्थित chart की तरह दिखाई दे रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको pivot chart के कुछ अन्य features के बारे में बता देते हैं अब यदि हम name of employees को filters block में ही रहने दें और cell date को legion block में ले जाएं जैसा कि यह शुरू में दिखाई दिया था तो यह chart में नए changes आ जाते हैं इसमें चुकि legion block जो है वो series बताता है तो इसमें cell dates की series बन गई हैं अब यहां पर हर date अलग-अलग color में दिखाई दे रही है हम इसको वापस पहले जिसा कर देते हैं इसको वापस filters block में डाल देते हैं और अब हम name of employees है उसको legion block में ले आते हैं अब आप देख सकते हैं कि जैसे हमने filters block में से name of employee field को legion block में drop किया तो चार्ट में हर employee के नाम की अलग-अलग series बन गई है जब हमने cell date को legion block में डाला था तो यहाँ पे अलग-अलग dates की series बन गई थी अब यह जो है वो अलग-अलग नामों की यहाँ पे series बन गई है और चार्ट इस तरह से नजर आ रहा है अब यदि हम चार्ट में दिखाई दे रहे sell date के drop-down menu में से कोई date सेलेक करते हैं जैसे हमने इस पे क्लिक किया यहाँ यह यह all है all के यह प्लस का निशान इस पर जब क्लिक करेंगे तो सारी dates यहाँ पर आ जाएगी अब इसमें से अगर हम कोई एक particular date सेलेक करते हैं तो उस selected date पर यदि किसी employee ने कोई sell की होगी तो इस employee का नाम यहाँ चार्ट पर दिखाई देगा और उसके द्वारा की गई sell के products और quantity भी यहाँ पर नजर आएंगे जैसे यहाँ से हमने एक date सेलेक की यह 10 September 15 यह हमने date सेलेक की और उसके बाद OK पर क्लिक किया तो यह देखिए यहाँ चार्ट में changes हो गए हैं यहाँ पर उन employees के नाम आ गए हैं जिन्नों ने उस particular तारिक पर जो हमने सेलेक की थी उस पर sell की है अब यहाँ पर यह जो कलर दिखाई दे रहे हैं वो आपको यहाँ बार्स में भी दिखाई दे रहे हैं यानि employee के नाम का कलर और उसने जो product बेचा है उसका कलर यह दोनों सेम हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि selected date पर चेतन ने साथ ओपो स्मार्टफोन और आठ सेमसंग टीवी बेचे हैं मेहुल ने 53 ओपो स्मार्टफोन बेचे हैं मोहन ने 36 ओपो स्मार्टफोन बेचे हैं और सुनील ने 90 ओपो स्मार्टफोन बेचे हैं उस डेट पर जो हमने सिलेक्ट की थी अब चले आगे बढ़ते हैं और पिवट चार्ट के कुछ अन्य फीचर्स के बारे में जान लेते हैं पिवट चार्ट के राइट साइड में यहां पर आपको एक प्लस का निशान दिखाई दे रहा होगा इस पर क्लिक करते हैं यह देखिए इस पर क्लिक करते ही चार्ट एलिमेंट्स का एक मेन्य उपन हो जाता है इसमें आपको कई सारे ओप्शन दिखाई पड़ेंगे सबसे पहला ओप्शन है एक्सिस जो की बाइडिफॉल सेलेक्टेड है यदि हम इसे डी सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ से चार्ट में देखिए आइटम्स की जो क्वांटिटी थी और प्रोड़क्ट के जो नाम थे वो दोनों यहां से हट गए हैं अब अगर हम इसको वापस सेलेक्ट करेंगे तो वो दोनों आपको फिर से दिखाई देने लगेंगे यह हमने इसको सिलेक्ट किया, तो देखिए यहाँ पर यह quantity और यह product का नाम, दोनों चीज़ें वापस आ गई है, चार्ट elements के menu option में अगला जो option है वो है access titles, इसे select करने पर आप देख सकते हैं, कि access titles enable हो गए है, यह देखिए यहाँ पर यह horizontal category access title आ गया है, और यहाँ पर vertical value access title enable हो गया है, टाइटल के नाम बदलने के लिए चार्ट में दिखाई दे रहे access title पर click करें, और फिर इनके नाम type कर दें, यह जो title डला हुआ है, इसको हटा करके, यहाँ पर हमने नाम दे दिया cells, और यह यहाँ पर horizontal category access title में हमने नाम दिया product, इस तरह से हमने access titles के नाम change कर दिये हैं, इसके बाद यहाँ पर अगला option मिलता है, chart title, इसको select करके आप अपने chart को title दे सकते हैं, यह देखिए यहाँ पर यह chart title आजाता है, हम अपने chart को एक नाम दे देते हैं, इसको हमने नाम दिया, sales chart of electronic showroom, इस title टाइप करके हमने enterprise कर दिया, अब menu में अगला option मिलता है data labels, जैसे ही आप इस option पर जाएंगे, तो यहाँ chart में आपको preview दिख रहा है, कि product के जो बार हैं, उसके उपर उसकी quantity नजर आ रही है, यह हम इसको select करते हैं, यहाँ पर product bars है, इनके उपर उनकी quantity लिखी हुई नजर आ रही है, menu में अगला option है data table, इसको जब हम select करेंगे, तो chart के अंदर हमको एक छोटी सी table दिखाई देने लगेगी, यह देखिए, यह employees के नाम और यह जो quantity है, जो product उनों ने बेचा है उसकी, यह एक छोटी सी table के रूप में दिखाई दे रहा है, अब यहाँ data table के सामने एक जो arrow नजर आ रहा है, हम इस पर click करते हैं, इस पर click करते ही एक sub menu दिखाई देने लगता है, जिसमें आपको कुछ और options नजर आ रहे हैं, जैसे जैसे आप इन options पर mouse ले जाएंगे, आप चार्ट में change देख सकते हैं, अब यहाँ पर अगला option है, grid lines, यह पहले से ही selected होता है, अगर आप इससे deselect करते हैं, तो चार्ट में जो grid lines थी वो हट जाएंगी, यह देखिए, यह जो grid lines आपको नजर आ रहे हैं, यह grid lines चार्ट में से हट जाएंगी, अगर हम इसको deselect करते हैं, अब इस option के आगे भी आपको एक छोटा सा arrow नजर आ रहा है, हम इस पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते ही एक और sub menu open हो गया है, यह देखिए, यह sub menu में आपको grid lines के कुछ और options मिलते हैं, आप यहां से जैसा चाहें वैसा select करके grid line चुन सकते हैं, यहां पर अभी primary major horizontal है, अगर आप इसको deselect कर देते हैं, तो देखिए, यहां से grid lines हट गई है, आप कोई दूसरी चुन सकते हैं, यहां पर आपको grid lines में changes दिखाई देंगे, चार्ट में अगला option है legend, यह option by default selected रहता है, इस option के सामनी जो check box है, इसको अगर हम deselect करेंगे, तो यह जो name of employees है, वो सब यहां से हट जाएंगे, क्योंकि यह legend block के अंतरगत है, यह देखिए, यहां से हमने इसको deselect किया, तो यह name of employees यहां से हट गए, अब हम इस option को वापस select कर लेते हैं, तो यह देखिए, name of employees यहां पर वापस आ गए है, और legend के आगे भी आपको यहां पर एक arrow दिखाई देगा, इस पर जब आप click करेंगे, तो आपको कुछ और submenu दिखाई देंगे, right, top, left, bottom, यह ऐसे कुछ और options हैं, इससे आप यह select कर सकते हैं, कि चार्ट में legend कहां पर दिखे, अभी legend यानि employees के जो नाम है, वो right में दिखाई पड़ रहे हैं, अगर आप चाहते हैं कि यह नाम चार्ट में नीचे के तरफ दिखाई दें, तो menu में से bottom option पर click कर देंगे, यह देखिए, आपको चार्ट में दिखाई दे रहा होगा, कि जो name of employees हैं, वो चलिए, अब हम pivot chart fields के कुछ options के बारे में बता देते हैं, इसके लिए हम पहले name of employees field को legend block में से drag करके, वापस filters वाले block में डाल देते हैं, अब इन चारो blocks में, अगर आपको किसी भी field का order change करना है, यानि chart में या table में कोई particular field पहले दिखनी चाहिए, या बाद में, कैसे करेंगे या आपको बता देते हैं, और इसके लिए हम इसका view एक बार फिर change कर लेते हैं, यह हमने पहला वाला view चुना, अब यह देखिए, चारो blocks आपको यहाँ पर एक साथ नजर आ रहे हैं, इसे area section कहते हैं, अगर आप इसे बढ़ा करना चाहते हैं, तो यहाँ एक line दिखाई देती है, उस पर mouse ले जाएं, और यहाँ से उपर नीचे ड्रैक करके आप इसे बढ़ा या छोटा कर सकते हैं, हमने इसे उपर की तरफ ड्रैक करके इस section को बढ़ा कर लिया है, अब सबसे पहले हम filter block में change करके देख लेते हैं, माली जी हमें चार्ट में, name of employee वाली जो field है, उसका जो drop down menu है, वो बाद में चाहिए, और sell date का drop down पहले चाहिए, यहाँ पर आप चार्ट में देख सकते हैं, पहले name of employees में उसके बाद sell date, और यह यहाँ पर भी आपको इस तरह से नजर आ रहा है, तो इसके लिए, यह हमने sell date वाली field पर click किया, click करते ही, एक menu open हो गया, menu में से, हम, यहाँ move up पर click करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं sell date पहले आए और name of employees बाद में आए, यह नीचे है, तो हमने इस move up पर click किया, यह देखें यहाँ पर sell date पहले आगई है, और name of employees बाद में आगया है, वो ही change आपको चार्ट में भी दिखेगा, sell date पहले है और name of employee बाद में है, इसी दरसे इस menu में आप move up, move down, move to beginning, move to end, इत्यादी options का उप्योग करके, किसी भी field को उपर नीचे आगया पीछे set कर सकते हैं, अब हम देखते हैं menu के अन्य options, इस menu में next option है, move to report filter, move to access fields, category, move to legend fields, और move to values, इन options से आप block में दिखाई पड़ रही, किसी भी field को दूसरे block में ले जा सकते हैं, इसके लिए आपको drag and drop नहीं करना होगा, जैसे हमने filters block में दिखाई दे रहे name of employees field पर क्लिक करके, menu में से move to access fields option पर क्लिक किया, तो यह देखिए name of employee वाली जो field है, वो filter block में से हट कर access block में आ गई है, और उसी के अनुसार यहाँ table में भी changes हो गए हैं, अब हम access block में दिखाई दे रहे name of employee field पर क्लिक करेंगे, open हुए menu में हम एक option देख सकते हैं, hide access field buttons on chart, इस पर क्लिक करने पर यहाँ chart में से name of employees और item sold वाली जो fields थी, वो हट गई है, चार्ट में यह दोनों fields दुबारा लाने के लिए, access block में दिखाई दे रही किसी भी field पर क्लिक करें, और menu से show access field buttons on chart पर क्लिक कर दें, ऐसा करते ही यह दोनों fields वापस चार्ट में दिखाई देने लगेंगी, menu में अगला option है, remove field, इस option की मदद से आप table में से किसी भी field को हटा सकते हैं, जैसे हमने name of employees option पर क्लिक करके menu में से remove field option पर क्लिक किया, तो यह देखिया है, चार्ट में से name of employee वाला option हट गया है, और यहाँ से भी access block से भी वो वाली field चली गई है, यहाँ इस pivot chart के right hand side पर आपको यह एक brush का निशान दिखाई दे रहा होगा, यह chart style option है, इससे आप chart का style चेंज कर सकते हैं, इस पर क्लिक करने पर आपको कुछ predefined styles दिखाई देंगे, इन styles में से आप जिस पर भी क्लिक करेंगे वो style यहाँ chart पर apply हो जाएगी, यह जैसे हमने इस पर क्लिक किया, तो यह वाली style यहाँ आगई, इस पर क्लिक किया, तो यह वाली style यहाँ पर आगई, इस तरह से आप pivot chart fields की साहता से अपने chart को कस्टमाईज कर सकते हैं, यहाँ पर हमने एक electronic showroom की sales का data लिया है, जिसमें employees के नाम, उन्होंने कौन सा product बेचा है, उसका नाम, वो product कितना बेचा है, कब बेचा है, यह सब लिखा हुआ है, चुकि हम pivot table द्वारा pivot chart बना रहे हैं, तो उसके लिए पहले हमें pivot table बनानी होगी, वैसे तो हम आपको pivot table बनाना पहले ही सिखा चुके हैं, यहाँ पर संक्षिप्त रूप से आपको pivot table create करके बता देते हैं, इसके लिए table यह data में कहीं भी क्लिक करके, यानि किसी भी cell पर क्लिक करें, और उसके बाद insert पर क्लिक करें, अब यहाँ से pivot table option पर क्लिक करें, यह dialogue box open हो गया है, इसमें अपने अनुसार option सेलेक करके, ओके पर क्लिक कर दें, ओके पर क्लिक करते ही, यह देखिए यहाँ पर pivot table आ गई है, अब हम इसको थोड़ा सा customize कर लेते हैं, pivot table कैसे customize की जाती है, यह भी हम आपको पहले बता चुके हैं, यह देखिए हमने pivot table को customize कर लिया है, अब हम इस table की सहायता से pivot chart बना कर देखते हैं, इसके लिए हम इस pivot table में कहीं पर भी क्लिक करेंगे, किसी भी cell में क्लिक करते ही, यहाँ पर यह analyze tab enable हो जाएगा, और यहाँ पर दिखाई दे रहे options में से जो tools वाला ब्लॉक है उसमें, pivot chart पर क्लिक करें, pivot chart पर क्लिक करते ही, आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक ये dialogue box open हो गया है, इसमें chart के बहुत सारे types दिये हुए हैं, जैसे की column, line, pie, bar, इत्यादी, इन में से आप अपनी इच्छा नुसार कोई भी chart type चुन सकते हैं, हम यहाँ पर column को ही selected रहने दे रहे हैं, इस dialogue box में भी, उपर की तरफ column chart के कुछ type दिखाई दे रहे हैं, इसमें से हम 3D column पर क्लिक करके, ओके पर क्लिक कर रहे हैं, यह देखिए, ओके पर क्लिक करते ही, हमारी sheet में selected table के अनुसार chart इंसर्ट हो गया है, अब यदि हम table में से कुछ भी select करते हैं, तो उसका असर इस chart पर भी दिखाई देगा, माली जे हमने table में name of employees के drop down menu में से, चेतन नाम के employee पर क्लिक करके, ओके पर क्लिक किया, तो यह देखिए, यहाँ पर चेतन ने जो cell की है, वो chart में आ गई है, इसी तरह से अगर हम name of employees के drop down menu से किसी और employee का नाम select करते हैं, माली जे हमको पियूश नाम के employee की cell चाहिए, तो यहाँ हमने यह type करके पियूश निकाल लिया, अब इस पर क्लिक करके ओके किया, तो यह देखिए, चार्ट में पियूश ने जो cell की है, वो आ गई है, और उसके साथ, पिवट टेबल में भी पियूश द्वारा की गई cell यहाँ दिखाई पड़ रही है, यदि आप चार्ट में कुछ और customization करना चाहते हैं, तो उसके लिए चार्ट पर क्लिक करें, जैसे ही आप चार्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पिवट चार्ट फील्ड, साइट पैन आपको दिखाई देने लगेगी, अगर वो दिखाई ना दे तो फिर आप चार्ट पर क्लिक करके एनलाईस टैब में फील्ड लिस्ट पर जाकर के उसको यहाँ पर ला सकते हैं अब इस पिवर्ट चार्ट फील्ड की सहायता से आप अपने पिवर्ट चार्ट को कस्टमाईज कर सकते हैं तो इस तरह से आप अपनी पिवर्ट टेबल के डिटा के अधार पर पिवर्ट चार्ट बना सकते हैं और उसे कस्टमाईज कर सकते हैं इस ब्लेंग फॉर्मुले के बारे में हैं इस ब्लेंग फॉर्मुले को समझ लेते हैं कि वो कैसे काम करता है उसके लिए यहां पर हमने एक एक्जेम्पल टेबल बनाई है जिसमें हमने कुछ डॉक्टर्स के नाम लिखे हैं और उसके सामने वाला अविलेबिलिटी का कॉलम खाली छोड़ा है इसमें हम इस ब्लेंग फॉर्मुला लगाएंगे फॉर्मुले के लिए सबसे पहले इक्वल टू का निशान लगाएंगे उसके बाद हम टाइप करना शुरू करेंगे इस ब्लेंग यह देखिए यहाँ पर कुछ इनीशल लेटर्स लिखते ही यहाँ पर नीचे हमको इस ब्लेंग वाला फॉर्मुला सज्जस किया है एक्सल ने डबल क्लिक करके इसको यहीं से ले लेंगे ब्रैकेट के अंदर जो आग्यूमेंट है वो है वैल्यू इसके लिए हमको वो सेल चुननी है जिसको कि हमको चेक करना है कि वो खाली है या नहीं तो हम यह इस पहली सेल पर क्लिक करेंगे अब ब्रैकेट क्लोस करके एंटर प्रेस करेंगे यह देखिए चुँकि जिस सेल के लिए हमने फॉर्मुला यूज किया था वो खाली नहीं था इसलिए यहाँ पर जो रिजल्ट आया है वो आया है फॉल्स अब बाकी सारे सेल्स के बारे में जानने के लिए हम इस फॉर्मुले को नीचे तक ड्रैक करके कॉपी कर लेंगे यह देखिए यहाँ पर जो सेल्स खाली है उनके लिए यहाँ पर ट्रू लिखा हुआ आ गया है और जो सेल्स भरे हुए हैं उनके लिए फॉल्स लिखा हुआ आया है चलिए अब इस ब्लैंक फॉर्मुले को इस फॉर्मुले के साथ उप्योग करके देखते हैं उसके लिए यहाँ पर हमने पुरानी वाली ही टेबल ली है बस इसमें हमने एक डेट वाला कॉलम और एड़ कर दिया है अब यहाँ पर हमको if और is blank formula की साहता से यह दिखाना है कि जिस दिन doctor available हो तो उसके सामने वाले cell में available लिखा हुआ आ जाए और जिस दिन doctor available ना हो उसके सामने वाले cell में not available लिखा हुआ जाए उसके लिए हम पहले लगाएंगे if formula यह हमने लगाया equal to का sign और अब हम type करेंगे if यहाँ पर formula का suggestion आया double click करके इसको यहाँ से ले लेंगे अब सबसे पहला argument इसमें है logical test इसमें हम type करेंगे is blank formula यह हमने is blank formula जो हमको दिखाई दे रहा था उस पर click कर लिया और अब bracket के अंदर value में हमको वो cell select करनी है जिसके लिए हम यह देखना चाहते हैं कि वो खाली है या नहीं तो यह हमने पहली वाली जो cell है वो select की और अब हम bracket close कर देंगे यहाँ पर comma लगाएंगे और comma लगाने के बाद if formula का अगला argument है value if true मतलब जो condition हमने लगाई है यानि is blank वो अगर true है तो यहाँ पर कौन सी value लिखी हुई आए यहाँ हमको text लिखा हुआ चाहिए हम चाहते हैं कि यहाँ पर not available लिखा हुआ आए तो उसके लिए हम inverted commas में लिख देंगे not available और उसके बाद inverted commas फिर से close कर देंगे फिर हम comma लगाएंगे अब अगला argument है value if false मतलब test condition अगर false हो तो यहाँ पर कौन सी value आए हम चाहते हैं कि test condition अगर false हो तो यहाँ पर available लिखा हुआ आए तो हम फिर से inverted commas लगाएंगे और इसके अंदर अब लिख देंगे available और अब inverted commas close कर देंगे अब bracket close करेंगे और enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर इस blank के value false थी तो यहाँ पर available लिखा हुआ आ गया है अब बाकी सारे doctors के बारे में भी हमको जानना है तो इस formula को हम यहाँ से drag करके नीचे तक copy कर लिए यह देखिए यह formula हम देंगे नीचे तक copy कर लिया है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो cells खाली हैं वहाँ पर not available लिखा हुआ आ गया है और जो भी cells भरे हुए हैं वहाँ पर available लिखा हुआ आया है चलिए अब हम आपको इस blank का एक और example दे देते हैं हमारे पास यहाँ कुछ random numbers का data है इनमें आप देख सकते हैं कि कुछ cells blank हैं अब हम चाहते हैं कि इनमें से हम blank cells को highlight कर दें तो वो हम इस blank और conditional formatting की सहयता से कैसे कर सकते हैं यह आपको बता देते हैं इसके लिए इस पूरे data को यहाँ पर click करके drag करके select करें तो यह जो पूरा data है यह देखिए यह select हो गया है अब home tab के अंतरगत conditional formatting option पर click करके menu में से new rule option पर click करेंगे new formatting rule वाली window में से use a formula to determine which cells to form it इस option पर click करेंगे अब edit the rule description के अंतरगत format values where this formula is true वाले box में equal to का निशान लगा करके is blank formula type करेंगे यह हमने इस blank लिखा अब हम bracket open करेंगे और इसके अंदर हमको range type करनी है चूंकि हमारे example में जो table की range है वो a1 से लेकर के i15 तक है इसलिए हम यहाँ पर type कर देंगे अब bracket close कर देंगे अब चूंकि हमें blank cells highlight करना है मतलब हम उन्हे color करना चाहते हैं उसके लिए अब हम format option पर click करेंगे यहाँ से fill tap पर click करेंगे अब आप blank cells में जो भी color भरना चाहते हैं वो color यहाँ से select कर लें यह हमने color select किया और अब हम ok पर click करेंगे एक बार फिर से ok पर click करेंगे यह देखिए ok पर click करते ही सभी जो blank cells हैं वो color हो गई है और इसलिए यहाँ पर highlight हो करके दिखाई दे रही है आज हम Excel में किसी number का square root और cube root निकालना सिखाएंगे square root और cube root से संबंधित प्रश्ण आपको financial field competitive exam साधी में मिलते हैं हम square root दो तरीकों से निकालेंगे एक तो sqrt formula की सहता से और दूसरा power formula की सहता से वहीं दूसरी तरफ हम cube root निकालने के लिए power formula का उप्योग करेंगे क्योंकि Excel में cube root के लिए कोई inbuilt formula नहीं होता है square root और cube root किस तरह से निकाले जाते हैं ये समझने से पहले हम आपको बताते हैं कि square root यानी वर्ग मूल और cube root यानी घन मूल होते क्या हैं सबसे पहले हम आपको square के बारे में समझाएंगे फिर square root के बारे में और उसके बाद cube के बारे में समझाएंगे और फिर cube root के बारे में पहले देखिए किसी number का square क्या होता है जब किसी संख्या में उसी संख्या का गुणा किया जाता है तो प्राप्त रिजल्ट वर्ग या स्क्वेयर कहलाता है किसी भी नंबर के स्क्वेयर को उसके उपर दो की पावर लगा करके दर्शाया जाता है उधारंग के लिए इस टेबल में हमने कुछ नंबर्स लिये हैं सबसे पहला नंबर है 2 तो 2 का स्क्वेर होगा 2 multiplied by 2 यानि 4 वैसे ही 4 का स्क्वेर होगा 4 multiplied by 4 यानि 16 इसी तरह से दूसरे जो नंबर्स हैं उनके स्क्वेर भी यहाँ पर लिखे हुए हैं ये तो हमने आपको बताया कि किसी भी नंबर का स्क्वेर क्या होता है चलिए अब हम आपको स्क्वेर रूट के बारे में जानकारी दे देते हैं किसी भी संख्या का वर्गमूल या स्क्वेर रूट वो संख्या होती है जिसका square दी हुई संख्या के बराबर हो जैसा कि इस table में आप उधारन में देख सकते हैं 4 का square root 2 है उसी तरह से 25 का square root 5 है square root को इस निशान से दर्शाया जाता है या फिर जिस number का square root हम निकाल रहे हैं उसकी power 1 by 2 से उसे दर्शाया आएए अब हम बहतर तरीके से समझ लेते हैं कि square और square root आपस में कैसे जुड़े हुए होते हैं यह देखें यहाँ पर इस table में आप देख सकते हैं कि देख हुए numbers का square root वो number है जिसे square करने पर हमें वो number मिल रहा है जिसका हमने square root निकाला है जैसे कि 4 का square root 2 है और 2 का square 4 है उसी तरह से 25 का square root 5 है और 5 का square 25 है आसान भाशा में कहा जाए तो square root square का opposite होता है चलिए अब हम आपको cube और cube root के बारे में जानकारी देदेते हैं जब किसी संख्या में उसी संख्या का दो बार गुणा किया जाता है तो प्राप्त result घन या cube कहलाता है किसी भी number के cube को उसके उपर 3 की power लगा के दर्शाया जाता है उदारन के लिए table में हमने कुछ numbers लिये हैं सबसे पहले यहाँ पर 3 है तो 3 का cube होगा 3 multiplied by 3 multiplied by 3 याने 27 उसी तरह से दूसरे numbers के cubes भी यहाँ पर लिखे हुए है अब हम आपको बता देते हैं cube root के बारे में किसी भी संख्या का cube root वो संख्या होती है जिसका cube दी हुई संख्या के बराबर हो cube root को इस sign से या फिर जिस number का cube root निकाल रहे हैं उसकी power 1 by 3 से दर्शाते हैं जैसा कि इस table में आप देख सकते हैं 27 का cube root है 3 वैसे ही 8 का cube root है 2 अब ये cube और cube root आपस में किस तरह से जुड़े होते हैं ये आपको बता देते हैं यहाँ पर इस table में आप देख सकते हैं कि दिये हुए numbers का cube root वो नंबर है जिसका cube निकालने पर हमें वापस वही number मिल रहा है जिसका हमने cube root निकाला जैसे कि 27 का cube root है 3 और 3 का cube करने पर हमको वापस से मिल जाता है 27 8 का cube root है 2 और 2 का cube निकालने पर हमको वापस मिल जाता है 8 आसान भाशा में कहा जाए तो cube root cube का opposite होता है यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि root का जो symbol है वो इन दोनों में से कोई सा भी हो सकता है मतलब आप root को इस तरह से भी लिख सकते हैं और इस तरह से भी आप आगे बढ़ते हैं और आपको बता देते हैं कि एकसल में square root और cube root कैसे calculate किये जा सकते हैं यहाँ पर हमने numbers की एक list ली है और हमें numbers का square root, square root formula की सहायता से निकालना है एकसल में square root का formula sqrt होता है formula लगाने के लिए यहाँ पर equal to का sign लगाएंगे और type करेंगे sqrt यह देखें यहाँ पर excel ने formula suggest कर दिया इस पर double click कर लेंगे bracket में argument है number तो हम वो number select करेंगे जिसका हमको square root निकालना है तो हम यह पहला वाला number select कर रहे हैं अब bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखें हमें result मिल गया है अब यहाँ से corner से इस formula को drag करके नीचे वाले cell तक copy कर देंगे यह देखें हमें सभी numbers के लिए square root मिल गये हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको power formula की सहयता से square root निकालना बता देते हैं उसके लिए equal to का sign लगा कर type करेंगे power यह देखें दो-तिन letters type करते ही cell ने यहाँ suggest कर दिया है formula इसपर double click कर लें अब bracket के अंदर पहला argument है number इसके लिए हम वो number select करेंगे जिसका square root हम निकालना चाहते हैं तो हमने यह पहला number select कर लिया अब comma लगाएं दूसरा argument यहाँ पर है power अब जैसे कि हमने आपको इस वीडियो में पहले दिखाया था कि square root निकालने के लिए power होती one by two तो यहाँ पर हम लिख देंगे one by two अब bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए हमें वही result मिला है जो हमें sqrt formula का उप्योग करने पर मिला था इस formula को भी नीचे तक copy करने के लिए हम यहाँ corner से drag करके आखरी cell तक ले जाएंगे और फिर click छोड़ देंगे यह देखिए सभी numbers के square root हमको मिल गए हैं तो यह अभी हमने आपको बताया square root निकालना अब हम बताते हैं cube root निकालना cube root निकालने के लिए यहाँ पर हमने numbers की एक list लिए है अब हम power formula का उप्योग करके cube root निकालेंगे उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा करके हम type करेंगे power यहाँ पर देखिए suggestion आ गया है double click करके यहाँ से formula ले लेंगे सबसे पहले हमको चाहिए number उसके लिए हम वो number select करेंगे जिसका cube root हम निकालना चाहते हैं तो हमने यह पहला वाला number select किया अब लगाएंगे comma और इसके बाद argument है power तो चूंकि हम cube root निकालना चाहते हैं इसके लिए power लगेगी 1 by 3 यह हमने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया है अब bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर हमको इस number का cube root मिल गया है अब बाकी numbers का cube root पता करने के लिए हम इस formula को नीचे तक drag करके copy कर देंगे और यह देखिए सारे numbers के लिए हमको यहाँ cube root मिल गये हैं अब चलिए हम आपको cube root निकालने का एक और तरीका बता देते हैं इस तरीके में हम power sign का उप्योग करके cube root निकालेंगे उसके लिए यहाँ पर हम equal to का sign लगाएंगे और उसके बाद वो number select करेंगे जिसका cube root हम निकालना चाहते हैं यह हमने इस number को select किया अब keyboard के shift और six number वाली key को एक साथ press करके power का sign लगाएंगे यह देखिए यह power का sign लग गया फिर हम bracket open करेंगे और cube root निकालने के लिए इसमें type करेंगे one by three bracket close कर देंगे और enter press कर देंगे यह देखिए हमें इस number का cube root यहाँ पर मिल गया है अब इस formula को track करके हम नीचे तक copy कर देंगे यह देखिए सभी numbers के लिए यहाँ पर cube root समको मिल गए हैं यहाँ हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि power sign का उप्योग करके आप जिस तरह से अभी हमने cube root निकाला है उसी तरह से square root भी निकाल सकते हैं पस वहाँ पर formula में जो power हमने one by three लगाई है उसकी जगह आपको one by two लिखना होगा Excel के आज की वीडियो में हम आपको किसी लिस्ट को reverse करना बताएंगे किसी लिस्ट को reverse करने का मतलब है उनका serial order उल्टा करना उदारन के लिए यदि आपकी लिस्ट में नाम है राम, शाम, सीता, मीता, प्रिया और राथा तो यदि आप इस लिस्ट को reverse करेंगे यानि उल्टा करेंगे तो फिर यह order हो जाएगा राधा, प्रिया, मीता, सीता, शाम और राम ये तो छोटा सा उदारन था यदि आपके पास Excel में बड़ा data हो तो उसे आप कैसे reverse करेंगे चलिए Excel की एक shortcut trick के मदद से हम आपको ये करना बता देते हैं मान लेजे किसी कंपनी ने अपनी event planning team को महमानों की एक list बनाने के लिए कहा और list इस प्रकार बनाने के लिए कहा कि सबसे उपर वे लोग हों जो VIP guest है और सबसे नीचे वो लोग हो जो VIP guest ना हो पटीम ने कुछ confusion के कारण गलत list बना दी उन्होंने list में पहले उन guests के नाम लिख दिये जो VIP guest नहीं थे और VIP guest के नाम नीचे लिख दिये बॉस ने जब list चेक की तो उसने team को list reverse करने को कहा तो आईए देखते हैं list को हम reverse कैसे कर सकते हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि यदि आपकी list में serial number नहीं डले हुए हैं तो डाल लीजिए जैसे यहाँ पर हमारी list में serial number नहीं है उसके लिए हम table में शुरुवाती column से पहले एक और column add कर लेते हैं यह देखें यहाँ पर हमने column add किया और यहाँ पर हम heading वाली रोच छोड़ करके जहां से guests के नाम हैं वहां से serial number डालना शुरू कर दिए अब अगर list बहुत लंबी है तो इतने सारे numbers डालने की बज़ाए शुरू में यह एक और दो number डाल दे और इसके बाद इन serial numbers को list के अनुसार फिल करने के लिए यह जो दो numbers लिखे हैं इनको select करके जिस cell में दो लिखा हुआ है उसके आखिर में mouse ले जाएं जहां पर आपको यह एक square जैसा मिज़र आ रहा है यहां पर mouse ले जाते ही pointer एक plus के निशान जैसा दिखने लगेगा बस यही पर double click कर दे यह देखिए double click करते ही आगे जहां तक भी हमारी list में नाम लिखे हुए हैं वहां तक यह serial numbers अपने आप डल गए हैं यह 80 guests की list हमारी थी तो यह serial number भी यहां पर 80 तक आ गए हैं अब हमें पूरे data को select करना है इसलिए serial number वाले किसी भी cell में क्लिक करके Ctrl A की इस प्रेस कर दे तो यह देखिए पूरा data जो है वो select हो गया है data select करने के बाद home tab में दिखाई दे रहे editing block के sort and filter वाले option पर जाएं यहां पर drop down arrow पर क्लिक करें इस menu में sort largest to smallest पर क्लिक कर दें इस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं data sort हो गया है और यह जो हमारी list है वो पूरी reverse हो गई है जो number one सबसे उपर था वो number one अब नीचे आ गया है और इस तरह से सबसे उपर जो है वो number 80 आ गया है इस तरह से list को reverse करने के बाद हम यह जो serial number वाला column है इसको delete कर देते हैं अब देखे हमारे पास reversed list आ गई है यदि आपको यह चेक करना हो कि cell में text लिखा है या नहीं तो उसके लिए आप इस text और इस non-text formula का उप्योग कर सकते हैं selected cell में text होने पर इस text formula true लिखा हुआ दिखाता है और text के अलावा अन्य किसी value के लिए false लिखा हुआ दिखाता है इसी के विपरित selected cell में text होने पर इस non-text formula false लिखा हुआ दिखाता है और text के अलावा अन्य किसी value के लिए true लिखा हुआ दिखाता है यहां हम आपको एक महतुपूर्ण बात बता दें कि इस text और इस non-text formula तब ज़्यादा उपयोगी होते हैं जब हम इन्हें अन्य फार्मूलों और functions के साथ उपयोग करते हैं आईए पहले हम आपको इस text और इस non-text formula कैसे काम करते हैं यह समझा देते हैं यहां पर हमने एक कॉलम में कुछ data लिया हुआ है जिसमें हमने नाम, numbers, कुछ special characters लिये हुए हैं और दूसरा कुछ और text भी लिखा हुआ है इस कॉलम में आप देख सकते हैं कि एक cell यहां पर blank भी छोड़ा हुआ है चलिए देखते हैं इन सभी values के लिए इस text formula क्या result दिखाता है उसके लिए यहां पर हम formula लगाएंगे equal to का sign लगा करके type करेंगे is text यह देखे कुछ letters टाइप करते ही यहां पर Excel ने हमको suggestion दे दिया है formula का double click करके इसको यहीं से ले लेंगे अब bracket के अंदर जो argument है वो है value value के लिए हम यह पहला cell select कर रहे हैं अब हम bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखे हैं आपर result आ गया है जो cell हमने select किया था उसमें text लिखा हुआ था इसलिए is text formula ने यहां पर जो हमको result दिखाया है वो है true इसका मतलब कि हाँ इस cell में text है अब हम बाकी cells के बारे में जानने के लिए इस formula को यहीं से नीचे तक drag कर लेते हैं जिसे कि formula copy हो जाएगा अब यहां पर आप देखिए जहां जहां पर text है वहां पर true लिखा हुआ दिखाई दे रहा है पर जहां पर blank cell है वहां पर या फिर जहां numbers है वहां पर false लिखा हुआ दिखाई दे रहा है यहां पर यह division वाली error है जो की जाहिर है किसी value में गड़बड के कारण आई है इसलिए यहां भी false लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इस text formula special characters को भी text ही मानता है इसलिए उसके लिए यहां पर true लिखा हुआ दिखाई दे रहा है अब चलिए is non text formula लगा करके देखते हैं इसके लिए यहां पर equal to का sign लगा कर type करेंगे is non text यह जैसे हमने शुरुआती letters कुछ type किये यहां पर excel ने suggest कर दिया है formula double click करके इसको यह से ले लेंगे अब bracket के अंदर हमको value चाहिए इसके लिए वापस हम इस cell को select करेंगे और bracket close कर देंगे अब हम enter press करेंगे यहां पर देखिए यह result आ गया है चूंकि जो हमने cell select की थी उसमें text था इसलिए यहां पर result आया है false अब बाकी cells का result देखने के लिए हम इस formula को drag करके नीचे तक copy कर लेते हैं यह देखिए यहां पर इस text के जो results है उससे विपरीत results is non-text में दिखाई दे रहे हैं जहां पर blank cell है या जहां पर numbers है वहां पर यहां true दिखाई दे रहा है यहां पर भी true दिखाई दे रहा है क्योंकि यह error है यानि actually यहां पर कोई न कोई value होनी चाहिए थी पर error आने के कारण यह error दिखाई दे रही है otherwise यह numbers ही होते इसलिए यहां भी true दिखाई दे रहा है चलिए अब हम आपको is text और is non-text formula को data validation के साथ उप्योग करके बता देते हैं मान लिजीए किसी company के employee को company के product के लिए एक survey form बनाने के लिए कहा गया और उसे instructions दिये गए कि नाम वाले column में cable text यानि alphabet C होने चाहिए यदि कोई text के अलावा number टाइप करे या उसे blank छोड़े तो वहाँ invalid entry दिखाई दे इसी तरह से address वाले column में text के साथ number भी हो सकता है पर यह cell blank नहीं होना चाहिए और इसमें cable numbers भी नहीं होने चाहिए phone number वाले cell में cable number ही होने चाहिए text नहीं और नहीं ये blank होना चाहिए email ID और comments वाले columns में भी text के साथ number हो सकते है पर ये दोनों ही cells blank नहीं होने चाहिए और इन में केवल numbers भी नहीं होने चाहिए तो चलिए देखते हैं कि ऐसा form कैसे बना सकते हैं इसके लिए हम data validation का उप्योग करेंगे उसके लिए data tab में जाकर के data tools वाले block में इस drop down arrow पर क्लिक करेंगे यहाँ menu में data validation वाल option है इस पर क्लिक करेंगे ओपन हुई window में settings tab में validation criteria के अंतरगत allow option के drop down arrow पर क्लिक करके menu में से custom पर क्लिक करेंगे custom को select करने पर आप यहाँ कुछ और options देख सकते हैं सबसे पहले हम ignore blank option के सामने check box पर क्लिक करके इसको deselect कर देते हैं ऐसा हमने इसलिए किया क्यूंकि हमें form में name वाला cell blank नहीं चाहिए यदि यह option selected रहेगा तो इस text formula blank cell को ignore कर देगा चलिए अब formula के नीचे दिखाई दे रहे box में इस text formula टाइप करते हैं यह हमने equal to का निशान लगाया और उसके बाद type किया is text अब हम bracket open करेंगे और इसके बाद excel sheet में name के सामने दिखाई दे रहा cell select करेंगे क्योंकि हमें इसी cell में correct name चाहिए और फिर हम bracket को close कर देंगे अब इस window में input message टेप पर click करेंगे और cell को select करने पर जो message यहाँ पर दिखना चाहिए वो हम यहाँ पर type कर देंगे पहले यहाँ title में हमने लिखा enter name here और नीचे input message वाले box में लिखा enter a valid name here अब यहाँ error alert टेप पर click करके गलत entry या blank cell छोडने पर क्या error message दिखना चाहिए वो type कर देते हैं इस tab में style के drop down menu में आपको तीन styles दिखाई देंगी stop, warning और information आप जिसको भी select करेंगे उसके हिसाब से यहाँ पर यह sign आ जाएगा यह warning का sign है, यह information का sign है हम stop को ही selected रहने दे रहे हैं क्योंकि error message दिखाने के लिए यह सही sign है अब title और message टाइप कर लेते हैं टाइटल वाले box में हमने टाइप किया invalid name और message वाले box में हम टाइप कर रहे हैं please enter correct name अब हम OK पर क्लिक कर देंगे यह देखिए इस cell पर data validation लग गया है और चूंकि यह cell selected है मतलब अभी इसी पर क्लिक किया हुआ है तो इसे में यह message दिखाई दे रहा है enter name here चलिए हम इसमें नाम type करके देखते हैं हमने नाम type किया pretty और उसके बाद enter press किया देखिए इस cell में नाम लिखा यानि हमने text लिखा इसलिए यहाँ पर कोई भी error message नहीं दिखा अब यदि हम इसमें text की बजाए कोई number type कर देते हैं जैसे हमने यह numbers डाले और उसके बाद enter press किया यह देखिए यहाँ पर एक error message आ गया है please enter correct name हम retry पर क्लिक करते हैं और अब यहाँ पर हम सही नाम type कर देते हैं enter press करेंगे तो यह देखिए यह नाम यहाँ पर आ गया है कोई error नहीं आई इसी तरह से हम address वाले block के लिए भी data validation लगा देते हैं हमने इसको select किया वापस हम data validation वाले option पर जाएंगे और यहाँ setting tab में validation criteria के अंतरगत allow option के drop down arrow पर क्लिक करके menu में से custom select करेंगे फिर ignore blank वाले option के सामने दिखाई दे रहा है check box पर क्लिक करके उसे select करेंगे अब formula के नीचे दिखाई दे रहे box में इस text formula type करेंगे bracket open करेंगे और अब हम address के सामने वाला cell select करेंगे और उसके बाद bracket close कर देंगे अब इसी window में input message tab पर क्लिक करके cell को select करने पर जो message दिखना चाहिए वो यहां दिखेंगे पहले हम यह title डाल देते हैं title में हमने लिखा enter a valid address और यहां input message में हमने लिख दिया प्लीज एंटर a valid address अब error alert वाले tab में हम जाएंगे और गलत entry या blank cell छोडने पर क्या error message दिखना चाहिए वो यहां type कर देंगे यहां पर हम style में stop रहने दे रहे हैं title वाले box में हमने टाइप किया invalid address और blank cell और message वाले box में हमने टाइप किया please enter a valid address and this cell cannot be left blank अब okay पर क्लिक कर देंगे यह देखिए यहां पर भी हमने data validation कर दिया है अब यहां पर हम address type करके देखते हैं यह हमने address type के आप enter press करेंगे देखिए यहां पर कोई भी error message नहीं आया है चुकि address में number के साथ text भी लिखा हुआ है इसलिए इस text formula ने इसको valid माना है पर यदि हम इस cell को blank छोड़ देते या केवल number type करके enter press करते तो error message आता यह देखिए हमने इसको blank छोड़ दिया और अब जैसे ही हम enter press करेंगे यह देखिए message आ गया है कि please enter a valid address and this cell can't be left blank हम इसे cancel कर देते हैं और अब हम आगे बढ़ते हैं और यहां पर phone number वाले block में data validation लगा देते हैं यहां पर ध्यान रखिए phone number के लिए हमें is non-text formula का उपयोग करना होगा क्योंकि इस cell में हमें केवल numbers चाहिए टेक्स्ट नहीं यह वापस हमने यहां से data validation पर क्लिक किया इसके लिए भी हमें वही करना होगा यहां से हमने custom लिया formula में हम type करेंगे is non-text formula bracket open करेंगे और यह वाली जो cell है phone number के सामने वाली उसको हम select करेंगे bracket close करेंगे इसके बाद input message में यहां पर title हमने डाल दिया enter phone number और input message में हमने डाला enter a valid phone number अब हम error alert वाला message भी यहां पर डाल देंगे यहां पर हमने डाल दिया title अब डाल देंगे message enter a correct phone number अब ok पर click कर देंगे यह देखिए यहां पर यह data validation इस cell के लिए हो गया है अब इसमें हम number type करके देखते हैं यह देखिए number डालने के बाद जैसे हमने enter press किया यहां पर कोई error message नहीं आया है पर यदि हम इसमें कोई भी text type करेंगे और उसके बाद enter press करेंगे तो यह देखिए error message यहां पर आ जाएगा यहां लिखा हूँ आ गया enter a correct phone number हम इसको भी cancel कर देते हैं अब आगे बढ़ते हुए हम email id और comments वाले cell में भी इस text वाला data validation लगा देते हैं यह हमने इन दोनों पर भी data validation लगा दिया है और अब data validation लगने के बाद हमारा यह form complete हो गया है चलिज़े अब हम इसमे एंट्री कर के देखते हैं यह सारा जो data है इसको हम भता देते हैं और अब यहां पर हम entry कर के देखते हैं यहां पर हम सबसे पहले नाम डाल रहे हैं उसके बाद हमने डाला address उसके बाद phone number और यहां पर हम डाल देते हैं email id यहां पर comments चाहिए थे तो यहां पर हमने comment डाल दिया है इस तरह से अब यह form हमने fill कर दिया है यहां पर entry करते समय कहीं पर भी error वाला message नहीं आया क्योंकि हमने सब जगह correct entries की है अब अगर हम इसमें कोई भी incorrect entry करते यानी name, address, email id और comments वाले cells में अगर हम non-text डालते यानी cable numbers डालते या फिर phone number वाले cell में text डालते या फिर इनमें से किसी को भी blank छोडते तो error message दिखाई देता जैसे ही यहाँ पर हमने comments वाले जो field है उसको blank छोड़ दिया आप जैसे ही हम enter press करेंगे तो यह देखें यहाँ पर यह error वाला message आ जाएगा आज हम आपको अलग-अलग rows में लिखे हुए data को एक cell में कॉमा के साथ separate करके कैसे लिखना है यह बता रहे हैं इसके लिए हम concatenate और transpose formula का उप्योग करेंगे यहाँ पर हमारे पास कुछ fruit और vegetable shops का data है जिसमें पहले कॉलम में shop number और दूसरे कॉलम में वो shop कौन-कौन से फल और सबजियां बेशती है उसकी list है ऐसे हमारे पास अलग-अलग shops हैं और वो क्या बेशती है उसकी list है यह पूरी list आप यहाँ देख सकते हैं अब यह जो shop है उसमें बिक रहे फल और सबजियों का जो data है यह अलग-अलग row में एक के नीचे एक लिखा हुआ है यदि हम इन सभी फल और सबजियों की list या इनके नाम एक ही cell में लिखना चाहते हैं और यह भी चाहते हैं कि हर फल और सबजी के नाम के बाद कॉमा और स्पेस आए तो वो आप कैसे कर सकते हैं चलिए देखते हैं यह अभी हम शॉप नमबर वन के लिए कर रहे हैं यहां हमने शॉप नमबर वन डाल दिया और अब हम चाहते हैं कि एक cell के अंदर ही शॉप नमबर वन से जो भी फल या सबजियां बेची जा रही हैं उन सब के नाम यहां पर एक साथ आ जाएं तो इसके लिए यहां पर हम इक्विल टू का साइन लगा करके टाइप करेंगे, कौन, के, यह देखें हमने कुछ initial letters टाइप किये, तो Excel ने हमको यह formula suggest कर दिया है, double click करके इसको ले लेंगे, अब इसके अंदर हम transpose formula टाइप करेंगे, यह देखें यहां पर transpose formula के लिए suggestion आगया है, इस पर double click कर लेंगे, अ अब यहां पर bracket के अंदर जो argument है, वो है array, अब यहां पर हमको उस list को select करना है, जिसको हम एक cell में लिखना चाहते हैं, तो उसके लिए यह shop number 1 के जितने भी फल और सबजियों के नाम है, इन सब को हम select कर लेंगे, यह देखें यह cell range यहां पर आ गई है, अब हम bracket दो बार close कर करेंगे, पहली बार transpose formula के लिए और दूसरी बार concatenate के लिए, अब हमें enterprise नहीं करना है, क्योंकि यह formula अभी सही काम नहीं करेगा, इसमें हमें थोड़े से changes करना होंगे, इसके लिए हमें transpose वाले formula को, यानि यह जो bracket के अंदर अंदर लिखा है, उसको select करना होगा, यह mouse की सा प्रेस करते ही देखिए, यह formula कुछ इस तरह दिखेगा, अब इसमें से हम यह curly brackets हैं, इसको हटा देंगे, यह formula बार पैसे हमने curly brackets को हटा दिया, अब enterprise करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि shop number 1 द्वारा बेची जा रही, सभी सबजियों और फलों के नाम एक cell में आ गए हैं, पर इसमें space नहीं है, और बीच में comma भी लगा हुआ नहीं है, तो इनको पढ़ पाना थोड़ा मुश्किल है, comma और space लगाने के लिए हमें इस formula में कुछ और changes करना होंगे, इसके लिए हम पहले इस cell में से सभी फलों और सबजियों के नाम हटा देते हैं, अब ह फिर से यहां पर formula लगाएंगे, equal to का sign लगाकर लिखना शुरू करेंगे, concatenate, यह देखिए यहां पर Excel ने formula सजिस किया है, डबल क्लिक करके इसे ही से ले लें, अब यहां पर अंदर हमको transpose formula टाइप करना है, यह यहां दिख रहा है, अब यहां अंदर array के लिए हम एक बार फिर से इस list को select करेंगे, shop number 1 के जो भी फल और सबजियों की list है, उसको हम select कर लेंगे, यह देखिए list select हो गई है, अब हम ampersand sign लगाएंगे, ampersand का sign मतलब जिसको हम end के लिए use करते हैं, यह वाला sign, यह हमने लगा दिया, अब इसके बाद हम double inverted commas open करेंगे, और इसके अंद कॉमा लगा करके space देंगे, और उसके बाद double inverted commas को close कर देंगे, अब हम bracket close करेंगे, यह जो transpose formula था, उसका bracket close हुआ, अब हमको concatenate formula के लिए भी bracket close करना है, इसलिए इसको एक बार फिर से हम यहाँ पर bracket लगा देंगे, ध्यान रखिए, यहाँ पर आपको enter press नहीं करना है, उस के पहले हम transpose formula को mouse की साहता से select करेंगे, यहाँ पर ध्यान रखिए कि हमको केवल transpose formula ही select करना है, अब हम F9 की press करेंगे, F9 की press करते ही देखिए formula इस तरह से नजर आ रहा है, अब यहाँ उपर formula बार पर जाकर के यह जो curly brackets हैं, इनको हटा दीजिए, दोनों तरफ से हमने curly brackets हट साथ ही यह last नाम के बाद भी एक comma जो दिखरा है इसको भी हटा देंगे, और अब हम enter press करेंगे, यहाँ पर हम इसका font थोड़ा छोटा कर देते हैं, अब आप देख सकते हैं कि सभी फल और सबजियों के नाम एक ही cell में comma और space के साथ आ गए हैं, अब आप बड़ी आसानी से यहाँ पर इस पूरे data को देख सकते हैं, यह है shop number, तो पहली वाले जो दुकान हैं, उसमें जो जो भी फल और सबजियां बेची जाती हैं, वो सब आपको एक cell के अंदर दिखाई दे रही हैं आज हम आपको बता रहे हैं कि एक्सल में आप एक साथ दो या दो से अधिक workbooks की worksheets को और एक ही workbook की अलग-अलग worksheets को एक ही window पर कैसे बेख सकते हैं साथ ही हम ये भी बताएंगे कि एक्सल के अलावा भी यदि अन्य कोई windows computer पर खुली हुई हैं और उन्हें आप एक साथ देखना चाहते हैं तो ये काम कैसे कर सकते हैं पहले हम एक साथ दो या दो से अधिक workbook की worksheets को कैसे देखते हैं ये समझ लेते हैं पहले वो workbooks open कर लीजिए जिन्हें आप side by side देखना चाहते हैं जैसे अभी हमने यहाँ पर दो अलग-अलग workbooks open करके रखी हैं अलग-अलग workbooks की worksheets को side by side देखने के लिए किसी भी एक workbook के view टैप पर क्लिक करें अब ribbon में दिखाई पड़ रहे options में से view side by side option पर क्लिक करें ऐसा करते ही देखिए दोनों workbooks कुछ इस तरह से दिखाई देंगी अभी ये workbooks हमें उपर नीचे दिखाई दे रही हैं यानि horizontal दिखाई दे रही हैं यदि हम इन workbooks को पास पास में यानि vertical दिखना चाहते हैं तो उसके लिए view टैब में दिखाई दे रहे arrange all option पर क्लिक करें उस पर क्लिक करते ही एक छोटी window open होगी इसमें आपको कुछ options दिखाई पड़ेंगे इसमें आप देख सकते हैं कि horizontal by default selected है हम इसमें vertical option को select करेंगे और ok पर क्लिक करेंगे ok पर क्लिक करते ही देखिए Excel की दोनो workbook side by side arrange हो गई है अब यदि हम किसी एक workbook की worksheet के scroll bar को उपर या नीचे करेंगे तो दूसरी workbook की worksheet का scroll bar भी उसी के अनुसार उपर या नीचे होगा जिससे दोनों workbook की worksheet का comparison आसानी से किया जा सकता है अब यदि आपको ये synchronization बंद करना हो यानि आप ये चाहते हैं कि जब आप एक worksheet में scroll bar को उपर नीचे करें तो दूसरी worksheet में ऐसा ना हो उसके लिए view side by side option के नीचे दिखाई पड़ रहे synchronous scrolling option पर क्लिक करें इस option पर क्लिक करते ही दोनों workbook की worksheets का synchronization तूट जाएगा अब दोनों workbook को पहले जैसे view में ले आते हैं उसके लिए reset window position option पर क्लिक करेंगे इस option पर क्लिक करते ही दोनों workbook इस तरह से arrange हो जाएंगी हम दोबारा view side by side option पर क्लिक करके दोनों workbook को normal view में ले आते हैं अभी तो यहाँ केवल दो workbooks थी जिने हमने side by side देखा यहाँ पर हम आपको बता दें कि view side by side option की सहायता से आप एक ही समय में केवल दो ही workbook एक साथ देख सकते हैं यदि दो से अधिक workbooks हों तो उस स्थिती में सभी workbooks को एक साथ कैसे देखेंगे यह भी आपको बता देते हैं यहाँ देखें हमने चार workbooks open करके रखी हुई हैं अब सभी workbooks को एक ही window पर देखने के लिए view tab में जाकर arrange all option पर क्लिक करें फिर open हुई छोटी से window में से tiled option पर क्लिक करें अब okay पर क्लिक करें workbooks खुली हुई थी वो computer window पर equally distribute होकर खुल गई है यानि यह चारों workbooks आपको अब एक ही size में दिखाई दे रही है अब यदि हम arrange all वाली चोटी से window में से cascade option पर क्लिक करके ओके पर क्लिक करेंगे तो देखे जितनी भी workbooks खुली हुई है वो एक के पीछे एक कुछ इस तरह से arrange हो जाएंगी आप जिस भी workbook को देखना चाहते हैं उस workbook पर क्लिक करें तो वो आगे की तरफ आ जाएगी जैसे हमने इस workbook पर क्लिक किया तो वो सबसे आगे आ गई इस तरह आप एक ही विंडो पर एक साथ कई सारी workbooks देख सकते हैं अब हम इन सभी workbooks को बंद कर देते हैं अब है हमने अलग-अलग workbooks को एक ही स्क्रीन पर देखना सीखा अब यदि आप एक ही workbook की अलग-अलग sheets को एक साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा ये बता देते हैं पहले हम एक नई workbook खोल लेते हैं जिसमें एक से ज्यादा sheets हैं ये देखे हमने जो workbook खोली है उसमें दो sheets हैं हम इन दोनों sheets को एक ही स्क्रीन पर खोलना चाहते हैं तो उसके लिए view टैप पर क्लिक करेंगे अब ribbon में दिखाई दे रहे options में से new window option पर क्लिक करें new window option पर क्लिक करते ही इसी workbook की एक और गौपी खुल जाएगी यहाँ नीचे आप देख सकते हैं 5th class mark sheet report 1 और 5th class mark sheet report 2 दिखाई दे रहे हैं ध्यान रखें ये दोनों workbooks एक ही हैं बस हमने एक ही workbook को दो बार खोल लिया है अब किसे भी एक workbook पर आकर view tab में दिखाई दे रहे view side by side option पर क्लिक करें इस option पर क्लिक करते ही देखें दोनों workbooks इस तरह एक ही screen पर दिखाई देने लगेंगी फिर से हम आपको याद दिला दे कि ये दोनों workbooks एक ही हैं और इस workbook में दो work sheets हैं और इन दोनों work sheets पर हम एक साथ काम करना चाहते हैं इस तरह हम एक workbook की दो sheets पर एक साथ काम कर सकते हैं अभी ये दोनों sheets उपर नीचे दिखाई पड़ रही हैं यदि आप इन्हें side by side या किसी अन्य तरीके से देखना चाहते हैं तो वो आप ठीक उसी तरह कर सकते हैं जैसा कि हमने इस वीडियो में पहले एक से अधिक workbooks के लिए बताया है अभी हम इन workbooks को close कर देते हैं आएए अब हम आपको फिर से दो workbook खोल कर उन्हें side by side देखने का दूसरा तरीका बता देते हैं अपने computer में task bar पर right click करें और open हुए menu में से show windows side by side पर click करें उस पर click करते ही देखे windows कुछ इस तरह से arrange हो जाएंगी अब यदि आप windows को normal view में देखना चाहते हैं यानि side by side नहीं देखना चाहते हैं तो फिर से task bar पर right click करें और open हुए menu में से undo show side by side पर click कर दें ऐसा करते ही windows normally arrange हो जाएंगी इस option के विशेशता ये है कि इसके लिए Excel की workbook होना ज़रूरी नहीं है यदि आपने desktop पर कई windows खोल रखी हैं और उन्हें आप एक साथ देखना चाहते हैं तो भी आप इस option का उप्योग कर सकते हैं इसको समझने के लिए हम Google Chrome भी खोल लेते हैं ये देखे अब हमने तीन windows खोल ली हैं अब हमने taskbar पर right click करके जैसे ही show windows side by side पर click किया तो देखे ये तीनों windows side by side आ गई हैं आए अब हम दूसरे options भी देख लेते हैं उसके लिए taskbar पर right click करके show windows stacked पर click करेंगे तो वो इस तरह दिखाई पड़ेगा यदि हम taskbar पर right click करके cascade windows पर click करेंगे तो वो इस तरह से एक के पीछे एक आ जाएंगी अंत में हम एक और window खोल लेते हैं अब हम taskbar पर right click करके show windows side by side पर जैसे ही click करेंगे देखिए चारों windows नए तरीके से arrange हो गई है Excel में c-h-a-r care का मतलब है character Character function का उप्योग करके आप किसी भी स्थान पर या formula के बीच कोई symbol ला सकते हैं या action perform कर सकते हैं इसमें हमें वे characters या symbols भी मिलते हैं जो हमें सामाने की board पर नहीं मिलते उदारण के लिए character function में 165 लिखने पर हमें ये symbol मिलेगा और यदि हम character function में 163 का उप्योग करेंगे तो हमें ये symbol मिलेगा character function में 44 का उप्योग करने से हमें कॉमा मिलता है और यदि हम character function में 182 का उप्योग करें तो हमें पिल्क्रो साइन मिलेगा आप देख सकते हैं इन चार सिंबॉल्स में से तीन ऐसे हैं जो हमें सामाने कीबूर्ड में नहीं मिलते हैं करेक्टर फंक्शन का उप्योग करके आप इस तरह के करेक्टर कैसे ला सकते हैं या एक्शन कैसे परफॉर्म कर सकते हैं आये देखते हैं उसके लिए हम एक नई sheet open कर लेते हैं यह हमने एक नई sheet open कर ली है पर आगे बढ़ने से पहले आपको एक महतुपून बात बता दें कि Excel में character set अलग-अलग operating systems में अलग-अलग हो सकते हैं इसलिए specific number के लिए character function अलग-अलग operating system पर अलग-अलग परिणाम दे सकता है यहाँ पर हमने column A में कुछ संख्याइं लिखी हैं और आपको बता दें कि यह ASCII codes कहलाते हैं और यह 0 से 255 तक होते हैं Excel में यह codes 1 से लेकर 255 तक ही काम करते हैं इन codes की अधिक जानकारी हम इस वीडियो में आगे देंगे फिल हाल हम यहाँ पर दिखाई दे रहे codes को character function में उप्योग करेंगे और देखेंगे इन से हमें कौन-कौन से symbols या characters मिलते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं और formula type करते हैं इसके लिए पहले equal to का sign लगाएंगे फिर type करेंगे char अब यहाँ दिखाई दे रहे character function पर double click करेंगे या फिर tap press करेंगे ऐसा करते ही open bracket आजाएगा इसके बाद हम जो code उप्योग करना चाहते हैं वो यहाँ पर type करेंगे चुनकि यहाँ पर हमने code पहले से लिखा हुआ है इसलिए हम उस code को select कर रहे हैं अब bracket को close कर गे enter press करेंगे देखिए character function के अंतरगत 169 उप्योग करने पर हमें copyright का symbol मिला है अब इस formula को drag करके हम नीचे वाले cells में copy कर लेते हैं और बाकी codes के भी characters और symbols देख लेते हैं यह देखिए हमें यहाँ दिखाई दे रहे अन्य codes के भी symbols यहाँ पर मिल गए हैं चलिए character function का उप्योग करके आप formula के बीच इस तरह के characters कैसे ला सकते हैं या action कैसे perform कर सकते हैं आपको एक कोदारण देकर समझा देते हैं पर उससे पहले हम concatenate formula को एक बार फिर से समझ लेते हैं यहाँ हमने एक table ली है जिसमें column A में text 1 है और column B में text 2 है अब हम column C में text 1 और text 2 को जोडने के लिए concatenate formula का उप्योग करेंगे formula type करने से पहले यह बता दें कि concatenate formula दो या दो से अधिक cells के data को एक ही cell में combine करके लिखने में काम आता है यहाँ हम आपको यह बता दें कि हम पहले भी concatenate पर दो वीडियो बना चुके हैं जिनकी link आपको इस वीडियो के नीचे description में मिल जाएगी चलिए अब हम यहाँ formula type करना शुरू करते हैं पहले equal to का sign लगाएंगे फिर text1 वाला cell जिसमें नाम लिखा हुआ है उसे select करेंगे अब चूंकि concatenate function का उप्योग करके हम इस cell में text1 के साथ text2 को add करना चाहते हैं इसलिए यहाँ पर ampersand का sign लगाएंगे और फिर text2 के नीचे वाला cell जिसमें कुछ संख्यान लिखी हुई है उसे select करेंगे अब enter press करेंगे देखे result में text1 और text2 एक ही cell में एक साथ दिखाई दे रहे हैं अब हम अगली row में text1 और text2 को जोडने के लिए concatenate formula के साथ character function का उप्योग करेंगे और character function के अंतरगत कुछ codes का उप्योग करेंगे और फिर देखेंगे कि हमें इसका क्या परिणा मिलता है इसके लिए पहले हम नीचे वाली row में इनको copy कर देते हैं देखे हमने text1 और text2 को copy करके यहाँ पर paste कर दिया है चलिए अब formula टाइप करते हैं equal to का sign लगाएंगे फिर text1 वाला cell जिसमें नाम लिखा हुआ है उसे select करेंगे फिर amp% का sign लगाएंगे amp% लगाने के बाद हम character function लगाने के लिए char टाइप करेंगे फिर bracket open करने के बाद 10 टाइप करेंगे और bracket close कर देंगे character function में 10 टाइप करने से ये होगा कि text1 और text2 एक के बाद एक अलग-अलग lines में आएंगे यानि line break हो जाएगी अब text2 एड करने के लिए दुबारा amp% का sign लगाएंगे और फिर text2 के नीचे वाले cell में जो कुछ संख्यां लिखी हुई हैं उन्हें select करेंगे और अब enter press करेंगे देखिए result तो आ गया है पर हम जैसा चाहते थे कि पहली line में text1 और दूसरी line में text2 आए इसके बजाए दोनों text एक ही line में दिखाई दे रहे हैं तो इसे ठीक करने के लिए हम इस cell पर wrap text apply करेंगे wrap text करने से पहले हम इन दोनों cells को select करेंगे ताकि आपको पता चल सके कि दोनों cells के result में क्या अंतर है तो हमने इन दोनों cells को select कर लिया अब उपर home tab पर दिखाई दे रहे wrap text option पर क्लिक करेंगे wrap text पर क्लिक करते ही आप अंतर देख सकते हैं कि character 10 का उपयोग करने से दूसरे cell के result में text 1 और text 2 के बीच line break हो गई है यानि text 1 एक line में है और text 2 नई line में है जबकि हमने उपर वाले cell में केवल concatenate function यूज किया था इसलिए दोनों text एक ही line में दिखाई दे रहे हैं अब हम आपको कुछ और quotes का भी उपयोग करके बता देते हैं चुँकि अब हमें इस row की ज़रुरत नहीं है इसलिए आगे बढ़ने से पहले हम इसे delete कर देते हैं हमने इसी sheet में दो और examples लिए हैं इन में पहले वाले में हमें comma चाहिए और दूसरे वाले में dash चाहिए अब हम formula दुबारा से न type करते हुए उपर से drag करके नीचे वाले दो cells में paste करेंगे देखिए हमने formula को drag करके नीचे वाले cells में paste कर दिया है अब चुकि हम इस second example में line break की जग़ कॉमा और third example में dash चाहिए तो उसके लिए हम केवल character formula के अंतरगत code बतलेंगे इसके लिए पहले second example के result वाले cell में double click करेंगे देखिए double click करते ही पूरा formula यहाँ पर दिखाई दे रहा है अब यहाँ पर 10 की जग़ कॉमा लगाने के लिए 44 टाइप करेंगे एंटरप्रेस करेंगे देखिए एंटरप्रेस करते ही text 1 और text 2 के बीच कॉमा आ गया है चलिए third example में भी बदलाव कर लेते हैं इसके लिए पहले third example के result वाले cell में double click करेंगे और फिर 10 की जग़ डेश लगाने के लिए 45 टाइप करेंगे अब एंटरप्रेस करेंगे देखिए एंटरप्रेस करते ही text 1 और text 2 के बीच डैश आ गया है इसी तरह आप कई सारे codes ट्राइ कर सकते हैं चलिए हम आपको सभी codes की list बता देते हैं यह देखिए यहां हमने पहले column में 1, 2, 255 तक codes लिए हुए हैं अब हम character function से यह बता कर लेते हैं कि इन codes में कौन से code पर कौन सा symbol या character मिलेगा उसके लिए equal to का sign लगा करके char टाइप करेंगे फिर bracket open होने के बाद पहले code वाला cell सेलेक करेंगे फिर bracket बन करके enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने पर आप देख सकते हैं कि हमें blank cell मिला है इसका मतलब यह है कि character का code 1 कोई character या symbol नहीं written करता है बलकि action perform करता है ठीक उसी तरह जैसे character 10 ने हमें कोई symbol या character return न करते हुए line break दी थी यानि दूसरा text नहीं line में लिख दिया था जो कि एक action है चले अब इस formula को drag करके नीचे वाले cells में लिखे codes के characters या symbols बता कर लेते हैं यह देखे एक से लेकर के 255 तक के सभी codes के characters और symbols यहां मिल गए हैं तथा कहीं कहीं कुछ codes ने actions भी perform किये हैं हम आपको बता दें कि Excel में concatenate का उपयोग दो या दो से अधिक cells के data को एक ही cell में combine करके लिखने में काम आता है इस उदारन में हम concatenate का उपयोग करने के लिए m% का उपयोग करेंगे साथ ही इस उदारन में हम आपको character function का भी उपयोग करना सिखाएंगे तो चलिए आपको एक उदारन दे करके हम ये समझा देते हैं यहाँ पर हमने अपने व्यापार की आवशक्ता के अनुसार industrial products में deal करने वाली अलग-अलग companies का survey करके उनका data इकठा किया है इस data में पहले column में company का नाम दूसरे column में company का address फिर city, state, pin code फिर उस company के director का नाम, email, contact person, telephone, mobile, fax और आखरी वाले column में वो company कौन से service प्रोवाइड करती है या क्या product manufacture करती है वो लिखा हुआ है अमान लिजे हमारे पास दो departments है वो दोनो departments दिखाने के लिए हम इसी screen पर यही workbook दुबारा open कर लेते हैं देखे हमने एक और workbook open कर ली है यदि आप ये जानना चाहते हैं कि हमने एक ही screen पर ये दो windows कैसे open की तो उसके लिए आप हमारे दोरा बनाई गई वीडियो इसकी लिंक आपको इस वीडियो के नीचे description में मिल जाएगी आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि ये दोनों workbook एक ही है बस हमने एक ही workbook को दो बार खोल लिया है इसे ये होगा कि हम जो काम एक workbook पर करेंगे वो दूसरी workbook पर भी दिखाई पड़ेगा चलिए आगे बढ़ते हैं अब जैसा कि आप नीचे वाली workbook में देख सकते हैं हमारे पास दो departments हैं sales department और marketing department इन दोनों department को काम करने के लिए सर्वे वाले डेटा में से अलग-अलग जानकारी के जरूरत रहती है जैसे कि sales department को बिल बनाने के लिए company का नाम, उसका address, city और contact number की जरूरत होती है marketing department को market के study के लिए company का नाम, उसके contact person, contact number और वो company क्या service provide करती है या क्या product manufacture करती है इन जानकारीों के आवशक्ता होती है अब जैसा कि आप survey report वाली sheet में देख सकते हैं एक company या party की detail एक ही row में है जैसे पहले company का नाम, फिर उसका address, city इत्यादी और फिर दूसरी company की detail, दूसरी row में तीसरी company की detail तीसरी row में इत्यादी अब departments वाली sheet में देखिए दोनो departments को companies की survey report में से ये जानकारियां चाहिए और इस तरह एक cell के अंदर ही चाहिए अब यदि हम manually यानि एक एक करके ये सभी details cell में copy करेंगे तो काफी समय लग जाएगा इसके लिए हम concatenate formula का उप्योग करेंगे बता देते हैं कैसे पहले हम दोनों workbook में sorting वाली sheet खोल लेते हैं ये देखिए हमने दोनों workbook में sorting sheet खोल ली है अब हम उपर वाली workbook में formula type करेंगे और उसका प्रभाव आपको नीचे वाली workbook में देखने को मिलेगा formula type करने से पहले हम marketing department के column को यहां से हटा के दूसरी sheet पर रख देते हैं जिससे हमें समझने और काम करने में आसानी होगी चलिए अब हम sorting वाली sheet में formula type कर रहे हैं सबसे पहले लगाएंगे equal to का sign और फिर survey वाली sheet पर click करेंगे survey sheet पर click करने के बाद देखिए उपर वाली survey sheet और sorting वाली sheet active दिखाई पड़ रही है और इस sheet के formula बार में इसी sheet का नाम दिखाई पड़ रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि हम इस sheet से data उठा कर sorting वाली sheet पर ले जा रहे हैं यानि अब हम जिस cell को select करेंगे उसका data sorting वाली sheet पर copy हो जाएगा ऐसा आप नीचे वाली workbook में sorting sheet पर होता हुआ देख सकेंगे हम company का नाम copy करना चाहते हैं इसलिए हम company के नीचे दिख रहे नाम वाले cell पर click करेंगे आप यहाँ formula bar में देख सकते हैं कि जैसे ही हमने company के नीचे नाम वाले cell पर click किया तो यहाँ पर इस cell का address आ गया है यहाँ हम आपको एक और बात या दिला दें कि उपर वाली workbook पर हम जो भी activities कर रहे हैं उसका sorting वाली sheet पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो हम आपको यहीं पर नीचे एक और workbook में दिखाते जा रहे हैं साथ ही आपको यह भी बता दें कि अभी तो आपको केवल formula दिख रहा है इसका complete result enter press करने पर दिखाई देगा चले आगे बढ़ते हैं और आगे का formula type कर देते हैं अब चुँकि हमें किसी अगले column की detail इस cell में add करना है तो हम m% का sign लगाएंगे अगले column का data हमें cell की नई line में चाहिए तो उसके लिए line break करनी होगी line break करनी के लिए हम char और bracket में 10 type करेंगे हम आपको बता दें कि यहाँ पर char का मतलब है character यह excel का एक function है यहाँ पर हम आपको बता दें कि character function हमारी video how to use the character function in excel by ग्यान्यग्य में बता चुके है इसकी link आपको इस video के नीचे description में मिल जाएगी char bracket में 10 type करने के बाद हम दोबारा ampersand का sign लगाएंगे अब हमें इस sheet में से company का address चाहिए तो हम address के नीचे वाले cell में जहाँ पर की company का address लिखा हुआ है उसमें क्लिक करेंगे इस cell पर क्लिक करते ही देखिए उपर formula बार में sheet के नाम के बाद cell का address आ गया है अब line break करने के लिए वही प्रक्रिया दोहराएंगे ampersand का sign लगाएंगे फिर लिखेंगे char bracket में 10 इसके बाद अगले column को सिलेक करने से पहले ampersand लगाएंगे फिर city के नाम वाले cell पर क्लिक करेंगे फिर ampersand लगाने के बाद line break के लिए char bracket में 10 लिखेंगे उसके बाद फिर से ampersand का sign लगाएंगे और telephone number वाला cell सिलेक करेंगे आप देख सकते हैं हमें cells department के लिए survey sheet से जो detail चाहिए थी formula में हमने वो सब cover कर ली है अब enter press करेंगे enter press करते ही हम अपने आप sorting वाली sheet पर आ जाएंगे यह देखिए यहां सभी details आ गई है पर अभी सही details दिखाई नहीं दे रही है तो इसको ठीक करने के लिए हम इस cell पर क्लिक करके उपर home tab पर दिखाई दे रहे wrap text option पर क्लिक करेंगे wrap text पर क्लिक करते ही आपको सारी details अच्छे से दिखने लगेंगी और यदि wrap text करने से भी details ना दिखें तो row number के नीचे क्लिक करके हम row को चोड़ा कर लेंगे ऐसा करते ही आपको सारी details अच्छे से दिखने लगेंगी अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहां हमें जो भी details चाहिए थी वो आ गई है यहां पर हम एक चित्र लाकर लगा रहे हैं हमें अपना data इस चित्र की तरह चाहिए पुराने वाले information format में city के बाद कुछ नहीं है जबकि नए वाले information format में city के बाद dash और फिर pin code आ गया है इसी तरह पुराने वाले information format में telephone number के पहले contact number नहीं लिखा हुआ है और नहीं दो contact numbers लिखे हैं जबकि नए वाले information format में आप बदलाव देख सकते हैं contact number के बाद dash लगा कर दो contact numbers लिखे हुए हैं और उनके बीच में कॉमा लगा हुआ है तो चलिए हम आपको बता दें कि इस तरह कि correction करने के लिए formula में क्या बदलाव करने होंगे इसके लिए पहले हम अपने पुराने formula को copy कर लेते हैं इसके लिए information required by cells department के नीचे जहां हमने formula लगाया था उस cell पर double click करेंगे double click करते ही हमें इस cell में information की जग़ formula दिखने लगेगा अब इस formula से equal to का sign हटा कर बागी बचा formula copy कर लेंगे और इस formula को यहां से delete कर देंगे अब हम correction करने के लिए पहले अनुसार एक ही workbook को दो दुबार खुलेंगे आगे बढ़ने के लिए पहले sorting वाली sheet में equal to का निशान लगाएंगे फिर survey sheet पर click करेंगे अब यहां पर हम formula बार में केवल equal to का sign रहने देंगे और उसके आगे से sheet का नाम हटा देंगे क्योंकि हम जो formula यहां से copy करके ला रहे हैं उसमें पहले से ही sheet का नाम लिखा हुआ है देखे हमने sheet का नाम हटा दिया है अब यहां पर हम अपना पुराना वाला formula पेस्ट करेंगे यह देखे हमने पुराना formula यहां पर पेस्ट कर दिया है अब चुकि हमें city के नाम के बाद से बदलाव करने हैं तो इस formula में से city के बाद यानि survey c2 के बाद का formula डिलीट कर देते हैं देखिए हमने formula में से city के बाद का formula डिलीट कर दिया है अब इसके आगे का formula टाइप करेंगे अब चुक्कि हमें city के बाद dash लगाना है तो उसके लिए पहले हम amp cent लगाएंगे उसके बाद double inverted comma open करेंगे फिर dash लगाएंगे और फिर double inverted comma close कर देंगे इसके बाद amp cent sign लगाएंगे और फिर pin code वाला cell सेल करेंगे अब अगले कॉलम की डिटेल लिखने से पहले हमें line break करनी है तो उसके लिए हम amp cent लगाकर chr bracket में 10 टाइप करेंगे अगले कॉलम की डिटेल से लिख करने से पहले amp cent लगाएंगे अब चुकि हमें phone number से पहले contact number लिखना है और उसके बाद dash लगाना है तो इसके लिए हम double inverted comma के अंतरगत contact number और उसके साथ dash दोनों एक साथ लिख रहे हैं इसके बाद phone number वाला cell से लेक करने से पहले amp cent लगाएंगे और telephone number वाला cell से लेक करेंगे अब हम telephone number और mobile number को अलग-अलग line में न लिखते हुए एक ही line में लिखना चाहते हैं और उनके बीच में comma लगाना चाहते हैं तो उसके लिए formula में पहले amp cent लगाएंगे फिर double inverted commas के अंतरगत comma लिखेंगे इसके बाद फिर amp cent लगाएंगे और mobile के नीचे वाला cell से लेक करेंगे अब आगे बढ़ने से पहले हम एक बार short में आपके लिए दोहरा देते हैं जहां हमें line break चाहिए वहां हमने C.H.A.R. प्रेकेट में 10 लिखा है और जहां भी कोई शब्द, सिंबल इत्यादी डालना है वहां हम double inverted commas का उपयोग करके उसके बीच में लिख सकते हैं अब enterprise करेंगे enterprise करते ही हम अपने आप sales department वाली sheet पर आ जाएंगे देखिए यहां सभी details आ गई हैं यदि details अच्छे से दिखाई ना दें तो हम wrap text option पर क्लिक करके details अच्छे से देख सकते हैं इसके बाद भी अगर details ना दिखाई दें तो जैसे कि हम आपको पहले बता चुके हैं row को चौड़ा करके उसे देख सकते हैं देखिए हमें company की जो details जिस तरह चाहिए थी वो मिल गई है चुँकि हमें एक column की जरुवत नहीं है तो हम इसे delete कर देते हैं और नीचे वाली workbook भी बंद कर देते हैं अब हम इस formula को drag करके अन्य companies की details भी निकाल लेते हैं देखिए हमने drag करके अन्य companies की details भी निकाल ली हैं इसी तरह आप अपने अनुसार data में से आपको जो details चाहिए वो छाट कर अलग कर सकते हैं साथ ही उसमें line break, comma, special character, इत्याधी का उपयोग भी कर सकते हैं अब आप survey report में से इसी तरह marketing department का data भी sort कर सकते हैं यह यहाँ पर हमारा example data table है इसमें हमने एक electronic showroom का data लिया है माली जे, showroom के एक employee को कहा गया कि इस data को ऐसे arrange करो कि हर एक data row के नीचे एक blank row add हो जाए जिसमें उस product के कुछ खास features लिखे जा सकें यह देखिए, जिस तरह का table अब हम चाहते हैं, वो कुछ इस तरह का होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर data row के नीचे एक blank row आ रही है जहाँ पर कि हम जो भी information देना चाहते हैं product के बारे में वो देख सकते हैं कहने का ताथ पर है यह हुआ कि हमारा यह जो data है, यह जो table है उसको हमको इस तरह का बनाना है, तो इसको हम अब यहाँ से हटा देते हैं और यह हम कैसे बना सकते हैं, यह आपको बताते हैं वैसे तो blank row add करने के काफी सारी तरीके हैं पहला तरीका तो यह कि जिन दो rows के बीच में blank row add करनी है उसमें से नीचे वाली row को select करके right click करें और फिर menu में से insert option पर click कर दें यह देखें यहाँ पर एक blank row add हो गई दूसरा तरीका यह कि जिन दो rows के बीच में blank row add करनी हैं उसमें से नीचे वाली row को select करके home tab में दिखाई दे रहे insert option पर click करें तो यह देखें यहाँ पर भी blank row add हो गई है पर इन दोनों तरीकों से अगर हमको एक आधी row add करनी हो तो कोई दिक्कत नहीं पर जैसा कि हमने अभी आपको बताया हम चाह रहे हैं कि हर data row के नीचे एक blank row आ जाए आगर हम इस तरीके से चलेंगे तो हमको बहुत वक्त लगेगा यहाँ पर अभी जो हमने data लिया है उस table में 10 rows हैं पर मान लिजिए यह बड़ा data हो 50-60 rows हो और हमको ऐसे ही हर data row के नीचे एक-एक blank row add करनी हो तो इस तरीके से तो बहुत ज्यादा समय लग जाएगा तो हम आपको बिताते हैं एक shortcut जिसके साहता से आप जितनी भी blank rows add करना चाहते हैं उनको एक साथ add कर सकते हैं तो चलिए इस shortcut को समझ लेते हैं यह दोनो blank rows हमने यहाँ से हटा दी अब हम table में पहला जो column है उसके पहले एक और column add कर लेते हैं यह हमने इस column को select किया और right click करके हम insert पर click करेंगे तो यह देखे एक और column add हो गया है अब इस column में हम serial numbers डालेंगे यहाँ पर अगर data बहुत बढ़ा हो तो manually numbers डालने में भी बहुत time लगेगा तो हम उसके लिए शुरू में दो या तीन number type कर देंगे इसके बाद यह जो numbers हमने type किये हैं इनको select करेंगे और cell के आखिर में mouse ले जाएंगे जहाँ पर एक छोटा सा square दिखाई दे रहा है वहाँ पर mouse ले जाते ही pointer plus की तरह दिखने लगेगा अब वहाँ पर double click कर दें ऐसा करते ही आपके table में जितना data होगा उतने serial numbers यहाँ पर अपने आप fill हो जाएंगे अभी हमारे table में 10 products का data है तो यह देखिए 1 to 10 numbers यहाँ पर अपने आप fill हो गए हैं अब हमें इन serial numbers को copy करके ठेक उसी के नीचे paste कर देना है यानि 10 के बाद वाली जो cell है वहाँ पर click करके हम इन numbers को paste कर देंगे तो यह देखिए वापस से यह 1 to 10 numbers तक नीचे paste हो गए है यहाँ पर ध्यान रखें कि हमने जो data लिया है वो केवल एक उधारन है आपका data यदि बड़ा हो तो जिस number तक वो गया है सिर्फ उन सभी numbers को copy करके आखरी वाले number के नीचे उनको paste कर दें अब हमें ये पूरा data select करना है यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि आपको जहां तक serial numbers लिखे हैं वहां तक का पूरा data select करना है उसके लिए आप table में कहीं पर भी click करके अगर control A प्रेस करेंगे तो ये पूरा table जो है वो select हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपर का जो title है वो भी select हो गया है पर हमको केवल data पर ही काम करना है यानि जो details दे हुई है केवल उसी पर काम करना है हम नहीं चाहते कि उपर का जो title है वो select हो उसके लिए हम title के नीचे एक blank row add कर देते हैं ये हमने इस row को select किया और यहाँ पर एक blank row insert कर दी अब जब हम data select करेंगे तो केवल नीचे जहाँ पर details दी हुई है यही select होंगी अब हम चूंकि numbers के हिसाब से sorting करना चाहते हैं इसलिए पहले column में जहाँ पर हमने number डालें वहाँ कहीं पर भी click करके control ए press करेंगे तो यह देखिए पूरी table जहाँ तक serial numbers डले हुए हैं वहाँ तक select हो गई है और उपर का जो title है वो select नहीं हुआ है वो छूट किया है अब हम home tab में sort and filter option के drop down arrow पर click करके sort smallest to largest वाले option पर click करेंगे यह देखिए उस पर click करते ही पूरा data sort हो गया है और ठीक उसी तरह arrange हो गया है जैसा हमें चाहिए था यानि हर data row के नीचे एक blank row add हो गई है एक साथ हमने यहाँ पर तो केवल 10 product की details थी कितना ही बड़ा data हो दो तिन pages का data भी अगर हो तो आप एक साथ उसमें इतनी blank rows add कर सकते हैं यहाँ पर अभी हमें केवल एक row add करनी थी इसलिए हमने serial number को एक बार copy paste किया इसी तरह अगर हमें हर data row के बाद दो blank rows add करना होती तो हम serial number को एक के बाद एक दो बार paste करते चलिए यह भी देख लेते हैं कैसे होगा यह देखे हम वापस पहले वाली स्थिती में आ गए हैं यहाँ पर यह हमने serial numbers डाल रखे हैं अब इसको हम copy कर लेते हैं चूंकि हम हर data row के बाद दो blank rows चाह रहे हैं इसलिए हम इसको दो बार पेस्ट करेंगे यह हमने एक बार पेस्ट किया अब वापस जहां तक यह डला हुआ है उसके अगली cell से इसको फिर पेस्ट कर देंगे यह हमने इसको double पेस्ट कर दिया है अब जैसा हमने आपको बताया था उसी तरह से आप पूरी table को select करके और जब sorting करेंगे तो यह देखिए यहां पर हर रो के बाद दो blank rows add हो गई है यहां पर हम आपको एक और महतुपून बात बता दें कि ऐसा नहीं है कि हर data row के बाद ही अगर आपको blank row चाहिए तो ही आप इस shortcut का उप्योग कर सकते हैं आपको जहां पर भी blank row लेनी हो वहां पर आप blank row add कर सकते हैं बस serial number किस तरह से डालने होंगे वो आपको ध्यान रखना है जैसे हम आपको यह करके बताते हैं अगर आपको हर दो data rows के बाद एक blank row चाहिए उसके लिए यहां पर हमने दो लिखा उसके बाद चार लिखा क्योंकि हमको दूसरी row के बाद फिर चौती row के बाद blank row चाहिए अब आगे का यह अपने आप ले लेगा जैसा हमने आपको पहले बताया था corner पर माउस ले जाकर के नीचे ड्रैक कर दें और फिर जो प्रोसेस हमने आपको बताई थी वो प्रोसेस आप फिर से कर सकते हैं अब यहां पर आप देख सकते हैं कि जो blank row आई हैं वो दो रोस के बाद फिर चार के बाद फिर चे के बाद इस तरह से आई हैं और अगर यह random भी हो तो भी इस तरह से आप रोस एड़ कर सकते हैं उसके लिए फिर यहां पर आपको serial number manually उस तरह से डालना पड़ेगा मालेजिए आपको एक के बाद तीन उसके बाद साथ उसके बाद नौ के बाद empty row चाहिए यानि blank row चाहिए तो यहां पर हमने serial numbers नीचे उसी तरह से डाल दिये हैं जहां जहां पर हमको blank row चाहिए और उसके बाद वापस से इसको select करके sort कर लेंगे तो अब आप देख सकते हैं जो जो serial number हमने डाला था उसके बाद blank row add हो गई है अब हम वापस से इसको पहले वाली स्थिति में लियाते हैं यह यहां पर हमने वापस table को अपने पहले उदारन के हिसाब से बना लिया है जिसमें की हर data row के बाद एक blank row है अब हम इसको थोड़ा customize कर लेते हैं तो यह हम इसमें अब आगे भी जो data आया है उसके हिसाब से border set कर देते हैं यह हमने border दे दी है अब हम चूंकि हर product के नीचे जो blank cell है उसमें उसकी detail या उसके features लिखना चाहते हैं तो उसके लिए हर blank row के cell को हम merge कर देंगे और साथ ही हमको वो जो serial numbers नहीं चाहिए थे तो उनको भी हमने हटा दिया है अब चूंकि हमको product की detail या उसके features लिखना है blank row में तो हम इन blank rows के cells को merge कर लेते हैं इसके लिए control key press करके हम सारी blank rows को select कर लेंगे और अब merge in center पर जाकर के click कर देंगे यह देखिए blank rows के जो भी cells थे वो सब merge हो गए हैं अब यहाँ पर हम in rows में product के features के बारे में लिख सकते हैं अब हम आपको एक और shortcut के बारे में समझा देते हैं यदि आपको table का data कुछ इस तरह चाहिए यानि पहले column 1 से product का नाम उसके बाद उसका description आए फिर उसका price दिखे और फिर in stock quantity दिखे उसके बाद फिर दूसरे product का नाम आए और फिर नीचे उसका description इत्यादी आए तो ये कैसे कर सकते हैं चलिए वो हम आपको बता देते हैं इसके लिए हमें हर data row के बीच में उतनी blank row add करनी होंगी जितने column का data आपको लेना है जैसे यहाँ पर हमें product name के बाद तीन columns का data लेना है इसलिए यहाँ हम तीन rows add कर देंगे row कैसे add करते हैं यह हम आपको वीडियो में पहले ही बता चुके हैं यह देखिए यहाँ पर हमने rows add कर दी है अब आपको जहाँ भी अपने data की series चाहिए मतलब पहले product का नाम आए फिर उसका description आए ऐसी list आप चाहते हैं जहाँ भी वहाँ पर एक cell में click करें फिर equal to का निशान लगा कर पहले product का नाम select करें और enter press कर दें यह देखिए पहले product का नाम यहाँ पर दिखाई दे रहा है अब नीचे वाली cell में equal to का sign लगा करके product description वाली cell पर click करें और enter press कर दें यह देखिए product description यहाँ पर आ गया है अब इसके नीचे वाली cell में equal to का sign लगा कर price वाली cell select कर लें फिर enter press करें देखें यहाँ पर price आ गया है अब यहाँ पर हमको in stock quantity चाहिए इसके लिए फिर equal to का sign लगा करके in stock quantity वाली cell पर click करेंगे फिर enter press कर देंगे यह देखें यहाँ पर stock में product की quantity यहाँ पर आ गई है अब इन चारूं cells को select करें और copy करने के लिए नीचे तक drag कर दें ध्यान रखें आपको वहीं तक drag करना है जहां तक कि इन सभी products यह नाम और description इत्यादी complete हो जाएं अब यह देखें जैसे ही हमने drag करके click छोड़ा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर product का नाम और उसका description इत्यादी यहाँ पर दिखाई दे रहा है वैसे तो आपने इंटरनेट का उप्योग करते समय हाइपर लिंक के बारे में सुना होगा हाइपर लिंक किसी एक वेब पेज, डॉक्यूमेंट, इमेज, इत्यादी को अन्य किसी वेब पेज, डॉक्यूमेंट, इमेज, इत्यादी से जोड़ती है आपने इंटरनेट पर कोई लेख पढ़ते समय देखा होगा कि किसी शब्द या वाक्य पर क्लिक करने से एक अलग पेज खुल जाता है जिसमें उस शब्द या वाक्य के बारे में पूरी जानकारी होती है इसे प्रकार की शब्द या वाक्य पर बनी लिंक को हाइपर लिंक कहते हैं चलिए हम आपको दारन के साथ एकसल में हाइपर लिंक के प्रयोग की पूरी जानकारी दे देते हैं यहां हमने एक स्कूल की क्लास फिफ्ट से लेकर सेवंथ तक की एन्यूल रिपोर्ट्स का एक्जांपल लिया है इसमें दो एन्यूल रिपोर्ट्स हैं एन्यूल अटेंड़न्स शीट और एन्यूल एक्जाम मार्क शीट इस workbook में नीचे आप देख सकते हैं हमने सभी classes के लिए अलग-अलग annual attendance sheet और annual exam mark sheet बनाई हुई है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 5th की annual attendance sheet अलग है और 5th की annual exam mark sheet अलग है इसी तरह से बाकी classes के लिए भी है अब जो कठनाई आती है वो ये कि ये तो कुछ ही classes की report है इसलिए हम आसानी से कोई भी sheet open करके देख सकते हैं इस तरह से किन्तो यदि हमारे पास बड़ा data होता तो हमें अलग-अलग work sheet देखने में कठनाई होती तो इस कठनाई का हल हम hyperlink का उपयोग करके निकाल सकते हैं कैसे चलिए आपको बता देते हैं माल लेजिए हम class 5th के summarized report देखना चाहते हैं जिसमें उस class में total कितने बच्चे हैं top 3 students कौन से हैं इत्यादी जनकारी लिखी हुई है ये summarized report हमारी computer में एक folder में saved है और हम इस report को hyperlink की सहायता से class 5th से जोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए हम class 5th वाले cell पर right click करेंगे और open हुए menu में से hyperlink पर click कर देंगे hyperlink पर click करते ही एक window open होगी इसमें आपको चार प्रकार के link जोड़ने के options दिखाई देंगे आप इन में से किसी भी एक को अपने कार्यानुसार चुन सकते हैं हम एक एक करके इन सभी options के बारे में आपको बताएंगे पहले हम existing file और web page option के बारे में जान लेते हैं इस option की सहायता से हम दो तरह के hyperlinks बना सकते हैं पहला computer में saved किसी file को दूसरा किसी website को पहले हम किसी existing file को hyperlink करके देख लेते हैं hyperlink बनाने के लिए browse for file option पर click करें यह यहाँ पर आप देख सकते हैं एक folder वाला icon नजर आ रहा है यह होता है browse for file option इस पर click करें अब इस window में उस path पर जाएं जहाँ पर file saved है हमारी file document में एक folder में saved है तो यहाँ left side में दिखाई देरे options में से हमने document पर click किया अब यहाँ पर class reports नाम से एक folder है जिसमें हमारी file है हम इस folder पर double click करेंगे और folder open होने पर हम जिस file को hyperlink करना चाहते हैं उस पर double click करेंगे या फिर उस file पर click करके ok पर click कर देंगे ऐसा करते ही hyperlink वाली इस window में address के सामने आप देख सकते हैं कि जो file हमने browse करके select की उसका path आ गया है अब ok पर click करेंगे ok पर click करते ही देखिए class 5 पर hyperlink बन गई है अभी यहाँ पर यह blue के अंदर blue नजर नहीं आ रहा है तो हम इस cell का color change कर देते हैं ताकि यह आपको अच्छे से दिख सके हमने इसको वाइट कर दिया है देखिए यहाँ पर यह hyperlink बन गई है और इस cell के text का format बदल गया है जब भी हम इस text पर click करने के लिए mouse ले जाएंगे तो यहाँ पर mouse का निशान बदल करके हाथ का निशान आ जाएगा यह hyperlink के पहचान है हम इस cell पर click कर रहे हैं यह देखिए click करते ही वो file open हो जाएगी जिसकी hyperlink हमने cell पर बनाई थी अब हम दुबारा से अपने पहले वाली रिपोर्ट्स की वर्ग बुक पर चलते हैं चलिए अब हम किसी cell पर कोई website की link लगा कर देखते हैं हम class 5th के website page पर एक website की hyperlink लगाना चाहते हैं तो जिस cell में website page of class 5th लिखा हुआ है उस पर right click करेंगे और open हुए menu में से hyperlink पर click करेंगे अब open हुई window में existing file और webpage सिलेक करने के बाद address के सामने वाले box में उस website का address टाइप करें जिसे आप selected cell से link करना चाहते हैं यहाँ पर हमने टाइप किया www.gyanayagya.info website address टाइप करने के बाद हम okay पर click कर देंगे okay पर click करते ही देखिए यहाँ पर selected cell पर hyperlink बन गई है हम इस पर click करके देखते हैं यह देखिए website open हो गई है चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको excel में hyperlink बनाने के अन्य options के बारे में बता देते हैं उसके लिए दोबारा reports वाली excel sheet पर चलते हैं अब हम class 5 के annual attendance sheet वाले cell पर class 5 की attendance sheet की hyperlink लगाना चाहते हैं तो उसके लिए इस cell पर right click करेंगे और open हुए menu में से hyperlink option पर click करेंगे ओपन हुई window में hyperlink लगाने का अगला option है place in this document इस option के साहता से आप जिस excel workbook में काम कर रहे हैं उसी excel workbook की किसी sheet पर या किसी sheet के particular cell पर hyperlink लगा सकते हैं hyperlink वाली window में से अब हम इस option पर click करेंगे ऐसा करते ही आप window में देख सकते हैं select a place in this document के अंतरगत इस workbook में जितनी भी sheets आपने बनाई होंगी उनके नाम दिखाई पड़ेंगे उनमें से जिस भी worksheet की hyperlink selected cell पर आप बनाना चाहते हैं उस sheet के नाम पर double click करें या फिर नाम पर click करके ok पर click कर दें हम class 5th की annual attendance sheet की hyperlink इस cell पर देना चाहते हैं तो इस window में हम 5th की annual attendance sheet पर double click कर रहे हैं attendance sheet open हो गई है चलिए अब इस workbook में reports के नाम वाली sheet पर यानि पहली sheet पर चलते हैं और hyperlink के अगले options देख लेते हैं अमाली जी हम class 5th की annual exam mark sheet के लिए एक नई workbook बना कर उसकी hyperlink इस excel workbook में class 5th की annual exam mark sheet वाले cell पर देना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस cell पर जाकर के right click करेंगे और फिर open हुए menu में से hyperlink पर क्लिक करेंगे अब चूंकि हम एक नया document बनाना चाहते हैं इसलिए create new document option पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां name of the new document के नीचे वाले box में नई file के लिए एक नाम टाइप करेंगे यह हमने यहां पर नाम टाइप कर दिया है इसके बाद वो path सेलेक करेंगे जहां पर इस नई file को हम save करना चाहते हैं यहां पर by default एक path दिया होता है इसे आप change option के साहता से बदल भी सकते हैं इसके बाद when to edit के अंतरगयत आपको दो options दिखाई पड़ेंगे edit the new document letter और edit the new document now यदि आप नए document को अभी edit करना चाहते हैं तो इस option को selected रहने दें क्योंकि यह पहले से ही selected है और अगर आप इस document को बाद में edit करना चाहते हैं तो edit the new document letter option को select करके ok पर click कर दें हम edit the new document now option को selected रहने दे रहे हैं और अब हम ok पर click कर देंगे ok पर click करते ही देखिए यह नया document बन गया है जिसकी hyperlink हमारे द्वरा selected cell पर बन गई है चली अब आगे बढ़ते हैं और hyperlink के आखिरी option को समझ लेते हैं hyperlink लगाने का आखिरी option है email address मान लीजिए इस excel sheet में हम school email के सामने वाली cell में email की hyperlink लगाना चाहते हैं तो उसके लिए यहां दिखाई दे रहे email वाले cell पर right click करके open हुए menu में से hyperlink पर click करें अब open हुई window में यहां पर last option है email address इस पर click करेंगे अब email address के नीचे वाले box में email type करेंगे यह हमने यहां पर email address type कर दिया है अब ok पर click करेंगे ok पर click करते ही यहां पर आप देख सकते हैं selected cell पर email का hyperlink बन गया है अब हम आपको hyperlink remove करना बता देते हैं उसके लिए आपको जिस भी cell से hyperlink हटानी है उस पर right click करें हम class 5 पर right click कर रहे हैं अब open हुए menu में से remove hyperlink option पर click करें remove hyperlink option पर click करते ही selected cell से hyperlink हट जाएगी देखिए अब यहां पर कोई hyperlink नहीं है हम आपको दो तरीकों से picture insert करना बताएंगे पहले हम computer में saved picture को excel में insert करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने एक list ली है जिसमें fruits के नाम है और fruit के नाम के सामने हमें उसकी image insert करनी है image insert करने के लिए menu बार में दिख रहे insert tab पर click करें अब उसके ribbon में दिख रहे options में से illustrations पर click करें यहां नीचे आप देख सकते हैं एक menu खुला है इसमें से pictures पर click करें उस पर click करते ही एक window open होगी जिसके सायता से आप अपने computer में से अपनी पसंद की picture select कर सकते हैं यहां से हमने picture select की और आप insert पर click कर देंगे insert पर click करते ही आप देख सकते हैं कि picture insert हो गई है पर यह बहुत बड़ी है इमेज को resize करने के लिए यहां पर corner पर mouse ले जाकर के हम इसे अंदर की तरफ drag करते जा रहे हैं जिससे यह छोटा हो जाए और हमको यह इतना चोटा करना है कि हमारे इस box के अंदर आ जाए यह देखिए अब यह जो picture है वो इस box में set हो गई है इस तरह से आप picture को resize कर सकते हैं उसे बड़ा या चोटा कर सकते हैं अब यह जो picture है वो हमने computer की सहयता से insert की पर कभी ऐसा होता है कि computer में हमें जो picture चाहिए वो होती नहीं है तो उसके लिए हम picture इंटरनेट से भी ढूण सकते हैं तो चलिए आपको online picture insert करना बता देते हैं उसके लिए वापस से menu वार में दिख रहे answer टैब पर क्लिक करें उसके बाद ribbon में दिख रहे options में से illustrations पर क्लिक करके यहाँ नीचे online pictures वाले option पर क्लिक करें online pictures पर क्लिक करते ही एक dialogue box open होगा जिसमें बिंग image search की सहयता से आप online picture search कर सकते हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि इस option को use करने के लिए आपका computer internet से connected होना चाहिए image search करने के लिए बिंग image search के सामने दिखाई दे रहे box में जो image search करनी उसका नाम लिखे हमें guava की picture चाहिए इसलिए यहाँ पर हमने type किया guava और अब हम enter press कर देंगे यह देखिए हमें image के results मिल गए हैं यहाँ हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि बिंग उन images को प्रदर्शित करता है जिने creative commons का license प्राप्त है इसका आर्थ है कि आप उन्हें अपने अनुसार उपयोग कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप यहाँ पर click करेंगे तो आपको एक और option मिलेगा वो है all all पर अगर आप click करते हैं तो आपको वो सारी images भी इसमें मिल जाएंगी जो की licensed हैं और जिनका इस्तमाल हर जग़ नहीं किया जा सकता है इसलिए बहतर है कि आप creative comments only के अंतरगर जो pictures दिखाई दे रही हैं उसी में से कोई picture या image सिलेक करें अब search results में से जो picture आपको चाहिए उसे सिलेक कीजिए और फिर insert पर click कर दीजिए देखिए picture insert हो गई है इसको भी हम उसी तरह से resize कर लेंगे जैसे हमने पहली वाली picture को किया था अब इसी तरह से हम बाकी के fruits की images भी insert कर लेते हैं ये देखिए हमने list में सभी fruits की pictures insert कर ली हैं अब ये तो हमने अभी आपको बताया कि आप Excel sheet में image कैसे insert कर सकते हैं पर कभी कभी किसी कारण वर्ष हमें Excel की कोई row hide या delete करनी पड़ती है चलिए देखते हैं कि row को hide करने पर images में क्या बतलावाते हैं हम row को select करके उस पर right click करेंगे ये हमने third row को select किया मालीजे हमको ए ग्वावा वाली जो row है वो हटानी है इसको हमने select किया और right click करके menu में से hide option पर click कर दिया अब ये देखिए याँ से second के बाद fourth row आ गई यानि third row जो है वो hide हो गई और ग्वावा की जगह यहाँ पर grabs दिखाई दे रहा है पर images में आप देख सकते हैं कि ग्वावा की जो image है वो hide नहीं हुई है ग्वावा की image के उपर grabs की image ओवरलेट हो गई है तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसा ना हो यानि row को hide या delete करने पर image भी hide या delete हो जाए तो उसके लिए सभी images को एक साथ select कर लीजिए पहले हम इसको unhide कर देते हैं अब सारी images को आप एक साथ select कर लीजिए सभी images को एक साथ select करने के लिए keyboard में control key प्रेस करें एके करके सभी images पर click करते जाएं यह हमने सारी images select कर ली हैं अब किसी भी एक image पर right click करके menu में से format object option पर click करें यह एक side pen open हो गया है इस side pen में से size and properties पर click करें यहां से properties पर click करें अभी यहां पर move but don't size with cells option selected है अब यहां पर आप move and size with cells option के सामने दिखाई दे रहे बटन पर click करके इसको select कर लीजिए images की properties में change करने के बाद side pen को close कर दीजिए अब हम एक बार फिर से row को hide करके देखते हैं फिर से हमने third row को select किया right click करके height option पर click किया अब आप यहां पर देख सकते हैं कि वो पूरी row hide हो गई है जिसमें text के साथ साथ image भी hide हो गई है आप यहां पर grabs के आगे grabs की ही picture दिखाई दे रही है और जब हम row को unhide करेंगे तो picture भी unhide हो जाएगी आज हम आपको indirect formula के बारे में बता रहे हैं indirect formula जैसा की इसका नाम है indirectly अपना काम करता है यह किसी cell reference के आधार पर जिस cell का reference दिया हुआ है उस cell में लिखी value को show करता है इस formula कमा तो तब ज्यादा होता है जब हम इससे किसी अन्य formula जैसे की sum, average, इत्यादी के साथ उप्योग करते हैं इस विशे के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे और यहां कुछ cells के नंबर लिखे हुए हैं अब यदि हमें ये जानना है कि cell B2, B7 और B14 में किन employees के नाम है तो उसके लिए हमारे पास दो तरीके हैं पहला direct way यानि हम एके करके directly cell B2, B7 और B14 में किन employees के नाम है ये cell reference यानि cell address के साहिता से देख सकते हैं और दूसरा indirect way इसके लिए हमें indirect formula का उप्योग करना होगा हम आपको ये दोनों ही तरीके बता रहे हैं पहले हम directly cell B2, B7 और B14 में किन employees के नाम हैं ये पता करते हैं इसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा करके B2 लिखेंगे और फिर enter press कर देंगे ये देखिए ऐसा करने पर cell B2 में जो value है यानि जो employee का नाम है वो यहाँ पर आ गया है अब हम यहाँ से इसे drag करके आगे वाले cells में copy करके देखते हैं देखिए drag करने पर हमको यहाँ पर सही value नहीं मिली है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर हमने कोई formula नहीं लिखा है बलकि directly ही value निकाली है यदि आपको सही value या नाम चाहिए तो उसके लिए आपको हर बार equal to का sign लगा करके नाम वाले cell का address टाइप करना पड़ेगा यह समस्या indirect formula से सुलज़ाई जा सकती है इसको हम delete कर देते हैं और अब यहाँ पर हम लगाएंगे formula indirect formula उस cell की value written करता है जिस cell का address हमारे द्वारा selected cell में होता है चलिए देखते हैं यह कैसे होता है यहाँ पर हमने कुछ employees के नाम लिए हैं और यहाँ पर कुछ cells के नमबर लिखे हुए हैं तो indirect formula हमें यह बताएगा कि cell B2, B7 और B14 में किन employees के नाम हैं उसके लिए यहाँ equal to का sign लगा करके हम type करेंगे indirect यह देखे initials डालते ही यहाँ पर Excel ने हमें formula suggest किया है डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे यहाँ पर पहला argument है reference text मतलब हमें जिस नमबर के cell से text लेना है उसका reference कौन से cell में है तो उसके लिए जिस cell में हमने B2 लिखा हुआ है हम उस पर क्लिक करेंगे अब bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए enter press करते ही यहाँ पर राम लिखा हुआ आ गया है क्योंकि हमने formula में जो cell से लेक किया था उसमें B2 लिखा हुआ था मतलब हमने indirectly cell B2 में जो value थी वो यहाँ पर निकाली अब इस formula को यहाँ से आगे वाले cells में drag करके copy करने पर देखिए हमें दूसरे cells में भी result मिल गया है और यहाँ से हम इसे check कर सकते हैं बी 7 पर प्रिया नाम है जो कि यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है और बी 14 पर नाम है प्रांजल जो यहाँ पर है मतलब हमारी जो आगे की values आई हैं वो सही आई है फुल नेम को स्प्लिट करने का एक और आसान तरीका भी है वो है flash fill flash fill की सहता से आप अपने data को automatically और बहुत ही आसानी से extract या combine कर सकते हैं यानि अलग-अलग हिस्सों में बाढ़ सकते हैं या फिर उन्हें वापस जोड सकते हैं इस वीडियो में हम आपको तीन अलग-अलग उधारण देकर flash fill का उपयोग समझाएंगे यहाँ पर हम आपको एक जरूरी बात और बता दें कि ये जो option है वो 2013 से पहले वाले Excel versions में नहीं है चली देखते हैं flash fill किस तरह से काम करता है चुकि flash fill एक auto fill की तरह काम करता है तो इसका उपयोग करने से पहले ये सुनिश्यत कर लेते हैं कि setting में flash fill को automatically उपयोग करने का option enabled है या नहीं इससे ये होगा कि जब भी हम flash fill का उपयोग करेंगे तो बची हुई list अपने आप fill up हो जाएगी ये चेक करने के लिए हम यहाँ उपर file option पर क्लिक करेंगे यहाँ से नीचे options पर क्लिक करें ये जो window open हुई है इसमें left hand side पर advanced का जो option नज़र आ रहा है उस पर क्लिक करें और अब editing options के अंतरगत यहाँ पर आपको मिलता है automatically flash fill ये by default checked रहता है यानि ये selected होता है अगर ये selected ना हो तो आप इसके सामने वाले check box पर क्लिक करके इसे enable करतें अब हम okay पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक data लेया है इसमें candidates की details दी हुई है जैसे की candidate का पूरा नाम, शहर का नाम, state का नाम और उसका mobile number अब हम चाहते हैं कि candidate का जो पूरा नाम है उसको हम split करके अलग-अलग cells में लिखतें तो यहाँ पर हमने दो अलग columns लिए हैं, first name और last name तो हम चाहते हैं कि full name को हम split कर दें और इन दो columns में लिखतें यहाँ पर अभी हमने जो full name है उसी के पास ये दो columns ले लिए हैं हमको first name चाहिए, इसलिए पहले हम यहाँ पर first name टाइप कर देंगे राधा शर्मा में से, राधा हमने first name वाले column में टाइप किया अब हम चाहते हैं कि बाकी की जो cells हैं उसमें अपने आप बाकी के नाम टाइप हो करके आ जाएं तो उसके लिए हम इन सारी cells को select कर लेंगे राधा जहां हमने लिखा है उस cell को भी हम उसमें लेंगे अब हम home tab के editing block में fill option पर जाएंगे इस पर click करेंगे और यहां सबसे end में option है flash fill इस पर click कर देंगे यह देखिए जैसे ही हमने flash fill पर click किया यह सारे की सारे first names यहां first name वाले column में आ गए हैं इसी तरह से हम last names भी fill कर सकते हैं पहले यहां पर surname लिख देंगे शर्मा और उसके बाद इन सारे cells को select करके जहां तक की हमको नाम चाहिए editing block के fill option पर click करेंगे यहां से flash fill पर click करेंगे यह देखिए इस वाले column में सारे surnames आ गए हैं यानी last names आ गए हैं तो इस तरह से flash fill की मदद से बहुत आसानी से हम किसी भी full name को split कर सकते हैं यहां पर हमने option का उप्योग किया था वहां पर जाकी click किया आप चाहें तो shortcut keys control E भी press कर सकते हैं यहां पर हमने फसनेम और लासनेम वाले जो columns हैं वो हमारा जो source column है full name वाला उसके पास में ही लिये थे आप इनको चाहें तो किसी और जगर पर भी रख सकते हैं पर एक बात का ध्यान रखें कि वो column हमारा जो data है जिसमें से कि हमको कोई भी text split करना है वो उससे सटा हुआ होना चाहिए क्योंकि flash fill जो है वो जो भी result वाला column है जिसमें कि हमको result चाहिए उसके आसपास के column में से ही उस pattern को ढूंगता है अगर हमने कोई column बीच में छोड़ दिया तो फिर यह option काम नहीं करेगा हम आपको यह करके बता देते हैं जैसे कि हमने बीच में column छोड़ दिया और अब हम यहां से नाम लिखना शुरू करते हैं एक और बात ध्यान रखें कि राधा शर्मा चुकि इस रो में लिखा हुआ है इसलिए हम इस रो से ही शुरू करेंगे तो यहां पर हमने राधा लिख दिया है अब इनको पूरा हम नीचे तक सेलेक कर लेते हैं और उसके बाद वापस हम फिल पर जाकरके फ्लेश फिल पर क्लिक करेंगे यह देखिए य क्योंकि इसके दोनों तरफ खाली कॉलम्स हैं तो सोर्स कॉलम्स कौन सा है वो इसको यहां पर समझ में नहीं आता है इसको हम ओके कर देते हैं अब हम इसकी बज़ाए हमारा डेटा जो है वो यहां से लेना शुरू करेंगे अब हम आपको बताते हैं कि बिना उप्शन पर क्लिक किये भी अपने आप फ्लेश फिल किस तरह से काम करता है अब रिजल्ट के लिए हमने यह वाला कॉलम्स चुना है जो की हमारे एक्जेंपल से बिलकुल सटा हुआ है मतलब जो डेटा हमने लिया हुआ है उससे बिलकु अब हमने आपको एक तरीका बताया था कि हम फ्लेश फिल ऑप्शन पर जाकर के क्लिक करते हैं अब अपने आप फ्लेश फिल इस लिस्ट को पूरा कैसे कर देता है वो हम आपको बताते हैं उसके लिए हमको इसको पैटर्न समझाना होगा हम चाहते हैं कि हमको फर्स नेम मिल के नीचे आपको दिखाई दे रहा है कि अपने आप यह लिस्ट भर रही है अब जैसे ही हमने एंटर प्रेस किया तो यह देखिए सारे की सारे फर्स नेम अपने आप यहां पर आ गए हैं इसी तरह से आगर आपको लास नेम चाहिए हो तो वो भी आप ले सकते हैं पर एक और बात का ध्यान रखें कि जो हमारे सोर्स कॉलम में जिस रो से वो टैक्स शुरू हो रहा है उसी रो में आपको वो लिखना है अगर हम किसी और रो से शुरू करेंगे तो फिर हमें रिजल्ट नहीं मिलेगा वापस से हम उपर से टाइप करना शुरू करते हैं यह हमने ट दूसरा लास नेम जैसे ही हम टाइप करेंगे तो यह देखें नीचे हमको लिस्ट दिखाई दे रही है एंटर प्रेस करते ही फ्लेश फिल अपने आप सारे लास नेम्स को यहां पर भर देगा यहां पर अभी हमने जो फिर्स नेम और लास नेम अलग अलग स्प्लिट करके लिखे थे वो यहां से हटा दिये हैं और अब हम आपको बताते हैं कि हम टेक्स को केवल स्प्लिट ही नहीं कर सकते हैं चाहें तो इस उप्षिन की सहता से उनको कंभाइन भी कर सकते हैं उसके लिए हम full name वाले column के जो सारे नाम है उनको delete कर देते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि first name है और last name है पर हम चाह रहे हैं कि ये पूरा जो नाम है वो इखटा हो करके एक साथ आ जाए उसके लिए हमको flash fill को pattern समझाना होगा तो हम पहले दो cells में पूरा नाम लिखेंगे पहले हमने लिखा राधा शर्मा और इसको pattern समझाने के लिए दूसरे cell में हम दूसरा नाम डाल देंगे ये देखिए जैसे हमने दूसरा नाम डाला यहाँ पर नीचे हलका सा दिखने लगा है कि आपको यही सारे result चाहिए क्या यह suggestion आ रहा है जैसे यह enterprise करेंगे तो यह देखिए तो अपने आप flesh fill ने सारे की सारे जो cells हैं उसमें नाम combine करके show कर दिये हैं तो flesh fill की सहता से जिस तरह अभी हमने full name से first name और last name को अलग करके फिर उन्हें combine किया उसी तरह से अगर सभी नामों में middle name हो तो उन्हें भी आप split और combine कर सकते हैं अब चलिए हम तूसरा example देखते हैं उसके लिए हम sheet 2 पर click करेंगे इस example में हमने candidates का complete address लिया हुआ है जिसमें की सबसे पहले colony या area का नाम लिखा है फिर कॉमा लगा करके शहर का नाम लिखा हुआ है और उसके बाद कॉमा लगा करके last में state का नाम लिखा हुआ है अब यदि इस पूरे address में से हमें केवल शहर और state का नाम अलग-अलग column में लिखना हो तो वो हम flesh fill की साहता से कर सकते हैं मतलब इस complete address में से हमको शहर का नाम और प्रांद का नाम अलग कर लेना है तो वो हम कर सकते हैं यहाँ पर यह देखें दो हमने अलग-अलग columns बनाए हैं city और state के लिए तो अब हम सबसे पहले शहर के लिए flesh fill करके देख लेते हैं यहाँ पर हम पहला जो शहर उसका नाम टाइप करेंगे indoor और अब दूसरी cell में जैसे ही हम शहर का नाम टाइप करना शुरू करेंगे यह देखें नीचे आप देख सकते हैं flesh fill ने सभी शहरों के नाम के लिज़ दिखा दी है आप केवल down arrow की भी प्रेस करेंगे तो यह देखें पूरा कॉलम जो है वो अपने आप भर गया है इसी तरह से हम state के नामों की list भी बना सकते हैं पहले state का नाम टाइप करेंगे यह हमने टाइप किया MP हमको दो बार और state का नाम टाइप करना होगा क्योंकि पहली cell और दूसरी cell में जो state का नाम है वो same है तो इसको पैटन पहचानने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है दूसरे में भी हमने लिखा MP जैसे ही तीसरे cell पर हम आएंगे और गुजराट टाइप करना शुरू करेंगे तो यह देखिए फ्लेश फिल ने यहाँ पर suggestion शो कर दिये है लिस्ट को और टो फिल नहीं करेगा और पैटन पहचानते ही यह बागी पूरी लिस्ट को और टो फिल कर देता है इसी तरह से आप समय बचाते हुए अड्रेस में से बिना कट कॉपी पैस्ट किये शहर, स्टेट पिन कोड इत्यादी की अलग-अलग लिस्ट बना सकते है अब हम आपको फ्लेश फिल का उप्योग करते हुए तीसरा और आखिरी उधारन बता देते हैं उसके लिए हम शीट 3 पर चलते हैं इस एक्जाम्पल में कुछ एम्प्लॉईस के नाम हैं जो की एक ही कंपनी में काम करते हैं अब यदि ये कहा जाए कि इन सभी कंडिडेट्स के इमेल आईडे की लिस्ट बनानी है और पैटर्न ये है कि सबसे पहले एम्प्लॉई का फर्स नेम लिखना है और फिर डॉट लगा के लिखना है लास नेम और उसके बाद कंपनी का जो डॉमेन नेम है वो यहाँ पर आ जाएगा एटरेट xyz.com मान लीजिए xyz नाम की कंपनी है चूंकि ये सभी इसी कंपनी के एम्प्लॉईज है इसलिए यहाँ पर एटरेट xyz.com सभी के इमेल एड्रेस में आना है अब अगर हम एक-एक नाम का इमेल आईडी खुद से टाइप करेंगे तो थोड़ा ज्यादा वक्त लग सकता है तो यहाँ पर हम flash fill की मदद ले सकते हैं देखते हैं ये कैसे काम करेगा ये पैटर्न को पहचान ले उसके लिए हम पहला जो employee है उसका इमेल आईडी लिख देंगे तो यहाँ पर हमने first name में लिखा राधा फिर डॉट लगा के लिखा शर्मा एदरेट एकस वाईजेट डॉट कॉम अगले cell में हम example के लिए अगले employee का इमेल आईडी लिखेंगे तो अब यहाँ से यह इस pattern को पहचान जाएगा अब जैसे ही हम अगली cell पर जाकर लिखना शुरू करेंगे तो यह देखे अपने आप यह बाकी के email आईडी यहाँ पर हमको शो करने लगेगा down arrow key प्रेस कीजिए और यह देखे सारे की सारे Candidates के email आईडी यहाँ पर इस pattern में अपने आप लिख करके आ गए है यदि आप टेक्स्ट के बाएं तरफ से characters या अक्षर निकालना चाहते हैं तो उसके लिए left formula का उप्योग किया जाता है यदि आप टेक्स्ट के दाएं तरफ से characters निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए right formula का उप्योग किया का जाता है और यदि आप text के बीच से characters निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए mid formula का उप्योग किया जाता है यहाँ हम आपको एक महत्तपुन बात बता दें कि यह formula न्य फार्मोलों के साथ उप्योग करने पर ज्यादा उप्योगी होते हैं जिने हम आगे अन्य वीडियोस में देखेंगे चलिए एक एकर करके इन तीनों फॉर्मुलों को आपको उधारन के साथ समझा देते हैं लेफ्ट फॉर्मुले की सायता से हम सिलेक्टिट टेक्स्ट या सेंटेंस के बाएं तरफ से केरेक्टर्स या अक्षर निकाल सकते हैं उधारन के लिए यहां पर हमने एक table बनाई हुई है इसमें पहले column में वो text है जिसमें left तरफ से हमें characters निकालना है दूसरे column में कितने characters हम निकालना चाहते हैं वो number हमने यहां पर लिख दिये हैं और तीसरे column में हम formula लगाएंगे यहां equal to का sign लगा करके हम type करेंगे left यह देखिए यहां Excel ने हमें formula का suggestion दिया है यहीं से हम इसको double click करके ले लेंगे यहां पर पहला argument है text इसके लिए हम वो text या sentence select करेंगे जिसके बाईं तरफ से हमें अक्षर लेना है हमको इस text के बाईं तरफ के characters लेना है इसलिए हमने इसको select कर लिया कॉमा लगाने के बाद अगला argument है number of characters इसके लिए selected text के बाईं तरफ से हम जितने characters लेना चाहते हैं वो number हम यहां पर type करेंगे हम दो characters लेना चाहते हैं इसलिए हम दो type कर रहे हैं और फिर bracket close करके enter press कर देंगे यह देखे हमारे दोरा जो selected text था वो था hello जिसके left से पहले दो characters है H और E और left formula लगाने पर यह दोनों characters हम लेना चाहते थे वो हमको मिल गए हैं यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि अभी हमने number of characters जो हैं वो यहां पर manually लिखे थे पर अगर हम इस formula को drag करके नीचे वाले cells में copy करेंगे तो उससे हमें दूसरे text के लिए सही result नहीं मिलेंगे अगर आप हर text के लिए नए सिरे से formula type नहीं करना चाहते हैं और यहीं से formula को आगे तक drag करके copy करना चाहते हैं तो उसके लिए formula type करते समय number of characters manually लिखने के बज़ाए उस cell को select करेंगे चलिए हम फिर से formula लगाते हैं equal to का sign हमने यहां पर लगाया left लिखा double click करके यहां से हमने formula ले लिया अब text के लिए हमने पहला वाला cell select किया comma लगा करके अब हम number of characters manually type न करके number of characters वाला cell है उसको select कर लेंगे यहां पर हमने already दो लिखकर रखा हुआ है इसको select किया और यह हमने इसलिए select किया ताकि हम यहां से formula को नीचे तक copy कर सके अब हम bracket close करेंगे और enter press करेंगे यह देखिए इस बार भी हमें वही answer मिल गया है left से पहले दो जो characters है H और E वो हमको formula लगाने पर मिल गए हैं अब हम आगे के self के लिए यहां से इसको drag करके नीचे तक formula को copy कर देंगे side 3 लिखा था वहां पर हमको 3 characters मिले हैं जहां पर हमने number of characters वाले कॉलम में 5 लिखा था वहां selected text से हमें 5 characters मिल गए हैं और जहां पर हमने 8 लिखा था वहां हमें 8 characters मिले हैं अब यहां पर आपको लग सकता है कि यहां तो केवल 3 इन ही letters दिखाई दे रहे हैं, पर हम letters की नहीं characters की बात कर रहे हैं, तो अगर हमारे text में कोई रिक्त स्थान है, यानि की space छुटा हुआ है, तो left formula उसे भी एक character मानेगा, जैसे कि इस table के इस आखरी example में आप देख सकते हैं, I am at cinema, ये जो sentence है, इसमें I से पहले दो space है, I के बाद भी दो space है, तो जब हमने left formula की सहता से I am at cinema के 8 characters निकालना चाहें, तो हमें केवल I am मिला, क्योंकि I के पहले के दो, I के बाद के दो, तथा M के बाद के एक space को भी left formula ने character की तरह गिना, तो इस तरह से यहाँ दो space को दो character मान लिया, I हो गया तीसरा character, फिर यहाँ जो दो space थे उनको भी दो characters मान लिया, तो ये हो गया 5, फिर एक A और M, ये हो गया 7, और बाद में जो एक space आया, वो हो गया 8 वा character, इस तरह से यहाँ पर हमको 8 characters मिल गए हैं, अब चलिए हम आपक right formula का उपयोग करके बता देते हैं, right formula की सायता से हम selected text या sentence के दाई तरफ के characters निकाल सकते हैं, तो चलिए, यहाँ पर formula लगाते हैं, यहाँ पर भी हमने कितने characters हमको चाहिए, उनका number लिख दिया है, अब यहाँ पर हम formula लगा रहे हैं, equal to का sign लगा करके, हम लिखना शुरू करेंगे, right, आ रहे ही type करते ही, Excel ने हमें यहाँ formula suggest किया है, इस पर double click करके हम इसको ले लेते हैं, पहला argument है, text, तो हमें जो text select करना है, वो हम select कर लेंगे, comma लगाएंगे, और उसके बाद number of characters वाला cell select करेंगे, इसे हमने इसलिए select किया है, ताकि हम इस formula को भी नीचे की cells तक copy कर सके, अब इसके बाद bracket close करेंगे और enter press कर देंगे, यह देखिए, इस बार हमने formula की सहयता से right side के दो characters निकालने चाहे थे, तो इस formula की मदद से right side से हमें दो characters L और O यहाँ पर मिल गए हैं, अब हम इस formula को नीचे तक copy कर देते हैं, तो यह देखिए, यहाँ पर हमको बाक formula का उपयोग, mid formula हमें शब्दों या sentences के बीच से अक्षर निकाल करके देता है, हमें इसमें यह बताना होता है कि कहां से कितने characters चाहिए, चलिए इसका उपयोग करके देखते हैं, इस table में हमने mid formula के लिए starting position भी लिखी है, क्योंकि कहां से शुरू करके हमको letters निकालना है, अब यहां पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके हम type करेंगे mid, यहीं से double click करके हमने formula लिया, सबसे पहला argument है text, तो हम वो text या sentence select कर लेंगे, जिसके बीच में से हमें अक्षर लेना है, या characters लेना है, तो हमने इस text को select किया, comma लगाएंगे, अब यहां पर अगला argument है start number, इ कि by तरफ से कौन से number से हमको, या कौन सी position से हमको character लेना है, मतलब by तरफ से कौन से number के character से हमको mid function शुरू करना है, उधारन के लिए हम hello में से h को छोड़कर के e से characters लेना चाहते हैं, अब चूंकि e दूसरे number पे है, इसलिए starting position में हमने लिखा है, तू, इसे तरह से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इसमें से हमें 1 और 2 को छोड़कर के 3 से characters लेना है, अब चूंकि 3 इसमें तीसरे number पे है, इसलिए यहां starting position में हमने लिखा है 3, इसे तरह से हमने बाकी के text के लिए भी किया है, इस sentence में हमने starting position लिखी है 5, यानि हमको 1, 2, 3, 4, 5, इसे characters लेना शुरू करना है, तो हमने W, H, E, R, यह चार characters को छोड़कर के starting position में यहां पर number दिया है 5, और I am at cinema के लिए हमने दिया है 6, यहां पर 6 इसलिए दिया है, क्योंकि यहां पर हमको A से लिना है, M और 8 हम यहां पर इस sentence में से M और 8 निकालना चाहते हैं, तो उसके पहले जैसे कि हम आपको पहले बता चुके हैं, शुरू के 2 space हमको गिनना रहेगा, I गिनना रहेगा, बाद के 2 space को भी गिनना रहेगा, और फिर 6th position पर A आ रहा है, जहां से कि हमको characters लेना है, इसलिए हमने यहां पर लिखा है 6, तो यह starting number हम इसके लिए चुन लेंगे, इसलिए starting position वाली यह cell हमने select की, अब फिर से हम comma लगाएंगे, अब यहां पर तीसरा argument है number of characters, अब इस selected text में से, इस position से हमको कितने character's select करना है, वो हमने यहां पर number दे रखा है, तो हमको second position से, याने E से शिरू करके, दो characters चाहिए, यानि E और L ये दो characters हमको चाहिए तो ये जो दो characters चाहिए वो दो number हमने यहाँ पे लिख दिया है इसी तरह से इस text में से तीसरी position से, यानि यहाँ से शुरू करके हमको 4 characters चाहिए यानि हमको 3, 4, 5, 6 यह 4 characters चाहिए इसलिए यहाँ पर हमने number of characters में लिखा है 4 बाकी cells में भी हमने इसी तरह से number डाल दिये हैं जितने characters हमको चाहिए, उनके numbers डाल दिये हैं तो number of characters के लिए हम इस cell को चुनेंगे और आप bracket close करके enter press कर देंगे यह देखिए, E से start करते हुए हमको total दो characters चाहिए थे तो mid formula के मदद से E और L हमको दो characters मिल गए हैं अब इस formula को drag करके नीचे वाली cells तक हम copy कर लेते हैं यह देखिए, यहाँ पर हमको सारे results मिल गए हैं चलिए, अब हम आपको left, right और mid formula के practical examples देकर बता देते हैं कि इन formula के आवशक्ता कहा बढ़ सकती है हम एके करके इन तीनो formula के example देंगे पहले हम left formula देख लेते हैं यहाँ पर हमारे पास किसी company के employees का data है जिसमें पहले column में employee का नाम है और दूसरे column में employee का ID है मान लेजिए company के किसी employee को कहा गया कि ID की शुरुवात के जो चार अक्षर हैं वो employee की city के हैं तो सभी employees के cities के नाम एक अलग column में लिख करके दे दे अब हम अलग-अलग हर employee के city का नाम यहां लिखें इसकी बजाए यहाँ पर हम left formula का उप्योग कर सकते हैं क्योंकि सभी जगर left में जो सबसे पहले लिखा हुआ है वो शुरुवात के चार characters city के नाम के हैं अब हम यहाँ पर left formula यूज करेंगे equal to का sign लगा करके लिखेंगे left यहीं से double click करके formula ले लेंगे पहले हमको चाहिए text तो text के लिए हम ID वाला cell select करेंगे क्योंकि हमको इसी text में से characters लिकालना है इसको हमने select कर लिया अब कॉमा लगा करके number of characters में हम लिखेंगे 4 क्योंकि हमें इस ID से शुरुवात के 4 characters चाहिए यह हमने लिखा 4 अब bracket close करके हम enterprise कर देंगे यह देखिए ID से हमको शुरुवात के 4 characters मिल गए हैं जिससे employee की city पता की जा सकती है अब हम इस formula को drag करके नीचे तक की sales में copy कर देंगे जिससे सभी employees की city के नाम हमको मिल जाएं यहाँ पर हमने formula में manually number of characters type किये थे उसके बावजूद इस formula ने हमको सही results दिये वो इसलिए क्योंकि इन सभी ID से हमको जो number of characters निकालने थे वो केवल 4 थे अलग-अलग cell के लिए अलग-अलग व्यक्ति के लिए हमको अलग-अलग number of characters नहीं चाहिए थे सब जगा एक जैसे शुरू के 4 characters चाहिए थे इसलिए हमको यहाँ पर पूरा सही result मिल गया है अब चलिए right formula का उपयोग करके देखते हैं इस table में जो employee की ID है उसमें right side में city का नाम लिखा हुआ है तो city का पता करने के लिए या city के जो 4 characters हैं उनको निकालने के लिए हम यहाँ पर right formula का उपयोग करेंगे equal to का निशान लगाया right जैसे लिखना शुरू किया यहाँ पर हमको suggestion में formula आ गया है double click करके इसको लिया text में हम ID को select करेंगे comma लगाएंगे और अब हमको right side से 4 characters चाहिए तो number of characters में एक बार फिर से डालेंगे 4 bracket close करेंगे enter press कर देंगे यह देखिए इस बार city के नाम के लिए जो 4 characters थे वो right side में थे तो right formula लगाने पर वो हमको मिल गए है बाकी cells के लिए भी इस formula को हम नीचे तक drag करके copy कर लेंगे अब हम mid formula का उप्योग करके देखते है यहाँ पर in employees के ID में city का नाम बताने वाले जो 4 characters हैं वो बीच में हैं यानि शुरू के 2 characters छोड़ करके और अंत के 3 characters छोड़ करके बीच के जो 4 characters हैं वो हमको लेना है तो उसके लिए हम यहाँ पर mid formula टाइप करेंगे equal to का sign लगा करके हमने टाइप किया mid double click करके यहाँ से formula को लिया अब हमको सबसे पहले select करना है text तो उसके लिए ID वाला cell हमने select किया अब कॉमा लगा करके हमको start number यहाँ पर चाहिए start number के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे 3 क्योंकि पहले जो 2 characters हैं वो हमको छोड़ना है city का नाम जो है वो तीसरे character से शुरू हो रहा है इसलिए यहाँ पर हम 3 लिख देंगे यह starting position हो गई इसके बाद फिर कॉमा लगाएंगे और अब number of characters जो हमको चाहिए वो हैं 4 इसलिए यहाँ पर लिख देंगे 4 bracket close करेंगे enter press कर देंगे यह देखिए वापस हमको यहाँ पर मुंबई के लिए MUMB यह 4 characters मिल गए है अब इस formula को हम drag करके नीचे तक copy कर देंगे तो बागी sales के लिए भी results हमको मिल जाएंगे इस तरह से तरशे को आज हम आपको बताना चाहेंगे कि जो तरीका हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं उससे MS Excel की workbook को password द्वारा protect करने पर उस workbook में बनी हुई किनी भी worksheets को न तो delete किया जा सकता है न उन्हें hide या unhide किया जा सकता है न उन्हें rename किया जा सकता है और नहीं उन्हें move या copy किया जा सकता है इसके साथ ही protect workbook में नई worksheet add भी नहीं की जा सकती है यहां हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि इस तरीके से वर्क बुक को प्रोटेक्ट करने से केवल वर्कशीट पर किये जाने वाले actions को ब्लॉक किया जा सकता है पर उसमें लिखे हुए data को edit किया जा सकता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको इस option की विस्तुरे जनकारी दे देते हैं मान लीजे हमारे पास एक वर्क बुक है इसमें कुछ वर्क शीट्स हैं जिनमें हमारा अलग-अलग data है इसमें एक शीट्स पर महतपून data है और बची हुई sheets पर जो data है उसमें हम अपने करमचारी से कुछ काम करवाना चाहते हैं पर हम ये भी चाहते हैं कि हमारा जो महतपून data है वो उस करमचारी को दिखाई ना दे तो इसके लिए हम इस workbook को protect workbook option की साहता से lock कर देते हैं जिससे कोई अन्य व्यक्ति इस workbook में hide की हुई किसी sheet को ना देख पाए तो चलिए पहले sheet को hide करते हैं और फिर workbook को protect करेंगे जिस sheet को hide करना है उस पर right click करें ऐसा करते ही एक menu open होगा हम आपको यहाँ एक और खास बात बता दें कि इस menu में दिखाई दे रहे लगभग सभी options को protect workbook option की साहता से lock किया जा सकता है अब इस menu में से hide पर click करें यह देखे हमने sheet hide कर दी है अब हम workbook को protect करेंगे उसके लिए review tab में जा करके protect workbook option पर click करेंगे इस option पर click करते ही एक window open हो जाएगी यहाँ पर आपको password set करना होगा यहाँ दिखाई दे रहे box में password type करें और उसके बाद ok पर click कर दें ok पर click करते ही आपको password दुबारा enter करने के लिए कहा जाएगा एक बात का ध्यान रखें आप जो भी password बना रहे हैं उसे याद रखिएगा क्योंकि यदि आप password भूल जाते हैं तो उसे recover या reset करने का कोई option नहीं है password को दुबारा type करने के बाद ok पर click करें ok पर click करते ही workbook protect हो जाएगी यानि अब कोई भी इस workbook की sheets को delete, hide, unhide, rename, move, copy इत्यारी नहीं कर सकता है चलिए अब आपको दिखा देते हैं कि अगर कर्मचारी ने इस logged workbook की किसी sheet पर right click किया तो उसे menu के options किस तरह से दिखेंगे यह देखिए sheet पर right click करने पर दिखाई दे रहे इस menu के लगबग सभी options disable हो गए हैं नशीट को delete किया जा सकता है, नशीट को नई sheet add की जा सकती है नशीट को rename किया जा सकता है और नहीं move या फिर copy किया जा सकता है यहाँ पर हम आपको फिर से याद दे लाना चाहेंगे कि अभी तो हमने एक workbook में sheets पर होने वाले actions को lock किया है यदि आप पूरी worksheet को या फिर worksheet के कुछ भाग को password द्वारा सुरक्षित करना सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो अब जिस वेक्ति को हमने ये sheet भेजी थी उसने अपना काम पूरा करके ये worksheet तुबारा से हमें send कर दी है तो इस पूरी workbook को देखने के लिए पहले हमें इसे unlock करना होगा तो चलिए अब आपको workbook को unlock करने की प्रक्रिया बता देते हैं इसके लिए review टैब में जाकर protect workbook option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही unprotect workbook की ये window open होगी इसमें वही password टाइप करें जो आपने इस workbook को protect करते समय सेट किया था अब ok पर क्लिक करें ok पर क्लिक करते ही workbook unprotect हो जाएगी और आप फिर से worksheets पर कोई भी action perform कर सकते हैं एक बार ये करके देख लेते हैं उसके लिए किसी भी sheet के नाम पर right click करें देखिए सारे options चालू हो गए हैं अब open हुए menu से unhide पर क्लिक करें unhide पर क्लिक करते ही एक window open होगी जिसमें height की हुई sheets के नाम होगे आप जिस भी sheet को unhide करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके ok पर क्लिक कर दें ये देखिए sheet unhide हो गई है हम आपको बता दें कि एक से ज्यादा cell के समूँ को cell range कहते हैं उदारन के लिए ये एक cell है और ये cell range है अब सवाल ये उठता है कि Excel में define name option का क्या उप्योग है तो जब हम Excel की workbook में किसी बड़े data पर काम करते हैं और उस बड़े data पर कोई formula या function का उप्योग करते हैं तो ऐसे में हमें बार-बार cell range select करनी पड़ती है ऐसा करने से काफी समय भी लगता है और calculation में गलतियां होने की संभावना बढ़ जाती है तो इसी समस्या का समाधान है define name option या name manager इस option के सायता से हम Excel में किसी भी cell range को एक नाम दे सकते हैं जिससे उस cell range को किसी formula या function में आसानी से उप्योग किया जा सकता है cell range को नाम देने के और भी फायदे हैं तो चले हम आपको define name option की सहायता से cell range को नाम देना और उसके क्या फायदे हैं ये बता देते हैं यहां हमने उदारंग के लिए चार अलग-अलग tables में vegetable और fruit market की चार दुकानों का data लिया है पहली table में shop 1 का data है जिसमें उपर की तरफ फलों के नाम और उनके सामने quantity लिखी हुई है फिर उसी table में नीचे की तरफ सबजियों के नाम और उनके सामने उनकी quantity है ऐसे ही हमने shop 2, shop 3 और shop 4 के लिए भी table बनाई है अमाल लेजे हमें इसी workbook की दूसरी sheet में यानी sheet 2 में इन दुकानों के फल या सबजियों की quantity का sum, average इत्यादी निकालना है तो हम बार-बार sheet 1 पर आकर इन quantities की cell range select करके calculation करेंगे तो उसमें बहुत समय लग जाएगा इसलिए हम इन cell range को नाम दे देते हैं और फिर इने formula में उप्योग करके देखेंगे हम shop 1 की fruit की quantity से शुरुआत करते हैं इस range को नाम देने के लिए पहले इस cell range को select करेंगे option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही एक छोटी window open होगी इसमें आप सबसे पहला option देख सकते हैं name इस option से आप selected range को नाम दे सकते हैं इसमें पहले से ही एक नाम दिया हुआ है हम इस नाम को हटा कर दूसरा नाम टाइप कर देते हैं यह देखे हमने टाइप किया shop one fruit quantity यहां पर हम आपको बता दें कि cell range को नाम देते समय हमें space की जगह underscore का उपयोग करना पड़ता है चलिए आगे बढ़ते हैं इस window में दूसरा option है scope इस option के drop down arrow को क्लिक करने पर एक menu open होगा इस menu से आप यह select कर सकते हैं कि यह name range इस excel workbook की कौन सी शीट पर काम करें यदि आप चाहते हैं कि आप जब सेल रेंज को नाम दे रहे हैं वो नीम रेंज इस workbook की सभी sheets के formula में काम करें तो इस menu में workbook selected रहने दीजिए पर यदि आप केवल sheet 1 पर इसका उपयोग करना चाहते हैं तो इस menu में sheet 1 पर क्लिक करें और यदि केवल sheet 2 पर इसका उपयोग करना चाहते हैं तो इस menu में sheet 2 पर क्लिक करें इसके बाद comment option है इस option के सामने दिखाई दे रहे box में आप selected name range से संबंदित कोई भी comment डाल सकते हैं हम फिलाल कोई comment नहीं डाल रहे हैं इसके बाद refer to option है इस option के सामने दिखाई दे रहे box में आपके द्वारा selected cell range होती है अब ok पर क्लिक करेंगे ok पर क्लिक करते ही selected cell range को नाम दे दिया जाएगा और वो नाम name box में भी दिखाई पड़ेगा अब हम आगे बढ़ते हैं और shop one की सबजियों की quantity वाले cell range को भी नाम दे देते हैं इस बार हम आपको नाम देने का एक और तरीका बताते हैं पहले जिस cell range को नाम देना है उस range को select करने अब इस name box में क्लिक करके इस cell range को जो नाम देना चाहते हैं वो type करें हमने cell range को नाम दिया shop one wage quantity नाम देने के बाद enterprise करें enterprise करते ही particular selected cell range को नाम दे दिया जाएगा इसी तरह हम अन्नी shops की fruits और vegetable की quantity वाले cell ranges को भी नाम दे देते हैं हमने सभी cell ranges को नाम दे दिये हैं अब हम आपको बता देते हैं कि cell range को नाम देने के बाद इसका उप्योग कहां और कैसे होता है इसके लिए हम sheet 2 पर चलेंगे अब यदि हमें यहाँ पर sheet 1 के data में से shop 1 के फलों की quantity का total चाहिए तो उसके लिए हम पहले equal to का sign लगा कर sum formula टाइप करेंगे फिर bracket open करेंगे अब चूंकि हम shop 1 के फलों की quantity वाले cell range को नाम दे चुके हैं तो वो नाम यहाँ पर type करेंगे देखिए हमने जैसे ही shop type किया तो उससे संबंधित list यहाँ पर आ गई है इसमें से shop 1 fruits quantity पर double click करेंगे अब bracket close करेंगे और enter press करेंगे देखिए enter press करते ही sheet 1 के data में से shop 1 के फलों की quantity का टोटल यहाँ पर आ गया है अभी तो यह चोटा सा data है पर कभी कभी data इतना बड़ा होता है कि हमने उस data में कौनसी cell range को क्या नाम दिया वो याद नहीं रहता है तो उसका उपाए भी हम आपको बता देते हैं मान लिजे हमें sheet 1 के data से shop 3 की vegetables की quantity का average चाहिए अब हमने shop 3 की vegetables की quantity वाले cell range को क्या नाम दिया था वो हमें याद नहीं है तो उसके लिए पहले equal to का sign लगा कर average लिखेंगे फिर bracket open करेंगे अब चुंकि हमें cell range का नाम याद नहीं है तो हम formulas tab के defined names block के अंतरगत use in formula option के drop down एर उपन क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही आपने इस particular workbook में जितने भी cell ranges को नाम दिये होंगे वो सभी नाम यहाँ पर आ जाएंगे अब आप जिस भी cell range को formula में उप्यो करना चाहते हैं उसके नाम पर क्लिक कर दें हम shop 3 के vegetables की quantity का average निकालना चाहते हैं तो हम इस menu से shop 3 wage quantity पर क्लिक कर रहे हैं नेम range पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं वो formula में आ गई है अब bracket close करेंगे और enter press करेंगे enter press करते ही हमें average मिल जाएगा अब हम देखते हैं कि किसी name range की सहायता से हम cell range कैसे देख सकते हैं मानली जी हमरे पास एक बड़ा data है जिसमें हमने 50-60 cell ranges को नाम दिया हुआ है अब यदि हम यह भूल गए हैं कि हमने कौन सा नाम किस cell range को दिया था तो उसको डूमने के लिए हम name box के drop down arrow पर क्लिक करेंगे उस पर क्लिक करते ही एक menu open होगा उसमें आप जिस भी नाम पर क्लिक करेंगे तो उससे संबंधित cell range दिखाई पर जाएगी उदारण के लिए हमने shop for fruit quantity पर क्लिक किया तो देखें इस पर क्लिक करते ही हम इस cell range पर आ गए हैं अभी हमने एक ही column के cell range को select करके उन्हें नाम देना सीखा आप चाहें तो अलग-अलग columns के अलग-अलग cells को select करके उन्हें भी नाम दे सकते हैं चले आपको बता देते हैं यह कैसे करते हैं माली जी हमें shop 1,2,3 और 4 से केवल orange के quantity की cell range को नाम देना है तो उसके लिए पहले हम सभी shops के orange के quantity वाले cells को select करेंगे अलग-अलग cells select करने के लिए keyboard में control key press करेंगे और mouse की सहयता से जो भी cell select करना हैं उस पर क्लिक करते जाएंगे यह हमने सभी shops के orange के quantity वाले cell select कर लिए हैं अब formulas tab में आकर define name option पर क्लिक करेंगे फिर open window में name के सामने दिखाई दे रहे box में selected cells को नाम देंगे और फिर ok पर क्लिक करेंगे इसे तरह आप अपने आवशकतानों साथ दूसरे fruits और vegetables की cell range को भी नाम दे सकते हैं अमान लिजे हमें calculate करना है कि सभी shops को मिला कर total कितने oranges हैं तो उसके लिए जहां हमें orange के quantity का टोटल चाहिए वहाँ equal to का sign लगाकर formula टाइप करेंगे इसके बाद cell range का नाम टाइप करेंगे फिर bracket बंद करके enterprise करेंगे enterprise करते ही हमें सभी shops के orange की quantity का सम मिल जाएगा आगे बढ़ते हैं और आपको defined names block के अन्य options की जंकारी दे देते हैं इसके लिए हम sheet 1 पर आ जाते हैं defined names block में आप name manager option देख सकते हैं इसे click करने पर एक window open होगी इसमें आपके द्वारा इस workbook में बनाई गई सभी cell ranges के नाम होंगे इस window में दिखाई दे रहे options की सायता से आप नई cell range को नाम दे सकते हैं पहले से बनाई हुई cell ranges में बदलाव कर सकते हैं या फिर उन्हें delete भी कर सकते हैं चली एक बार संक्षेप में समझ लेते हैं कि यह options कैसे काम करते हैं पहले new option पर click करेंगे इस पर click करते ही यह window आ जाएगी जिससे आप नई cell range को नाम दे सकते हैं नाम कैसे दिया जाता है वो हम इस वीडियो में आपको पहले ही बता चुके हैं आप cancel पर click करके इस window को बंद कर देते हैं window बंद होते ही दुबारा से name manager वाली window दिखेगी इसमें अगला option है add it इस option की सायता से आप पहले से बनाई ही cell ranges में बदलाव कर सकते हैं चलिए आपको एक उधारण देख के समझा देते हैं मालीजे हम shop 1 की vegetable की quantity वाली cell range का नाम और cell range बदलना चाहते हैं तो उसके लिए इस list में दिखाई दे रही shop 1 की vegetable की quantity वाली cell range के नाम पर click करेंगे फिर edit पर click करेंगे edit पर click करते ही यह window आ जाएगी इसमें जो नाम पहले से लिखा हुआ है हम उसे बदल देंगे नाम के बाद cell range बदलने के लिए यहां पर दिखाई दे रहे निशान पर click करें इस पर click करते ही यह window कुछ इस तरह की हो जाएगी अब आपको नई cell range सेलेक्ट करनी है cell range सेलेक्ट करने के बाद दुबारा से इस निशान पर click करें और फिर ok पर click करते ही selected name range का नाम और cell range बदल जाएगे अब इस window के delete option का उप्योग आपको समझा देते हैं उसके लिए आप जिस cell range के नाम को delete करना चाहते हैं इस लिस्ट में से उस नाम को सेलेक्ट करें और फिर delete option पर click करें अब ok पर click करें ok पर click करते ही cell range का नाम delete हो जाएगा ग्रूप option के साहता से आप अपनी worksheet की कई rows और columns का ग्रूप बना सकते हैं उधारन के लिए यदि आपके पास कोई बड़ा data है और आप उसमें अलग-अलग तरह से comparisons करना चाहते हैं तो उन comparisons के लिए आपको हर बार कुछ अलग-अलग columns या rows hide करना होंगे इसमें बार-बार समय भी लगेगा और गलती की संभावना भी रहेगी तो Excel ने इसके लिए बहुत ही अच्छा option दिया है वो है group option जब है आप अपनी worksheet के अलग-अलग rows या columns के group को minimize करके worksheet में आवश्यक जानकारी अच्छे से देखना चाहते हों तो आप इस option का उपयोग कर सकते हैं आसान भाशा में कहा जाए तो grouping हमारी worksheet के data को शिखरता से देखने और सललता से समझने में मदद करता है आएए देखते हैं कैसे यहां हमने एक company के employees द्वारा वर्ष 2017 और 2018 में की गई सभी quarters की sales का data लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं इस table में पहले employee ID है फिर उस employee का नाम है फिर location है यानि इस employee ने कहां काम किया है इसके बाद वर्ष 2017 के पहले quarter यानि January, February और March में की गई sales है फिर इन sales का total है उसके बाद वर्ष 2017 के second, third और fourth quarter की sales भी लिखी हुई है इस table में आप orange color में जो data देख रहे हैं वो सभी quarters में अलग-अलग location में की गई अलग-अलग quarter की sales का total है अब यदि हम इस data में से किनी दो quarters या फिर किनी दो regions की sales का comparison करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले सभी quarters के अलग-अलग group बनाना होंगे ग्रूप बनाने से यह होगा कि हम जिन quarters या location की sales को compare करना चाहते हैं उन्हें छोड़कर बागी quarters के groups को minimize कर देंगे और फिर आसानी से comparison कर पाएंगे तो चलिए पहले हम सभी quarters के group बना लेते हैं पहला group बनाने के लिए हम वर्ष 2017 के जन्वरी, फर्वरी, मार्च और टूटल और फर्स quarter वाले cell को select करेंगे इसके बाद data tab में जाकर group option के drop down arrow पर click करेंगे open हुए menu में से group पर click करेंगे क्लिक करते ही देखिए column D, E, F और G यानि वर्ष 2017 के जन्वरी, फर्वरी, मार्च और टूटल और फर्स quarter वाले cell का एक group बन गया है आप उपर के देख सकते हैं formula bar के नीचे एक line आ गई है इसका मतलब यह है कि इन चारों columns का group बन गया है इसी तरह हम एक एक करके आगे के सभी quarters के अलग अलग group बना लेंगे यह हमने सभी quarters के group बना लिये हैं यहां हम आपको एक बात बता दें कि प्रते quarter के data के बाद हमने एक blank column दिया है जिससे group के उपर जो line आई है वो एक दूसरे के उपर ना चड़ जाए आप देख सकते हैं formula bar के नीचे वाली line से सभी quarters के अलग अलग group दिख रहे हैं आई अब आपको groups बनाने का फायदा बता देते हैं उदारन के लिए हम सभी employees की वर्ष 2017 के first quarter और fourth quarter की sales को compare करना चाहते हैं तो उसके लिए वर्ष 2017 के first और fourth quarter को छोड़कर हम बाकी quarters के groups को minimize कर देते हैं ऐसा करने से हम first quarter और fourth quarter की sales को अच्छे से compare कर पाएंगे group को minimize करने के लिए group की line के आखिर में दिखाई दे रहे minus के निशान पर क्लिक करेंगे पहले हम 2017 के second quarter वाले group को minimize करते हैं यह देखिए हमने 2017 के second quarter वाले group को minimize कर दिया है इसी तरह हम third quarter के group को भी minimize कर देते हैं ऐसा करते ही देखिए 2017 के 1st quarter और 4th quarter के groups पास में आ गए हैं अब इन्हें आसानी से compare किया जा सकता है जिन groups को minimize किया है उन्हें फिर से देखने के लिए आप plus के निशान पर click करके उन्हें maximize कर सकते हैं अब हम 1st 2017 और 2018 के 2nd quarter की cells को आपस में compare करके देखते हैं अब चुंकि हम दोनों वर्षों के 2nd quarter की cells को compare करना चाहते हैं तो इन दोनों quarters के group को छोड़ कर बागी के सभी groups को minimize कर देते हैं ऐसा करते ही देखिए वर्ष 2017 और 2018 के 2nd quarter की groups पास पास आ गए हैं अब इन्हें आसानी से compare किया जा सकता है हम फिर से सभी groups को maximize कर देते हैं यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि अभी जिस तरह हमने सभी quarters के group बनाए इसी तरह हम सभी regions यानि East, West, North, South के भी अलग-अलग groups बना सकते हैं regions के लिए हमें rows के group बनाने होंगे तो चलिए आपको सभी regions की cells के group बना कर बता देते हैं सबसे पहले East region की cells का group बना लेते हैं उसके लिए East region की सभी rows को select करेंगे अब data tab में जाकर group option पर click करेंगे group पर click करते ही देखिए East region की cells का group बन गया है इसी तरह हम बागी के regions का भी group बना लेते हैं ये देखिए हमने groups बना लिये हैं अब अब दारन के लिए हमें East और South regions की cells को कब्देर करना है उसके लिए हम West और North वाले group को minimize कर देते हैं ये देखिए East और South region की cells वाले group बास में आ गये हैं और उन्हें आसाने से compare किया जा सकता है यहां हम आपको एक बात बताना चाहेंगे कि यदि आप columns या rows के बने हुए सभी groups को एक साथ minimize करना चाहते हैं तो यहां 1 पर क्लिक करें और सभी groups को एक साथ maximize करने के लिए 2 पर क्लिक करें तो इसी तरह आप अलग-अलग groups बना कर data को अपनी आवशिक तनुसार देख सकते हैं अब यदि आप इन groups को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए ungroup option का उप्योग करना होगा ग्रूप किये गए data को ungroup करने के लिए ungroup option के drop-down arrow पर क्लिक करें ओपन हुए menu में आपको दो options दिखेंगे ungroup और clear outline किसी एक group को ungroup करने के लिए उस group के सभी columns या rows को select करके ungroup option के drop-down menu में ungroup पर क्लिक करें और यदि आप सभी groups को एक साथ हटाना चाहते हैं इने data को select करें और ungroup option के drop-down menu में clear outline पर क्लिक कर दें देखिए clear outline पर क्लिक करते ही इस sheet से सभी groups remove हो गए हैं यानि हट गए हैं कई बार ऐसा होता है कि हमें excel में महतवपून डेटा रखना होता है और हम चाहते हैं कि कोई भी अंजान व्यक्ति उस excel workbook को ना खूल पाए ऐसे में हम उस workbook को password द्वारा सुरक्षित कर सकते हैं ऐसा करने पर उस workbook को कहीं भी खोलने के लिए और उसमें बदलाव करने के लिए password की आवशक्ता होगी यहां हम आपको एक महतवपून बात बता दें कि इस वीडियो में excel को protect करने का जो तरीका हम आपको बताने वाले हैं उस तरीके से आप ms word और ms powerpoint के लिए भी password set करके उन्हें protect कर सकते हैं तो चलिए पहले देख लेते हैं excel workbook के लिए password कैसे set किया जाता है आप जो workbook protect करना चाहते हैं उसे save as option की सहायता से दोबारा save करना होगा save as के लिए file tab पर क्लिक करेंगे अब save as option पर क्लिक करेंगे browse option पर क्लिक करके open हुई window से वो location चुनेंगे जहां हमें protected workbook को save करना है हम यह workbook desktop पर save करना चाहते हैं तो हमने यहां पर desktop को क्लिक किया अब हम इस workbook का नाम भी बदल देते हैं ताकि हमें भविश्य में पता लग सके कि इस workbook पर password set किया हुआ है हमने पहले वाले नाम के बाद protected लिख दिया है अब चुनकि हम यह चाहते हैं कि यह workbook हमेशा password से ही open और edit हो तो password set करने के लिए इस window में नीचे दिखाई दे रहे tools option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही एक menu open होगा इस menu में से general options पर क्लिक करें जनरल options पर क्लिक करते ही एक छोटी से window open होगी इसमें आप दो तरह के password set कर सकते हैं पहला password to open यानि यह workbook खोलने के लिए password और दूसरा password to modify यानि इस workbook में कोई अगर बदलाव करना है तो उसके लिए password आप चाहें तो यह दोनो password set कर सकते हैं या फिर अपनी आवश्यक्ता नुसार इन में से कऊई एक password भी set कर सकते हैं हम आपको बताना चाहेंगे कि यदे आप password to open या password to modify में Partner से एक ही पासवर्ट set करना चाहते हैं तो इन में से जो भी password set करना चाहते हों, वो लिखने के बाद OK पर क्लिक कर दें, हम ये दोनों password set कर रहे हैं, यहाँ पर हमने दोनों password type कर दिये हैं, आगे बढ़ने से पहले एक खास बात बता दें कि चुकि यहाँ पर password कैसा होना चाहिए, इससे संबंधित कोई rules नहीं दिये हुए हैं, इसलिए आप ये दोनों passwords एक जैसे या फिर अलग-अलग भी बना सकते हैं, अब OK पर क्लिक करेंगे, OK पर क्लिक करने पर पहले password यानि password to open को re-enter करने के लिए कहा जाएगा, तो उसे यहाँ रि-enter करके, यानि फिर से टाइप करके, OK पर क्लिक करें, अब आपको दूसरा password यानि password to modify re-enter करने के लिए कहा जाएगा, ध्यान रखें कि चुंकि हमने workbook को protect करते समय दोनों password डाले थे, तो यहाँ एक-एक करके हमें दोनों password को re-enter करने के लिए कहा गया है, यदि हमने एक ही password डाला होता, तो एक ही window आती, अब यहाँ password to modify टाइप करके, ओके पर क्लिक करें, अब सेव पर क्लिक करें, सेव पर क्लिक करते ही एक नई workbook बन जाएगी, जो की password से protected होगी, अब हम इस workbook को बन कर देते हैं, और desktop पर चल कर नई protected workbook को खुल कर देख लेते हैं, फाइल ओपन करने के लिए हम ने उस पर डबल क्लिक किया, ये देखें फाइल ओपन करने के लिए password माँग रहा है, चुकि हमने दोनों password सेट किये हैं, इसलिए पहले open करने वाला password enter करेंगे, फिर उके पर klik करेंगे उके पर klik करते ही modify करने वाला password डालना होगा यहां पर एक खास बात पर ध्यान दें कि चुणकर हमने workbook protect करते समय दोनों password डाले थे तो यहां एक एक करके हमें दोनों password डालने के लिए कहा गया है यदी एक password डाला होता तो एक ही window आती यहां एक और बात का ध्यान रखें कि यदि आपने workbook को protect करते समय दोनों password डाले हैं या सिर्फ modify वाला password डाला है और आप सिर्फ workbook को देखना चाहते हैं तो read only पर click करके उसे आप सिर्फ देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं और modify वाला password एंटर करके ओके पर click करेंगे देखे दोनों password डालते ही workbook open हो गई है अब यदि आप किसी कारण वर्ष यह password हटाना चाहते हैं तो इस file को दुबारा save as option की साहता से save करना पड़ेगा उसके लिए file टैप पर click करें अब save as option पर click करें browse option की साहता से file को save करने की location चुनेंगे हम desktop चुन रहे हैं चुकि हम password हटा रहे हैं तो file के नाम के पीछे से protected को भी हटा देते हैं अब इस window में tools option पर click करके menu से general options पर click करेंगे इस पर click करते ही एक छोटी window open होगी जिसमें पहले से आपके द्वारा set किये हुए password होगी इन password को delete कर दीजिए फिर ओके पर click करें अब save पर click करें save पर click करते ही एक नई workbook बन जाएगी जो password protected नहीं होगी हम इस workbook को बन करके desktop पर चलते हैं यहां दोनों protected और unprotected files दिखाई दे रही हैं हम unprotected file को खुल कर देख लेते हैं चुकि अब हमें protected file के जरुरत नहीं है इसलिए हम अब इसे delete कर देते हैं indirect formula किसी cell reference के आधार पर जिस cell का reference दिया हुआ है उस cell में लिखी हुई value शो करता है indirect formula तब बहुत उपयोगी होता है जब हमारे पास एक workbook की अलग-अलग sheets में बहुत सारा data हो चलिए पहले हम इस formula को some formula के साथ उपयोग करके देखते हैं इसके लिए हमने example में एक electronic showroom में चार लोगों द्वारा जनवरी से March की वर्ष 2014 से लेकर के 2017 तक की cells का data लिया है इसके लिए हमने हर वर्ष के लिए एक अलग sheet ली है इन tables में आप देख सकते हैं कि हमने data के नीचे उस वर्ष की total cell भी लिखी हुई है यह हर table में आपको total cell लिखी हुई दिख जाएगी यह हम वापस से year 2014 वाली sheet पर आ गए हैं अब यदि हमें वर्ष 2014 की cells का addition करना हैं तो उसके लिए equal to का निशान लगा करके हम sum type करेंगे यहाँ पर suggestion आ गया है sum formula का यही पर double click करके इसको ले लेंगे अब हम जिस range का sum करना हैं उस range को select करेंगे यह हमने range select कर ली है अब bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखे हमें total हुई cell का sum मिल गया है जो हमने यहाँ पर already लिखा हुआ है इसी तरह हमें जिस वर्ष की cell का total चाहिए उस वर्ष की sheet पर जाकर के addition करना होगा अभी तो हमने उदाहरण के लिए एक छोटा सा data लिया है और यहाँ पर sheets भी कम है बड़े data और ज्यादा sheets के साथ काम करने में कठनाई आ सकती है तो इस समस्या का समाधान ये है कि हम indirect formula का उपयोग करें उसके लिए हम एक नई sheet पर चलते हैं अब हम देखते हैं कि यदि हमें इस sheet पर किसी अन्य sheet के data का addition करना हो तो वो कैसे करेंगे उदाहरण के लिए हम वर्ष 2015 की cells का addition करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले year के नीचे जिस sheet पर data है उस sheet का नाम टाइप करेंगे तो ये जिस row में year लिखा है उसके नीचे वाली row में हमने वो sheet का नाम टाइप कर दिया 2015 और अब हम यहाँ पर formula लगाएंगे उसके लिए पहले तो हम लगाएंगे equal to का निशान और उसके बाद type करेंगे sum यहाँ से double click करके formula ले लेंगे और अब यहाँ पर type करेंगे indirect यह देखें यहाँ पर formula का suggestion आ गया है इस पर double click करके इसको ले लेंगे अब हमें reference देना है यानि कौन सी sheet के data पर हम addition perform करना चाहते हैं तो उसके लिए हमने cell A2 select किया क्योंकि A2 में sheet का नाम लिखा हुआ है इसके बाद हम m% का निशान लगाएंगे क्योंकि cell A2 में sheet का जो नाम है वो हमको fixed नहीं रखना है यानि 2015 की जगा कोई और वर्ष भी यहाँ पर हम लिख सकते हैं formula में हमने m% sign का उप्योग इसलिये किया है ताकि हमें सही उत्तर मिले यदि हम यह sign नहीं लगाएंगे तो हमें error मिलेगी अब यहाँ पर हम double inverted comma लगाएंगे इसके बाद हम exclamation mark लगाएंगे यहाँ हम आपको एक महतुपूर्ण बात बता दें कि जब भी Excel के किसी formula में sheet का नाम देंगे तो उसके बाद हमें यह exclamation mark लगाना होता है exclamation mark लगाने के बाद cell range लिखेंगे ध्यान रखें यहाँ हमें सही cell range देनी हैं तो हम एक बार फिर से 2015 पली sheet पर चल कर range देख लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें B3 से लेकर D6 तक टोटल करना है अब हम वापस उस sheet पर आ गए हैं जहाँ पर हमें indirect formula उप्योग करना है यहाँ पर अब हम cell range लिख देंगे B3 colon D6 यह हमने cell range यहाँ पर type कर दी है अब हम double inverted commas का close कर देंगे इसके बाद हम दो बार bracket close करेंगे एक indirect formula के लिए और दूसरा sum formula के लिए अब enterprise करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमें वर्ष 2015 में हुई cell का total मिल गया है अब यदि हम cell A2 में वर्ष बतलते हैं तो यहाँ पर जो sum के value है वो भी change हो जाएगी जैसे यहाँ पर हमने डाला 2016 देखिए जैसे इस cell पर आकर enter किया यहाँ पर sum के value change हो गई है और यह हो गया है 503 अब अगर हम इसको 2017 कर देंगे तो जैसे हम इस cell में click करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर total एक बार फिर से change हो गया है और यहाँ पर इस year की cells का जो total है वो आ गया है अब यदि इसी sheet पर रहते हुए हम यह जानना चाहते हैं कि वर्ष 2017 में maximum cell कितनी हुई तो उसके लिए हम maximum formula के साथ indirect formula का उप्योग करेंगे उसके लिए यहाँ type करेंगे equal to उसके बड़ type करेंगे max यह formula का suggestion यहाँ गया है double click करेंगे अब हम यहाँ पर type करेंगे indirect यानि इस formula के अंदर हम indirect formula लगा रहे हैं और यह जो bracket open हुआ है इसमें हमें reference देना है मतलब कौन सी sheet के data से हम maximum value ढूणना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर a2 cell select कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर sheet का नाम लिखा हुआ है अब हम फिर से n% का sign लगाएंगे क्योंकि sheet का नाम fix नहीं है यह हम change करते रहना चाहते हैं आगे भी हम इसको बदल सकते हैं 2017 की जग़ 14, 15, 16 कुछ भी कर सकते हैं अब हम inverted commas लगाएंगे इसके बाद exclamation mark लगाएंगे क्योंकि जैसा की हमने आपको पहले बताया कि अगर हम formula में sheet का नाम लिख रहे हैं तो उसके लिए हमको यह exclamation mark लगाना होगा इसके बाद हम cell range लिखेंगे यह हम 2017 वाली sheet पर जाकर देख लेते हैं cell range वोई है B3 से D6 तो अब यहां पर आकर के हम cell range लिखतेंगे B3 से D6 अब double inverted commas close करेंगे और उसके बाद फिर से दो brackets लगाएंगे एक indirect formula के लिए और एक maximum formula के लिए और अब enterprise करेंगे यह देखिए यहां पर हमें वर्ष 2017 की जो maximum की हुई cell है वो मिल गई है इसे एक बार 2017 वाली sheet पर चलकर हम re-check कर लेते हैं यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कि जो maximum cell है वो 72 है अब वापस हम पिछली sheet पर चलते हैं जिस तरह से यहां पर हमने maximum cell निकाली उसी तरह से हम minimum cell भी निकाल लेते हैं अब उसके लिए यहां पर हम minimum formula लगाएंगे और उसके साथ indirect formula का उप्योग करेंगे equal to का sign लगाया अब type करेंगे minimum के लिए हमने यह type किया min यह देखिए आपे suggestion आगया है इस list में से इस formula को double click करेंगे और इसके अंदर हम लगाएंगे indirect formula और जैसा कि हमने बाकी जगर किया हुआ है पहले sheet का नाम जहां है वो वाली cell चुनेंगे यानि A2 फिर M% का sign लगाएंगे उसके बाद inverted commas type करेंगे और फिर exclamation mark और उसके बाद हम cell range type कर देंगे जो है B3 से D6 अब inverted commas close करके दो बार bracket को close करेंगे एंटर प्रेस करेंगे ये देखिए हमें 2017 की minimum cell मिल गई है और ऐसे ही हम इसी sheet पर minimum की इस्थान पर average formula लिख कर किसी भी वर्ष की cells का average भी निकाल सकते हैं उसके लिए यहां पर हम equal to का sign लगा कर average formula टाइप करेंगे इसके अंदर वापस से indirect formula लगाएंगे ये a to cell हमने select की उसके बाद एंपरसंट का sign फिर inverted commas और exclamation mark और उसके बाद यहां पर हम लिख देंगे cell range inverted commas close करेंगे दो बार bracket close करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे ये देखिए यहां पर हमें फर्ष 2017 में की गई cell का average मिल गया है चलिए आपको बता देते हैं कि sentence के केवल पहले अक्षर को ही capital letter में कैसे convert करेंगे यहां पर हमने उदारन के तौर पर एक electronic showroom का data लिया है showroom के boss ने अपने किसी employee को कहा कि showroom में जो नए products आए हैं उनकी एक proper list बना कर दो पर यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो data है वो सही तरह से format किया हुआ नहीं है यानि धंक से जमा हुआ नहीं है तो चलिए पहले हम इसे थोड़ा arrange कर लेते हैं और format कर देते हैं यह देखिए यहां पर हमने इस data को format कर दिया है पर यहां पर products का जो description लिखा हुआ है उन सभी में यह जो first letter है वो छोटा है और एक proper report या list में सभी sentences का पहला letter capital होना चाहिए अभिया हमारे उदाहरण में data बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है पर यदि data बहुत बड़ा होता है तो एक एक अक्षर को manually capital करने में बहुत ज्यादा समय लग जाता है और कई बार यह possible भी नहीं होता तो चलिए इसे हम कुछ formula की सहता से करके देखते हैं सबसे पहले हम replace formula का उपयोग करेंगे फिर उसके अंतरकत हम upper और left formula का उपयोग करेंगे तो यहाँ पर equal to का sign लगा करके हम type करेंगे replace यह देखिए यहाँ पर Excel ने हमको formula suggest कर दिया है डबल क्लिक करके यहीं से इसको ले लेंगे bracket में पहला argument है old text तो उसके लिए हम उस text को select करेंगे जिसमें हम replacement करना चाहते हैं तो यह description हमने select कर लिया अब comma लगाने के बाद अगला argument है start number इसका मतलब selected text में कौन से number का अक्षर आप बदलना चाहते हैं हम starting अक्षर जो की T है उसे बदलना चाहते हैं और वो पहले इस्थान पर है इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे one अब फिर से comma लगाएंगे और comma लगाने के बाद जो अगला argument है वो है number of characters यहाँ T से लेकर जितने characters हम replace करना चाहते हैं उतने number यहाँ पर डाल देंगे हम केवल एक ही character जो की T है उसे replace करना चाहते हैं इसलिए यहाँ पर हम one लिख रहे हैं क्योंकि हमको जो letter replace करना है वो केवल एक letter है फिर से comma लगाएंगे अब comma लगाने के बाद जो last argument है वो है new text मतलब वो नया text या अक्षर जो हमें old text के स्थान पर लिखना है तो हम चाहते हैं कि यहाँ पर यह जो small t है उसकी जगह पर capital T आ जाए तो उसके लिए हम यहाँ पर अपर formula लगाएंगे यहाँ पर हम type करेंगे अपर यह देखिए यहाँ पर अपर लिखा हुआ आ गया है यहीं से double click करके इसको ले लेंगे अब bracket में हमको text लिखना है तो हम यहाँ पर left का formula लिखेंगे क्यूंकि हमें description में left side से केवल पहला letter capital करना है तो यहाँ पर हम left का formula लगाएंगे यह हमने type कर दिया left अब left formula में जो पहला argument है वो है text इसके लिए हम फिर से इस description को select करेंगे इसके बाद comma लगाएंगे अब अगला argument है number of characters इसका मतलब यह हुआ कि हम selected text में left side से कितने characters बदलना चाहते हैं चुकि हमको इस selected text में केवल एक ही letter change करना है जो है T इसलिए यहाँ पर फिर हम one type कर देंगे और one type करने के बाद हम तीन बार bracket बंद करेंगे पहले तो यह left formula का bracket हमने close किया दूसरा bracket हमने upper formula का close किया और तीसरा bracket जो हम close करेंगे वो है replace formula का अब हम enter press कर देंगे enter press करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि selected description का जो पहला letter है वो capital हो गया है यह यहाँ पर T छोटा था पर यह यहाँ पर T capital होकर आ गया है यहाँ पर हमारा text बाहर जा रहा है इसलिए हम text को wrap कर देते हैं अब हम यहाँ से corner से नीचे तक की cells में जहां तक हमको description चाहिए वहाँ तक इस formula को copy कर देंगे उसके लिए हमने इसको drag किया यह देखें नीचे तक यह formula copy हो गया है और सभी जो descriptions हैं उसमें पहला letter जो है वो capital हो गया है तो अभी हमने यह जो descriptions बनाए हैं जिसमें हर sentence का पहला letter capital है उन्हें पुराने description की जगह पर लाने के लिए हमें नए descriptions को copy करना होगा तो इसको हम कर लेते हैं copy अब पुराने description वाले column में right click करके past special के अंतरगत values option पर click करना होगा यह देखें यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हर sentence का पहला letter जो है वो capital हो गया है मतलब जो हमने यहाँ से नए description बनाए थे वो copy करके यहाँ पर past किये वो यहाँ past हो गये हैं यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि past special के लिए cut option काम नहीं करता है इसलिए हमने यह जो नए descriptions बनाए थे उनको copy किया था अब यहाँ पर जब वो description past हो गये हैं तो उसके बाद इस extra column में हमने जो descriptions लिखे थे उनको हम delete कर देते हैं तो अब यह देखिए यहाँ पर हमारे product का नाम है और यहाँ जो description है वो सही तरीके से लिखी हुई आ गई है हर sentence का पहला letter यहाँ पर capital है Excel में काम करते समय कई बार हमें sheet में अलग-अलग shapes जैसे की triangle, circle, इत्यादी insert करने के आवशक्ता होती है Excel में insert tab के अंतरगत illustrations block में उपलब the shapes option की सहायता से आप Excel sheet में विभिन प्रकार के shapes insert कर सकते हैं तो चलिए आपको Excel sheet में shapes insert करके बता देते हैं Shape insert करने के लिए पहले insert tab पर click करें अब ribbon में illustrations block के drop down arrow पर click करें और इस menu में दिखाई दे रहे shapes बटन पर click करें open हुए menu में आपको अलग-अलग तरह के shapes नजर आएंगे जैसे की lines, rectangles, basic shapes, block arrows, इत्यादी आपके sheet में जैसा भी data या text हो उसके अनुसार आपको जो भी shape चाहिए वो आप यहां से चुन सकते हैं हम आपको shapes option को बहतर तरीके से समझाने के लिए basic shape इंसर्ट कर रहे हैं यहां से हम triangle इंसर्ट कर रहे हैं यहां पर ISOCELLYS नाम का triangle दिया हुआ है इसको हम select कर रहे हैं शेप चुनने के बाद sheet में जहां भी वो shape ड्रॉ करना चाहते हैं माउस की सहायता से उसे drag कीजिए अभी इस triangle के तीनों sides equal नहीं हैं यदि आप तीनों sides equal करना चाहते हैं तो drag करते समय keyboard में shift key press करके रखिए यह हमने shift key press की है और अब हम इसे drag करेंगे तो यहां आप देख सकते हैं कि triangle shape जो है वो हमने draw कर लिया है shape को resize करने के लिए जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि उसके corner पर mouse ले जाने पर जब यह double sided arrow दिखाई देने लगे तो drag करके जब आप बाहर की तरफ ले जाएंगे तो जो भी image है या shape है वो बड़ा हो जाएगा और जब आप उसे अंदर की तरफ प्रेस करेंगे या drag करेंगे तो वो छोटा हो जाएगा इस तरह से आप इसको resize कर सकते हैं जब भी हम कोई shape insert करते हैं तो उपर format tab दिखाई देने लगता है और जब भी ये format tab दिखाई ना दे रहा हो जैसे कि अभी तो shape पर click करें ऐसा करते ही format tab आ जाएगा इस step के माधियम से shape की पूरी formatting की जा सकती है जैसे shape में अलग-अलग तरह के color कर सकते हैं shape की outline को भी color या design दे सकते हैं shape में shadow effect दे सकते हैं 3D effect दे सकते हैं त्यादी चलिए हम आपको कुछ formatting करके बता देते हैं यहाँ पर जब से पहले है edit shape option इस option की सायता से आप sheet में insert किये गए shape में changes कर सकते हैं इस option पर हमने click किया इस पर click करते ही यह एक menu open हो गया है जिसमें दो options active दिखाई दे रहे हैं पहला है change shapes और दूसरा है edit points हम एक-एक करके दोनों options को समझेंगे पहले हम change shape को समझ लेते हैं change shape पर mouse ले जाते ही यह sub menu open हो जाता है जिसमें भेर सारे shapes आपको नजर आते हैं यदि आप इसमें से किसी भी shape पर click करते हैं तो sheet में अभी जो shape है उसकी जग़ वो नया shape आ जाएगा जैसे कि यहां पर हमने right triangle पर click किया तो यह देखे आइसो सलीज triangle की जग़ पर यह right angle triangle आ गया है edit shape के अंतर का दूसरा option है edit points इस option की सायता से आप shape के आकार में परिवर्दन कर सकते हैं हमने इस option पर click किया click करते ही आप देख सकते हैं कि triangle के हर एक corner पर एक black square जैसा ही निशान आ गया है यदि आप इन पर click करके इनहें कहीं भी drag करेंगे तो यह triangle का आकार पदलेगा यह देखिए हमने जैसे ही इस point पर drag करके इसे click किया और फिर जिस position पर ले जाके छोड़ा shape उसी तरह से change हो गया अब हम Ctrl Z प्रेस करके triangle को पहले जैसा बना देते हैं और आगे के option समझ लेते हैं अगला option है text box यदि आप shape के अंतरगत कोई भी text लिखना चाहते हैं तो इस option की सहायता से आप वो कर सकते हैं इसके लिए text box option पर click करें और फिर shape के अंदर mouse की सहायता से वहां पर एक text box बनाए यह देखिए यहां पर हमने एक text box बना दिया है अब यहां पर आप जो भी चाहें वो लिख सकते हैं यह हमने text box में हमको जो type करना था वो कर दिया है चली अब आगे बढ़ते हैं और formatting के आने option समझ लेते हैं format tab में जो next block है वो है shape styles इस block के अंदर आपको shape के लिए कुछ predefined styles मिलेंगी यहां पर आप देख सकते हैं कि हम जिस भी style पर mouse ले जा रहे हैं यहां sheet में वो style आपको नजर आ जाएगी जैसे कि हम इस style पर mouse ले गए तो आप देख सकते हैं कि नीचे sheet में shape का color भी इस style जैसा ही हो गया है style को confirm करने के लिए आपको style पर click करना पड़ेगा यहां पर दिख रहे drop down arrow पर click करके open हुए theme styles menu में से आप shape के लिए और भी style select कर सकते हैं जैसे कि हमें यह style चाहिए हम इस पर click कर देंगे तो देखिए यहां पर shape पर वो style apply हो गई है shape styles block के अंतरगरत अगला option है shape fill shape fill option के drop down menu से आप shape को अलग-अलग color दे सकते हैं हम इन colors में से इस color को click कर रहे हैं फिर है shape outline option इस option के drop down menu से आप shape को अलग-अलग color के outline दे सकते हैं उसके लिए open हुए menu में से जो भी color आप outline के लिए select करना चाहें उस पर click कर दीजिए देखें जिस color पर हमने click किया हमने black पर click किया तो वो color outline में set हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और shape outline option के अगले sub option को समझ लेते हैं outline की width change करने के लिए shape outline option के drop down menu से weight पर click करेंगे और यहां एक और sub menu open हुआ है इसमें से border की width हम पढ़ा देंगे आप देख सकते हैं नीचे यहां पर भी changes आ रहे हैं जैसे जैसे हम अलग-अलग width की outline पर जा रहे हैं वैसे वैसे changes यहां पर triangle वाले shape में दिखाई दे रहे हैं हमने यह वाली width के outline चुणी इस पर हम click कर देंगे तो यह देखें यहां पर आप देख सकते हैं कि outline जो थी उसकी width पढ़ गई है इसी में weight के नीचे dashes का option मिलता है यह option open हो गया है और यहां से आप border की design चुन सकते हैं यह देखें यह वाली border यहां पर set हो गई है shape styles block में next option है shape effects इस option का उप्योग करके हम shape को ribbon effects दे सकते हैं shape effects को click करने पर एक menu open होगा जिसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे जैसे कि preset shadow reflection इत्यादी और हर option पर mouse ले जाने पर एक sub menu open हो जाता है जिसमें से कि आपको जो भी style चाहिए वो आप चुन सकते हैं या जो भी effect चाहिए वो आप चुन सकते हैं जैसे कि हम पहले option पर mouse ले जाएंगे तो यहां पर देखिए एक sub menu open हो गया है यहां पर हमने इस पर click किया तो देखिए वो changes आपको यहां पर भी दिखाई दे रहे हैं इसी तरह से अगर आप shadow effects में जाएंगे तो यहां से आप जो भी shadow effect चुनेंगे वो आपको यहां पर नजर आएगा यहां पर देखिए यह shadow नजर आ रही है इसी तरह से इसमें और भी बहुत सारे options हैं आपको अगर reflection चाहिए तो आप वो भी चुन सकते हैं यह नीचे देखिए इसका reflection दिखाई दे रहा है आपको यह glow करता हुआ चाहिए तो आप इसमें से glow variations में से कोई भी option चुन सकते हैं अभी हम इसको नई चुन रहे हैं इसी तरह से आप soft edges, bevel, 3D rotation इन सब का उपयोग कर सकते हैं अभी हमने जो भी effects इस shape पर दिये थे उन सभी को हम Ctrl Z प्रेस करके हटा रहे हैं यह AK करके हमने सारे effects हटा दिये हैं और यह हमारा जो shape है वो वापस पहले जैसा हो गया है अब format tab का next block है word art styles इस block में दिखाई दे रहे options की सहायता से आप shape के अंदर लिखे text को अलग-अलग style, color और border दे सकते हैं इस block के पहले option में कुछ predefined text styles दी हुई हैं यहाँ पर यह जो box है वो white दिख रहा है करके no fin choose करके हम इसको भी बाकी जो triangle का color है उसी color का कर लेते हैं अब इस block के पहले option में जो कुछ predefined text styles दी हुई हैं हम उनको use करके देखते हैं उसके लिए हमको पहले text को select करना होगा यह हमने text को select कर लिया अब हम जिस भी style पर click करेंगे text उसी style का हो जाएगा यहां drop down arrow से आप कुछ और styles चुन सकते हैं यह हमने इस style को select किया और उस पर click कर दिया तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे जो text की style है वो उसी तरह की हो गई है अब हम आगे बढ़ते हैं और word art styles block के अन्य options देख लेते हैं इस block में next option है text fill इसे click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे इनकी सहायता से आप text को अलग-अलग color या effects दे सकते हैं उसके लिए पहले text को select कर लें और उसके बाद यहां से आप text का color change कर सकते हैं फिर block में next option है text outline इस option की सहायता से आप text की outline को अलग-अलग color या effect दे सकते हैं इस तरह से इसके बाद इस block में last option है text effects इसे click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको अलग-अलग तरह के effects दिखाई देंगे जैसे कि shadow, reflection, glow, इत्यादी इन effects के भी sub menu हैं जैसे ही आप इसमें से किसी option पर जाएंगे उसके sub menu आपको side में open हुए दिखाई देंगे जैसे कि हमने shadow पर click किया और इसके sub menu में से हम जो भी shadow option चुनेंगे वो हमारी text पर apply हो जाएगी यह देखिए अब आगे बढ़ते हुर आपको format tab के options के बारे में बता देते हैं पर इन options को समझाने से पहले हम sheet में एक दो shapes और insert कर लेते हैं और इस text को यहां से हटा देते हैं जिससे कि हमें आगे के options अच्छे से समझ में आ जाएं यह देखिए यहां पर हमने कुछ और shapes इंसर्ट कर लिये हैं ट्राइंगल के अलावा यहां पर हमने एक rectangle लिया है एक circle लिया है और इनके जो colors है वो change कर दिये हैं ताकि यहां पर आपको वो अलग-अलग अच्छे से दिखाई दें format tab में next block है arrange इस block के options का उप्योग करके आप sheet में inserted shapes को व्यवस्थित क्रम में ला सकते हैं जैसे कि अभी जो triangle है वो rectangle और circle shape के पीछे है और हम इसे आगे लाना चाहते हैं तो उसके लिए हम triangle को select करेंगे और अगर हम format tab में bring forward के drop down menu में से bring forward पर click करेंगे तो triangle, cable, rectangle के आगे आएगा ऐसे लिए हुआ क्योंकि हमने सबसे पहले triangle shape insert किया था उसके बाद rectangle और last में circle तो bring forward को click करने पर triangle के वल rectangle के उपर आया है वो अभी भी circle के पीछे है यदि हम triangle को rectangle और circle दोनों के उपर लाना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहां से bring to front option पर click करेंगे यह देखे इस पर click करते ही triangle सबसे उपर आगया है ऐसे ही यदि हम send backward के drop down menu में से send backward पर click करेंगे तो triangle केवल circle के पीछे जाएगा यह अभी भी rectangle के आगे है पर यदि हम यहां से send to back पर click करेंगे तो triangle सबसे पीछे चला जाएगा देखे अब यह circle और rectangle दोनों के पीछे है अब चलिए हम इन shapes को सही से arrange करके आगे के option समझ लेते हैं हमने इन shapes को arrange कर लिया यहां पर हम triangle भी देख सकते हैं rectangle भी और circle भी अब इस block में next option है selection pane इस पर click करने पर एक side pan open होगी इसमें आपको sheet में inserted shapes की list दिखाई पड़ेगी आपको हर shape के सामने एक आख का icon बना हुआ दिखाई देगा जिसकी सायता से आप किसी भी shape को hide कर सकते हैं या फिर दिखा सकते हैं जैसे हमने rectangle shape के सामने दिखाई दे रहे आख वाले icon पर click किया तो देखिए यहां से जो rectangle है वो गयब हो गया है वो दिखाई नहीं दे रहा है वो hide हो गया है और यहां पर rectangle shape के नाम के सामने वाला जो icon था आख का उसकी जगह पर एक dash आ गया है अगर हम इस dash पर दुबारा click करेंगे तो rectangle shape यहां पर वापस आ जाएगा अब हम इस selection pen को close कर देते हैं orange block में next option है group अभी यह option active नहीं है इस option को उप्योग करने के लिए पहले हम हमारे यह जितने भी shapes हैं इन सभी को एक साथ select कर लेंगे उसके लिए हम control की press करेंगे और हर shape पे click करते हुए तीनो shapes को हम select कर लेंगे अब यह देखिए तीनो shapes को select करते ही यहां पर group वाला जो option है वो active हो गया है इस पर click करेंगे इसमें पहला option है group इस पर click कर देंगे group option पर click करते ही यह जितने भी selected shapes थे वो group हो जाएंगे इसका मतलब यह हुआ कि इन तीनो shapes का एक group बन गया है अब यह तीन अलग-अलग shapes ना होकरके एक shape बन गये हैं अब इसको अगर हम move भी कर रहे हैं तो यह एक साथ move हो रहे हैं अगर हम कोई formatting भी करेंगे तो उसमें भी माली जे हमने कोई color fill किया तो तीनों में एक सरी का color fill हो जाएगा क्योंकि अब यह एक shape की तरह काम कर रहा है पर अगर इस पूरे group में से हमको किसी particular shape को customize करना है या एक shape को move करना है उसकी जगह बदलना है तो उसके लिए हम उस shape पर click कर देंगे यह हमने circle पर click किया तो अब यह circle select हो गया है अब अगर हम इसको click करके move करेंगे तो यह कहीं भी move किया जा सकता है इसमें अगर हमको कोई color fill करना हो तो हम भी कर सकते हैं तो इस तरह से group के अंदर से भी अगर हमको किसी एक particular shape को customize करना है या उसको कहीं move करना है तो उसको select करके हम ऐसा कर सकते हैं जैसे हमने बाहर कहीं भी click किया और अब वापस अगर हम इसको move करते हैं तो यह पूरा group की तरह ही move होगा हम circle को select करके वापस इसको इसकी पूरानी position पर ले आते हैं अब अगर हमको यह grouping खतम करनी है सारे shapes को ungroup करना है वापस से तो उसके लिए इस group को select करके format tab में हम वापस से जाएंगे arrange block के group option पर यहाँ पर देखिए ungroup option active दिख रहा है इस पर click कर देंगे अब यह जो सारे shapes हैं यह अलग-अलग हो गए हैं अब अगर हम move करेंगे तो जिस shape पर हम click करेंगे केवल वही shape move होगा Orange block का आखिरी option है rotate इस option में इसके menu में दिखाई दे रहे options की साहता से हम shapes को 90 degree right या left rotate कर सकते हैं या फिर vertically या horizontally भी rotate कर सकते हैं या flip कर सकते हैं यहां पर हमने triangle को select करके रखा हुआ है और जैसे हमने rotate right 90 degree पर click किया तो यह देखिए यह जो हमारा triangle था वो rotate हो गया है इसे हम वापस से पहले जैसा कर लेते हैं इस block में आखिरी option है size इसके अंदर दो options है shape height और shape width इन options की सहता से आप shapes की height और width change कर सकते हैं इन दोनों में आपको up arrow और down arrow मिलते हैं जिसकी मदद से आप height और width बढ़ा सकते हैं यह देखिए हमने shape height वाले box में दिखाई दे रहे आप arrow की मदद से shape की height बढ़ा दी आप sheet पर देख सकते हैं triangle shape जो अभी हमने select करके रखा है उसकी height बढ़ती जा रही है कम करना है तो down arrow पर click करते जाएं तो यह देखिए इसकी height कम होती जा रही है इसी तरह से आप चाहें तो इसकी width भी बढ़ा या घटा सकते हैं height और width कम या ज्यादा करने का एक और तरीका है जिस भी shape की आपको height या width घटानी या बढ़ानी है उस shape को select कर ले इस बार हम rectangle को select कर रहे हैं और shape height तथा shape width वाले box में click करके अपने अनुसार आप manually height और width यहां पर type कर सकते हैं जैसे 1.58 की जगह पर हमने इसको कर दिया 3 और यहां पर width हमने कर दी 4 यह देखिए rectangle की जो height और width है वो change हो गई है तो इस तरह से आप shape height और shape width में इन arrows की मदद से या फिर manually number डाल करके भी किसी भी shape की height या फिर width चेंज कर सकते हैं यदि आप किसी shape को delete करना चाहते हैं तो उस shape पर click करके keyboard में delete की press कर दीजिए यह देखिए हमने आप पर rectangle को select करके रखा है जैसे delete की हमने press की यहां से rectangle shape delete हो गया है स्मार्ट आर्ट एक तरह का visual presentation है जो data को समझने में मदद करता है उदारन के लिए आपको कुछ ऐसी चीज समझानी हो जिसके बहुत सारे प्रकार हो और फिर उनके भी अलग-अलग प्रकार हो तो आप smart art की मदद से उसे अच्छे से दर्शा सकते हैं चलिए हम आपको एक उदारन देकर समझा देते हैं उदारन के लिए एक electronic showroom के employee को कहा गया कि showroom में जितने भी products हैं उनकी list साथ ही उन सभी products की एक graphical list भी बना कर दो employee ने products की list तो बना ली जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें product का नाम, product का type और उस product के कितने pieces stock में हैं ये सब लिखा हुआ है चलिए अब smart art की साहता से एक graphical list भी बना लेते हैं स्मार्ट डालने के लिए insert टैब पर क्लिक करें अब यहाँ दिखाई पढ़ रहे options में से illustrations के drop down arrow पर क्लिक करें और यहाँ से smart art पर क्लिक करें यह देखे smart art graphic का dialogue box open हो गया है इसमें कई तरह के smart art मिलेंगे जैसे कि list, process, cycle, hierarchy, इत्यादी इन में से आप जिस भी smart art पर क्लिक करेंगे उसके अलग-अलग patterns आपको यहाँ पर दिखाई देंगे यह जैसे हमने list पर क्लिक किया तो उसके यहाँ पर अलग-अलग patterns दिखाई दे रहे हैं यह process के लिए, यह cycle के लिए, इस तरह से hierarchy पर हमने क्लिक किया तो यह देखिए यहाँ पर hierarchy के कई सारे patterns दिखाई दे रहे हैं इसमें से आप अपने अनुसार कोई सा भी pattern चुन सकते हैं हम hierarchy में basic block list pattern चुन रहे हैं यह देखिए यहाँ पर यह आपको नजर आ रहा है अब हम OK पर क्लिक कर देंगे OK पर क्लिक करते ही देखिए यह smart art यहाँ पर आ गया है अब इसमें text की जगह आप जो चाहे वो type कर सकते हैं हमारे पास यहाँ पर list है तो हम इस list के अनुसार इस smart art को edit करते हैं चुनकि हम अलग-अलग products और उनकी detail पर आधारित smart art बना रहे हैं इसलिए पहले box में heading के तौर पर हम यहाँ पर type करेंगे product अब हमें products के नाम लिखने हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 5 products इस list में हैं पर smart art में product के नीचे केवल यह 4 boxes हैं तो smart art में एक और box जोडने के लिए पहले product वाले box पर click करेंगे फिर उपर left side में दिखाई दे रहे add shape option के drop down arrow पर click करेंगे open हुए menu में से add assistant option पर click करें यह देखे add assistant option पर click करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं smart art में product के नीचे एक और box जुड़ गया है अब हम इन सभी boxes में एक एक करके click करते जाएंगे और products के नाम लिख देगे यह देखे हमने product के नीचे दिखाई दे रहे यह जो 500 boxes थे उसमें अलग अलग products के नाम लिख दिये हैं अब हमें इन सभी product के types लिखने हैं जैसा कि आप यहाँ पर list में देख सकते हैं कि हर product के दो types हैं तो उसके लिए हमें हर product के नीचे दो-दो boxes चोड़ने होंगे जिसमें कि हम उनका type लिख सकें इससे पहले हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि smart art से संबंदित सभी options design tab और format tab में मिलते हैं जब तक आप इस smart art पर हैं तब तक यह जो tabs हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे पर अगर बाहर कहीं click हो गया तो फिर आप यह देखिए home tab पर आ जाएंगे अगर कभी काम करते करते ऐसा हो जाए तो वापस से design tab और format tab को enable करने के लिए smart art के किसी भी box पर click कर दें यह देखिए इस पर click करते ही design tab और format tab वापस से आ गए हैं अब यहाँ पर जो अलग-अलग यह हमारे 5 products हैं इनके जो दो-दो types हैं उनके लिए हमको दो-दो boxes add करना हैं उसके लिए television वाले box पर click करके जैसा कि हमने आपको पहले बताया था add shape option के drop down arrow पर click करें और यहाँ पर open हुए menu में से add shape below इस option पर click करके यह television वाले box के नीचे हमने एक box जोड लिया है अब चुकि television के दो types हैं इसलिए हमको एक और box add करना हैं तो उसके लिए फिर से हम television वाले box पर click करेंगे add shape के drop down arrow पर जाएंगे और एक बार फिर से add shape below पर click कर देंगे यह देखिए television के नीचे यहाँ पर दो boxes जुड़ गए हैं अब इन दोनो boxes में हम television के type लिख देंगे जिस तरह से हमने television वाले box के नीचे दो boxes add करके उसमें television के दोनो types लिखे हैं उसी तरह से अब हम सब यी boxes के नीचे इस तरह से दो-Doo boxes add कर देंगे और उनके टाइप्स उसमें लिख देंगे यह देखिये यहां पर हमने पांचों products और हर product के नीचे उसके जो दो types थे वो लिख दिये हैं अब जिस तरह से हमने product के type लिखे हैं, उसी तरह से हर एक product के type के नीचे उसके कितने pieces stock में हैं, उसकी quantity हमको लिखना है, उसके लिए हमको product के type के नीचे वापस से एक box की जरुवत होगी, तो जिस तरह से आपको box add करना बताया था, उसी तरह से add shape में जाकर के, हर product के लिए इसी तरह से एक-एक box add करते जाएं, यहाँ पर हमने LCD और LED दोनों के लिए एक-एक box add कर लिया है, और अब हम इसमें इसकी quantity लिख देंगे, LCD के 10 pieces हैं और LED के 30 pieces हैं, यहाँ पर हमने लिख दिया 10 और यहाँ पर लिख दिया 30, अब बस इसी तरह से बाकी सारे products के जो type हैं, उनके कितनी pieces हैं, वो भी हम एक-एक box जोड करके यहाँ पर लिखते जाएंगे, यह देखिए, यहाँ पर हमने हर product की कितनी quantity है, वो उसके नीचे box में लिख दी है, यह तो हमारे पास जो list थी, उस पर आधारित हमने smart art बना लिया है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको smart art को customize करना, जैसे कि उसका color बदलना, layout change करना त्यादी बता देते हैं, डिजाइन टैब में दिखाई दे रहे, text pen option से आप smart art में text insert कर सकते हैं, इसके लिए इस option पर क्लिक करें, यह देखिए यहाँ पर text pen open हो गई है, इसमें पहले से ही inserted boxes में जो text type किया हुआ है, वो यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पर smart art की heading है product, उसके नीचे product का नाम है television, उसके नीचे उसका type है LCD, उसके नीचे उसकी quantity है, इसी तरह से सारे boxes में जो text लिखा हुआ है, वो यहाँ पर नजर आ रहा है, इसके मदद से हम smart art में लिखे हुए text में changes कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर LCD की जगह हम चाहते हैं कि LCD TV लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम change कर देंगे, और जैसे हमने यहाँ पर change किया, आप देख सकते हैं smart art के इस box में भी change हो गया है, यहाँ पर भी LCD TV लिखा हुआ आ गया है, अब चलिए इस cross के रिशान पर click करके हम इस pen को close कर द देते हैं, यहाँ पर आपको option मिलता है right to left, इसकी साहता से आप smart art के layout को right to left या left to right direction में दर्शा सकते हैं, जैसे अभी देख सकते हैं कि television, फिर उसके type, उसकी quantity और air conditioner ये इधर left side में है, refrigerator, इधर washing machine ये right side में है, अब जैसे हम इस option पर click करेंगे तो ये right वाला पूरा part left में आ जाएगा और left वाला पूरा part right में आ जाएगा, ये हमने इस पर click किया, अब ये देखिए पूरा की पूरा smart art flip हो गया है, ये left वाला side पूरा इधर right में आ गया है और right वाला side पूरा left में चला गया है, इसे वा किसी भी box पर पहले क्लिक करना होगा जैसे हमने यहाँ पर इस पर क्लिक किया और अब एक बार फिर से right to left option पर क्लिक कर दिया तो देखिए यह वापस से पहले जैसा हो गया है फिर से television air conditioner ये left side में आ गए है refrigerator washing machine right side में चले गए अब यहाँ move up और move down option की सहायता से किसी भी box का serial number चेंज किया जा सकता है इसे बहतर तरीके से समझने के लिए हम text pen को फिर खोल लेते हैं यहाँ से आप किसी भी text का serial number चेंज कर सकते हैं जैसे कि हमने यहाँ से LCD TV को सेलेक्ट किया और जैसे हमने इसको सेलेक्ट किया यहाँ पर देखिए उपर move down वाला जो option है वो active हो गया है अब अगर हम इसको नीचे लाना चाहते हैं और LED को उपर लाना चाहते हैं तो इस पर click करते से ही यह serial number चेंज हो जाएगा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर LED उपर आ गया LCD TV नीचे चला गया और यही जो change है वो यहाँ पर smart art के अंदर भी हो गया है आप चाहें तो यह वाला चेंज smart art के साहता से भी कर सकते हैं अभी यहाँ पर LCD TV जो है वो selected है अब अगर हम move up करेंगे तो यह वापस अपनी जगह पर आ जाएगा यह देखिए LCD TV पहले आ गया है LED बाद में चला गया है और वो change आप यहाँ पर text pen में भी देख सकते हैं अब हम design tab के आन्य options देख लेते हैं design tab के layouts block में दिख रहे options की साहता से आप smart art का layout change कर सकते हैं देखिए जिस भी layout पर हम mouse ले जा रहे हैं उसका preview हमें नीचे दिखाई दे रहा है अगर आपको और layouts देखने हैं तो यह drop down एरो पर जाकर के आप और layouts देख सकते हैं इसमें से आपको जो भी layout चाहिए हो उस पर आप click कर सकते हैं यह देखिए click करते ही वो वाला layout यहाँ पर set हो जाएगा हम इसे undo करके वापस पुरानी सिति में ले आते हैं अगर आप smart art का color change करना चाहते हैं उसके लिए change colors के drop down arrow पर click करें यहाँ पर यह अलग-अलग color schemes दी हुई हैं जिस भी color scheme पर आप mouse ले जाएंगे उसके हिसाब से नीचे भी changes होते जाएंगे इस में से कोई भी color scheme आप चुन सकते हैं और जो भी color scheme आपको set करना हो उस पर जाकर click कर दें यह देखिए हमने जो color select किया color scheme select की वो यहाँ पर smart art में set हो गई है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर heading के लिए अलग color है main heading इस color में है फिर जो भी products के नाम है वो सब yellow में दिखाई दे रहे हैं products के जो type है वो blue में दिखाई दे रहे हैं और जो quantity है वो green में दिखाई दे रहे हैं तो अब इस smart art को समझना और ज्यादा आसान हो जाता है smart art style की मदद से आप smart art की style change कर सकते हैं यह देखें यहाँ पर कुछ styles दी हुई हैं जैसे जैसे हम अलग-अलग style पर mouse ले जाएंगे वैसे वैसे आप देख सकते हैं नीचे आपके smart art में भी आपको वो अंतर नजर आएगा वो changes आप यहाँ पर देख पाएंगे इसमें से जो भी style आपको अच्छी लगे वो आप चुन सकते हैं हम 3D में यह polished वाली जो style है वो चुन रहे हैं यह देखिए अब यह style हमारे smart art पर set हो गई है अब अगर आप smart art पर की गई पूरी formatting खटाना चाहते हैं तो उसके लिए reset graphic option पर जाएं और click कर देखिए यह देखिए सारी formatting यहाँ पर से हट गई है सबसब पहले समझते हैं कि macro क्या होता है कई बार हमें Excel में काम करते समय एक ही प्रक्रिया को बार बार दोहराना पड़ता है जिससे हमारा काफी समय व्यर्थ होता है इस problem को solve करने के लिए हम macros record करके उसे उप्योग कर सकते हैं Macro आपके द्वारा लिखे गए text और action को record करता जाता है और फिर एक click पर उसी text और action को वैसे के वैसे Excel sheet पर पेस्ट कर देता है Macro record करना तब उप्योगी होता है जब आपका data बहुत बड़ा हो और आपको एक ही जैसा काम बार बार करना पड़ता हो यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि इस से पहले हम MS Word में Macro से संबंधित वीडियो बना चुके हैं जो आपको हमारे channel की MS Word 2016 की playlist में मिलेगी तो चलिए आज Excel में Macro record करके देखते हैं मान लेजे हम एक company में काम करते हैं और हमें बीते एक वर्ष की monthly progress report बना कर boss को देनी है यहां हमने इस report का format बनाया हुआ है इसमें सबसे पहले employee ID है फिर employee का नाम है इसके पात उस employee ने कौन से region में काम किया है उस region का नाम है फिर उसने कौन सा product बेचा है वो नाम है कितना बेचा है वो quantity है product के पर पीस का price है और आखिर में total cells का column है इस format में हम total cells वाले column में total cell calculate करने के लिए formula लगा देते हैं ताकि हम प्रतिमा केवल product की quantity और price एंटर करें और total cells का amount अपने आप calculate हो जाए formula लगाने के लिए equal to का sign लगाएंगे फिर quantity वाला cell select करेंगे फिर multiplication का sign लगाएंगे और बाद में price वाले cell पर click कर देंगे अब एंटर प्रेस करेंगे फिलाल यहां कोई data दिखाई नहीं पढ़ रहा है क्योंकि हमने product quantity और price में कुछ भी नहीं लिखा है जैसे ही हम quantity और price वाले column में कोई value डालेंगे यहां पर अपने आप total cell amount आ जाएगा इस formula को drag करके नीचे वाले cells में copy कर देते हैं और इस sheet को rename करके format नाम दे देते हैं अब जब भी इस format की जरूरत होगी हम इसके duplicate sheet बना के उसका उप्योग कर सकते हैं हम 2019 के जनवरी महिने के लिए इस format की एक duplicate sheet बना लेते हैं duplicate copy बनाने के लिए format वाली sheet पर right click करें फिर open हुए menu में से move और copy पर click करें यहां पर create a copy के आगे दिखाई दे रहे check box पर click करें फिर ok पर click कर दें ok पर click करते ही format sheet की एक copy बन जाएगी हम इसे January 2019 नाम दे देते हैं इस sheet में employees का जनवरी महा का data फिल करेंगे देखिए हमने सभी employees द्वारा बेचेगाए products के नाम, quantity और price लिख दिये हैं और यहां sales का total भी आ गया है इसे तरह हमने बाकी के महिनों के लिए भी duplicate copy बनाकर उनमें data फिल कर दिया है हमने यह report बनाकर boss को दी तो boss ने हमें इस report में कुछ और information जोडने के लिए कहा जैसे कि इस sheet में total कितने products बेचे गए हैं वो लिखा होना चाहिए total sales amount का sum लिखा होना चाहिए साथ ही total sales amount में सबसे ज्यादा sales कितने amount की हुई है वो लिखा हुआ होना चाहिए और total sales का average लिखा होना चाहिए अब यदि हम हर महिने के लिए ये calculation manually करेंगे तो काफी समय लगेगा तो ऐसे में हम एक बार एक महा की report बनाते समय macro record कर लेंगे फिर सभी महिनों की sheet में उस macro का उपयोग करेंगे इससे हमारा काफी समय बचेगा तो चलिए macro record करते हैं उसके लिए view tap पर क्लिक करेंगे यहां पर macros option के drop down arrow पर क्लिक करेंगे फिर open हुए menu में से record macros option पर क्लिक करेंगे record macros पर क्लिक करते ही देखिए ये window आई है आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि यदि इस window के स्थान पर आपके excel sheet में visual basic की coding वाली window open हो रही है तो उसके लिए आपको excel की settings में कुछ बदलाव करने होंगे वो बदलाव कैसे करने है हम इस वीडियो में आगे बताएंगे यहां पर macro name वाले box के नीचे आपको record किये जाने वाले macro का नाम डालना होगा हमने लिखा cells report यहां हम आपको बता दें कि macro के नाम में space की जगर हमें underscore लगाना होता है macro के नाम के नीचे हम जो macro बना रहे हैं उसे भविश्य में उप्योग करने हैं तो हम shortcut key बना सकते हैं जैट तक कोई alphabet लिखना होता है हमने यहां पर type कर दिया है के तो अब हमारी shortcut key हो गई है control-K इसके बाद store macro in option है यानि आप macro को कहां store करना चाहते हैं यह select करने के लिए हम इस option के नीचे दिखाई दे रहे box के drop down arrow पर click करेंगे open हुए menu में आपको तीन options दिखाई देंगे यदि आप this workbook को selected रहने देते हैं तो macro केवल इसी workbook में उप्योग कर सकते हैं यदि आप new workbook सेलेक करते हैं तो macro को नई workbook में उप्योग कर पाएंगे और यदि आप personal macro workbook सेलेक करते हैं तो आप इस macro को सभी workbook पर उप्योग कर पाएंगे हम personal macro workbook option पर क्लिक कर रहे हैं अब okay पर क्लिक करेंगे ओके पर क्लिक करते ही विंडो बंद हो जाएगी और macro record होना शुरू हो जाएगा यहाँ नीचे की तरफ आप stop का बटन देख सकते हैं इसका मतलब है कि macro record हो रहा है अब हम अपनी sheet में calculation कर लेते हैं पहले हम total कितनी product बेचे गए उसका sum calculate करते हैं इसके लिए हमने equal to का sign लगा कर sum formula टाइप किया फिर bracket open करके product की quantity वाली रेंच सिलक की और bracket बन करके enterprise कर दिया यह देखिए हमें total बेचे गए products की quantity मिल गई है अब हम इस cell को थोड़ा format कर देते हैं जिससे यह अलग ही highlight हो जाएगी हमने इस cell में background color दे दिया है और साथ ही value को bold करके font size बढ़ा दी है इसी तरह total cells amount का भी sum निकाल लेते हैं यह देखिए total cells की sum दे आ गई है अब हम total cells का maximum और average calculate कर लेते हैं यह आप देख सकते हैं हमने maximum cells और average cells के लिए headings बना ली है जिससे वे highlight हो जाएं अब पहले maximum cells calculate करते हैं उसके लिए equal to का निशान लगाएंगे फिर max type करेंगे और bracket open करेंगे फिर total cells वाली range select करके bracket बन कर देंगे और enterprise करेंगे हमें maximum cells मिल गई हैं इसी तरह हम total cells का average भी calculate कर लेते हैं हमने सभी calculations करते हुए macro record कर लिया है अब macro को save कर लेते हैं उसके लिए या तो यहां नीचे दिखाई दे रहे stop option पर click करें या फिर view tab में आकर macro option के drop down menu से stop recording option पर click करें ऐसा करते ही macro save हो जाएगा अब macro को run करके देखते हैं उसके लिए February 2019 वाली sheet पर चलते हैं यह हम February 2019 वाली sheet पर आ गये हैं macro को run करने के दो तरीके होते हैं पहला shortcut की press करके macro run करें ऐसा करने पर यह देखिए sheet में calculation होकर आ गया है अब ctrl z press करके sheet को वापस पहले वाली स्थिति में ले आते हैं दूसरा तरीका है view tab के अंतरगत macros option के drop down menu से view macros पर क्लिक करें फिर open हुई window में record किये हुए macro के नाम पर क्लिक करने के बाद run पर क्लिक कर दें यह देखिए run पर क्लिक करते ही हमारे द्वारा macro में record किये हुए जो formulas हैं वो execute हो जाएंगे और चुटकियों में नए महिने की report ready हो जाएगी इसी तरह आप भी बड़े data में बार-बार calculation formatting इत्यादी करने के लिए macro record करके अपना बहुत सा समय बचा सकते हैं आज का अध्याय समात करने से पहले हम आपको एक महतवपून जानकारी देना चाहेंगे यदि आपके MS Excel में macro नहीं चल रहा है या फिर वीजुल बेसिक की कोडिंग वाली विंडो आ रही है तो आपको macro record करने से पहले Excel की settings में कुछ पदलाव करने होंगी उसके लिए file tab पर क्लिक करें यहां पर options पर क्लिक करें अब trust center पर क्लिक करें trust center पर क्लिक करने के बाद यह window दिखेगी यहां पर trust center settings पर क्लिक करें trust center settings पर क्लिक करते ही यह options दिखाई देंगे यहां पर macro settings पर क्लिक करें Macro Settings में Enable All Macros option के आगे दिखाई दे रहे बटन पर क्लिक करें. इसके बाद OK पर क्लिक करें. एक बार फिर OK पर क्लिक करें. OK पर क्लिक करते ही Settings सेव हो जाएंगी. अब आप Macro Record कर सकते हैं. Screenshot किसी भी screen को capture करने का बहुत सरल और तेज तरीका है. कभी-कभी हमें Excel में काम करते समय अपने computer पर खुली हुई आनने किसी window, document, website, picture, इत्यादी का screenshot इंसर्ट करने के आवशिक्ता होती है. ऐसे में या तो हम पहले उस window का screenshot लेकर उसे save करें, या फिर हम सीधे ही Excel द्वारा screenshot इंसर्ट कर लें. चलिए आपको बता देते हैं कि Excel में screenshot कैसे insert किया जाता है. Excel में कोई भी snapshot insert करने के लिए insert tab पर क्लिक करें, यहां दिखाई दे रहे options में से, यहां illustrations option के drop-down arrow पर क्लिक करें, और यहां पर दिखाई दे रहे options में से screenshot option पर क्लिक करें. अब यहां पर नीचे आपको option मिलता है screen clipping. अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, तो जो भी window खुली होगी, वहां से यह आपको screen को clip करने का option प्रोवाइड करता है. चुकि यहां पर केवल desktop है, तो अगर हम click करके mouse को drag करना शुरू करेंगे, तो यहां से यह जितना भी हम part select करेंगे, उतना clip होकर के snapshot के रूप में आ जाएगा. यह देखे इस तरह से, पर अगर आपको कोई particular screen का screenshot लेना हो, तो उसके लिए आपको वो वाली screen या वो वाली window खोल करके रखना होगी. पहले हम जिन भी screens का shot लेना चाहते हैं, वो screen खोल लेते हैं. मालिय जीए हमको कुछ pictures के snapshot चाहिए, तो पहले हम उन windows को खोल लेते हैं. अब यहां से जिन जिन pictures के snapshot चाहिए, हम उनको खोल लेते हैं. एक बात का ध्यान यहां पर रखिएगा, कि आपको screen को खुला ही रखना है. यह हमने कुछ screens खोल ली हैं, जो हमको snapshot के रूप में चाहिए. अब हम वापस Excel sheet पर चलते हैं. Insert tab में जाएंगे, illustrations वाले drop down arrow पर जाकर के screenshot पर क्लिक करेंगे. अब देखिए, जैसे हमने यहां पर क्लिक किया, तो जो भी windows खुली हुई है, available windows option के अंतरगर्थ, यह वो सारी windows दिखा देता है. अब इसमें से आपको जस भी window का screenshot चाहिए, उस पर आप क्लिक कर दें. यहां पर आप देख सकते हैं, वो screenshot एक्सल की sheet पर आ गया है. जैसा कि हमने अभी आपको पहले बताया, कि एक बात का ध्यान हमेशा रखना है, कि जो भी windows आप खुलेंगे, वो minimize ना हूँ. यहां पर चार windows हैं, जो खुली हुई दिखाई दे रही है. इसमें से अगर हम किसी window को minimize कर देंगे, तो वो फिर यहां available windows में दिखाई नहीं देगी. इसलिए आपको windows को खुल कर ही रखना है. हम आपको यह करके बता देते हैं, यह जो pictures वाली हैं, इसमें से हमने इस वाली window को minimize कर दिया. अब जब हम वापस screenshot वाले options पर जाएंगे, तो अब आप यहां पर देख सकते हैं कि जो available windows दिखाई दे रही हैं, यह केवल वो windows हैं, जो खुली हुई है. अभी हमने जो window minimize की, वो इसमें नजर नहीं आ रही है. इसलिए, जिस भी window का आपको screenshot चाहिए, उसे आप खोल का रखें. हमने अभी जिस window को minimize किया था, हम उसको वापस से maximize कर देते हैं. अब जब हम वापस से screenshot वाले option में जाकर के देखेंगे, तो हमको वो भी नजर आएगी. यह देखिए, वापस से यह वाला जो window है, वो हमको available windows के अंदर दिखाई दे रहा है. यह तो हमने available windows में से screenshot लिया. अगर आप manually कोई screen cut करके उसका एक हिस्सा sheet में insert करना चाहते हैं, तो वो screen clipping की सहायता से होगा, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था. इस option की एक खास बात यह है, कि अगर कोई windows खुली हुई है, जैसे कि यहाँ पर उपर आपको दिखाई दे रही है, तो अगर आप screen clipping option पर click करेंगे, तो जो पहली window है, वो ही यहाँ पर available होगी. यह देखिए, पहली window यहाँ पर आगई है, अब इसमें से आपको जितना हिस्सा चाहिए, उतना आप mouse की सहायता से drag करते हुए, उतने पार्ट को select करके mouse का click छोड़ दीजिए. जितना हिस्सा आपने clip किया होगा, उतना ही हिस्सा Excel sheet में insert हो जाएगा, इस तरह से. झाल